तो बच्चे आज से हम चैप्टर थ्री स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज़ मैट्रिक्स। काफ़ी इजी चैप्टर है ये, ठीक है। जैसे प्रीवियस लेक्चर में मैंने काफ़ी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं syllabus के बारे में, तो आज से तो हम धड़ाधड़ आपको लेक्चर देंगे, ठीक है ना। हर एक टॉपिक आपको समझाएंगे अच्छे से। बस आपका ड्यूटी है यार अपनी नोटबुक पे अपने नोट्स जो है फेयर कर लेना, जो भी सीखोगे नोटबुक पे नोट्स बनाना, और जितने भी क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, एक्सरसाइज करवाई जाएंगी, सारी चीज़ों को अच्छे से फेयर करना है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम, अ, बिल्कुल छोटा सा लेक्चर रखेंगे। इसमें हम मैट्रिक्स की डेफिनेशन को अंडरस्टैंड करेंगे, what is matrix. Number two, order of matrix क्या होता है, ठीक है, order of matrix क्या होता है और हमने किस order तक जाना है, ठीक है, वो हम बात करेंगे। नंबर थ्री, नंबर थ्री हम बात करेंगे जनरल मैट्रिक्स की। इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है बच्चों को जनरल मैट्रिक्स, क्योंकि इसमें टर्म्स आएंगी कुछ नहीं, आई क्या होता है, जे क्या होता है, एम क्या होता है, एन क्या होता है ना, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है। कोई कंफ्यूजन नहीं है, बड़ा सिंपल है। तो आज के लेक्चर में हम सिर्फ ये तीन चीज़ें सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैट्रिक्स का डेफिनेशन कि what is matrix. My dear students, एक लाइव एग्जांपल लेते हैं। देखो, जब आप स्कूल में जाते हो या जाते थे, जाते थे इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी लॉकडाउन लगा है तो सारे घर में ही हैं। तो जब आप स्कूल में जाते थे तो सबसे पहले आपकी मॉर्निंग असेंबली होती है, सुबह प्रेयर होती है, ठीक है। तो जितने भी स्कूल के बच्चे हैं सारे आ जाते हैं, ग्राउंड में खड़े हो जाते हैं। अब आप वहाँ ये देखो, जितने भी बच्चे वहाँ ग्राउंड में खड़े हैं, क्या वो किसी तरह से अरेंज करके खड़े किए गए हैं, या वैसे ही कहीं भी कोई बच्चा खड़ा हो सकता है, जहाँ आपके टीचर ने बोल दिया जाओ खड़े हो जाओ, कहीं पर भी प्रेयर कर लो? ऐसा नहीं होता है ना। आपको एक प्रॉपर वे में अरेंज किया जाता है, रो वन, रो टू, रो थ्री, रो फोर, ऐसे अरेंज किया जाता है, क्लास वाइज अरेंज किया जाता है, फिर हाइट वाइज भी हम सब चीज़ें देखते हैं, यानी एक ऑर्डर्ड में आपको वहां पे रखा जाता है। बच्चे वो पूरा जो एक सिस्टम आपको अरेंज करके वहां खड़े करने का जो एक पूरा सिस्टम है, उस पूरे सिस्टम को ही मैट्रिक्स कहा जाता है। ये एक लाइव एग्जाम्पल आपके सामने कि what is matrix. तो मैथमेटिकली अगर आप इसको किसी को समझाओगे कि what is the definition of matrix, you can say it is a rectangular arrangement of objects, rectangular arrangement of objects और human beings और functions, whatever, it is a rectangular arrangement of objects in rows और कॉलम। कि रोज एंड कॉलम्स में हम ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करते हैं। वो ऑब्जेक्ट्स कुछ भी हो सकते हैं, हम भी हो सकते हैं, फंक्शंस हो सकते हैं, जो हम अभी पढ़ने वाले हैं सारी चीजें, ठीक है। ये इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन, लाइव एग्जांपल मैंने आपको बता दिया। अब बेसिकली वो अरेंजमेंट क्या कर रहा है, बेसिकली वो जो अरेंजमेंट किया वो क्या कर रहा है, वो ये क्या कर रहा है कि बेटर वे में हम चीजों को समझ पा रहे हैं, हम बेटर वे में चीजों को देख पाते हैं। वो कैसे? अगर आपको उसी असेंबली में बोल दिया जाए इस क्लास का बच्चा बताओ, ये वाला बच्चा इस क्लास से लेके आओ, तो अगर तो वो एक अरेंजमेंट के तहत आप सब खड़े हो तो आपको एक मिनट लगेगा भाई, इस क्लास में जाओगे वो बच्चा पकड़ोगे, चलो आ गया।
लेकिन वह अगर वैसे ही खड़े हो गए बिना किसी सिस्टम के, बिना अरेंजमेंट के, क्या उस बच्चे को इतनी आसानी से ढूंढ पाओगे वो बच्चा कहाँ है? नो। तो भैया मैट्रिक्स में चीजें रखने से क्या होती हैं, हम बेटर वे में उनको समझ पाते हैं। अब देखो एक एग्जाम्पल और लेते हैं छोटी सी। राम, श्याम और एक और फ्रेंड ले लेते हैं, उसका नाम रख लेते हैं रवि। राम, श्याम और रवि तीन फ्रेंड्स हैं। इनके पास कुछ चीजें हैं, मानो पेन है, पेंसिल है, बुक्स हैं, नोटबुक्स हैं, ऐसी कुछ चीजें हैं। और आपको बता दिया जा गया राम के पास ये इतनी चीजें हैं, श्याम के पास इतनी हैं, रवि के पास इतनी हैं। फिर आपने उस चीज को प्रेजेंट करना है किसी के सामने कि उस बंदे को आपने समझाना नहीं है कि राम के पास कितनी चीजें हैं, लेकिन आपने उस चीज की एक प्रेजेंटेशन बनाई होगी, वो देख के समझ आएगा कि राम के पास इतनी नोटबुक्स हैं, राम के पास इतने पेन हैं, वो देख के ही समझ पाएगा। तो वो बेटर वे में आप कैसे उसको बता पाओगे? तो जिस तरह से आप चीजों को अरेंज करोगे, बेसिकली वो आप एक मैट्रिक्स ही बना रहे होते हो, एक मैट्रिक्स ही बना रहे होते हो। अब देखो कैसे, राम, श्याम, रवि हो गए तीन दोस्त। ऐसा करते हैं कि इनके पास ये चीजें हैं, क्या इनके पास पेन्स हैं, इनके पास कुछ बुक्स हैं व्हाटएवर, और इनके पास हैं नोटबुक्स। अगर मैं ऐसे लिख दूं यहाँ पर फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पर लिख दूं नाइन थ्री एट, ठीक है, और यहाँ पर लिख दूं मैं टू सिक्स और टेन, दैट्स ऑल। और किसी को मैं ये, ये जो मैंने अरेंज करके यहाँ पे लिखी हैं चीजें, अगर मैं किसी को बोलूं यार ये रहा डेटा, अब आप देख लो कि राम के पास कितना क्या है, आराम से देख लेगा। कैसे? देखो राम के सामने यहाँ नीचे क्या लिखा है फाइव, और इधर रो, रो में देखें, अगर हॉरिजॉन्टली देखें तो किसके सामने आ रहा है ये फाइव, पेन के सामने। तो कोई भी बंदा समझ आएगा कि राम के पास फाइव पेन्स हैं। फिर उसी में अगर बोलेगा शाम के पास बुक्स कितनी, हाउ मेनी बुक्स, तो देखेगा यार शाम के यहाँ पर वर्टिकली नीचे देखूं तो थ्री आ रहा है, और हॉरिजॉन्टली यहाँ पर देखूं तो यहाँ पर बुक के सामने है ये, तो इसका मतलब रा-, शाम के पास कितनी बुक्स हैं, थ्री बुक्स हैं। तो ये जो आपने डेटा एक अरेंज करके रखा हुआ है भाई, इसी को हम मैट्रिक्स बोलते हैं, दैट्स ऑल। तो यही मैट्रिक्स का डेफिनेशन है। और आपने जो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने हैं उसमें आपके ये नंबर्स ही होंगे, फंक्शंस होंगे, नथिंग एल्स, और कुछ नहीं होगा, ठीक है। और आपने मैट्रिक्स के लिए ये वाला ब्रैकेट यूज कर लेना है। अब इसी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे तरह से भी आप दिखा सकते हैं। कैसे? राम, श्याम और रवि को यहां लिख सकते हो, और आपके पास जो पेन्स हैं, जो आपके पास बुक्स हैं, जो आपके पास नोटबुक्स हैं, आप उनको ऊपर लिख सकते हो। तो राम के पास जो भी है वो आप यहाँ पर दिखा सकते हो। सर राम के पास क्या था? सर जी फाइव नाइन टू, ठीक है। और श्याम के पास क्या था सर? सिक्स थ्री सिक्स। सर जी रवि के पास क्या था? सेवन एट और टेन। सेम चीज को मैंने वापस लिखा है, बस कुछ नहीं किया, पेन बुक्स नोटबुक्स को यहां लिख दिया और राम श्याम जो है यहां पे लिख दिया। तो इन्फॉर्मेशन तो वही मिल रही है। मैं बोलूं राम के पास कितने पेन है, देखो राम के सामने फाइव लिखा है, पेन के सामने भी फाइव लिखा है, तो राम के पास फाइव पेन।
तो matrix is nothing, it is a rectangular arrangement of objects in rows and columns under the brackets, and these brackets are, you can say matrix is denoted by capital letter. Capital letter से इनको डिनोट करना, इनका नामकरण। चलिए बच्चे, ये थोड़ा सा थ्योरी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये सारा थ्योरी आपकी NCERT में है। इट इज माय रिक्वेस्ट, ये सारा थ्योरी आप NCERT से रीड कर लीजिएगा। रीजन मैं नहीं आपको ये रीड करके दिखा रहा हूँ, एक तो टाइम वेस्ट हो जाएगा, दूसरा मैं ये मानता हूँ कि यार आप क्लास ट्वेल्थ में हो and you are enough mature to understand all these statements, ठीक है। सिर्फ आप इसको रीड एक बार कर लीजिएगा, ये मेरा आपसे पर्सनल एडवाइस है। हर चैप्टर का एक छोटा सा थ्योरी होता है स्टार्टिंग में, उसको हमें पढ़ लेना चाहिए। वाइड एप्लीकेशन है भाई मैट्रिक्स का, बस वही लिखा हुआ, कहाँ कहाँ क्या क्या एप्लीकेशन है, सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं। मैं बताऊंगा वही समझ में आएगा जो आपको वैसे ही समझ में आ जाएगा पढ़ने से। तो मेरा काम है वो चीज़ें सिखाना, यहाँ पर बच्चों को दिक्कत आती है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना। थ्योरी पढ़ सकते हैं, बड़े ही मैथ्स की सिंपल थ्योरी है, जहाँ डिफिकल्ट होगी वो भी पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, ये मैट्रिक्स का एक मैथमेटिकल डेफिनेशन आ गया जो हमने अभी अभी अंडरस्टैंड किया। ओके डियर, फिर यहाँ पर, अ, देख लें, कह रहा है जो मैट्रिक्स के अंदर आपने नंबर्स रखने हैं ना, उनको क्या बोलते हैं, एलिमेंट्स बोलेंगे या फिर entries बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो रेड कलर में लिखा है, you can this is the definition of matrix. Okay dear, चलिए, तो जैसे कि अभी तक हमें ये पता चल गया कि what is matrix, rectangular arrangement of objects in rows and columns. Matrix के लिए आपने ब्रैकेट्स यूज करनी है और वो ब्रैकेट्स आप ये वाली ब्रैकेट्स ले सकते हैं या फिर ये वाली ब्रैकेट्स ले सकते हैं, या फिर आप ऐसे दो वर्टिकल लाइंस ऐसे लिखेंगे और इनके अंदर आप ऑब्जेक्ट रख देंगे। कई बुक्स में ऐसा भी होता है, और आप इसके लिए करली ब्रैकेट भी ले सकते हैं लाइक दिस। तो मैं ये वाला ब्रैकेट यूज करता हूँ ज़्यादातर, बाकी आपकी चॉइस, आप कोई भी ब्रैकेट ले सकते हैं, ठीक है बेटा। चलिए, मैट्रिक्स जो है कैपिटल लेटर से हम लिखते हैं लाइक दिस, और इसके अंदर ऑब्जेक्ट्स आ गए टू थ्री फोर नंबर्स लेते हैं फिलहाल यहाँ, नेगेटिव भी हो सकते हैं, जीरो भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है, ट्रिग्नोमेट्री भी आ सकती है इसमें, sine theta cos theta, imaginary number भी आ सकते हैं, उससे बिल्कुल घबराना नहीं है, कुछ भी आ सकता है इसमें, ठीक है। तो दिस इज अ मैट्रिक्स। अब आपको ये समझना है कि इस मैट्रिक्स में रोज कौन सी होती हैं और कॉलम्स कौन सी होती हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जो आपकी हॉरिजॉन्टल लाइंस है ना, हॉरिजॉन्टल लाइंस, इनको रोज बोला जाता है। तो देयर आर थ्री हॉरिजॉन्टल लाइंस, तो इनको रोज बोला जाता है। This is row one, this is row two and this is row three. और जो आपकी वर्टिकल लाइंस होती हैं इनको कॉलम्स बोला जाता है। ये फिक्स है यार, हॉरिजॉन्टल लाइंस रोज हैं और वर्टिकल लाइंस कॉलम्स हैं। This is column one, this is column two and this is column three, ठीक है, रोज एंड कॉलम्स, समझ लिया। उसके बाद हमारे पास आ जाता है size of the matrix. What is the size of the matrix? Size of matrix, या इसको ऐसे बोला जाता है order of matrix.
देखिए बच्चे, जैसे आ, मैं आपको पूछूं कि आपके रूम का साइज क्या है, what is the size of your room, जहां आप बैठे हो, जहां भी आप खड़े हो, आपके रूम का साइज क्या है। तो मानो आपने मेरे को बोला सर मेरे रूम का जो साइज है, मेरे रूम का जो साइज है वो कुछ इस तरह से है, बारह बाई दस बाई नौ का, ऐसा बोला आपने, तो मैं समझ गया। क्या समझा? मैं ये भी समझ गया आपने लेंथ कितना बोला, विड्थ कितना बोला, हाइट बोला, हाइट कितना बोला, बट आपने मेरे को बोल के नहीं बताया सर मेरे रूम की इतनी लेंथ है, बस आपने मेरे को ये बताया कि मेरे रूम का साइज जो है वो दस बारह बाई दस बाई नौ का है। तो मैं कैसे समझ गया कि लेंथ इतनी है, विड्थ इतनी और हाइट कितनी है? क्योंकि इट इज अंडरस्टूड, ये यूनिवर्सल बन चुका है कि यार जो हम सबसे पहले लिखते हैं वो लेंथ होता है, जो दूसरे नंबर पर लिखते हैं वो विड्थ होता है, और जो तीसरे नंबर पर वो हाइट होता है। ठीक है, इसलिए matrix के अंदर जब आप साइज की बात कर रहे हो, साइज की बात कर रहे हो, तो matrix का जो साइज है या फिर जो order है उसको आपने बोलना है रो बाय कॉलम। क्या बोलना है? रो बाय कॉलम। मतलब जैसे इस matrix की बात करूं, चलो ये तो सेम रोज एंड कॉलम्स हैं, यानी अगर मैं इस matrix की बात करूं, यानी मैं अगर इस matrix की बात करूं जिसमें लिखा है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, मैं आपको पूछूंगा इस matrix का साइज बताओ। तो अभी अभी मैंने क्या बोला, matrix का साइज कैसे बोलना है, रो बाय कॉलम। रो बोले तो आपने पहले बोलना है नंबर ऑफ रोज कितनी है, फिर आपने बोलना है नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी है, तो रो बाय कॉलम बोलना है। आप मेरे को बताओ इसमें कितनी रोज हैं, सर जी टू रोज हैं। इसमें कितनी कॉलम्स हैं, सर जी थ्री कॉलम्स हैं। तो इस matrix का order कितना हुआ, इस matrix का साइज कितना हुआ, सर जी टू बाई थ्री। क्या साइज है इसका, टू बाई थ्री। क्यों? क्योंकि इसमें कितनी रोज हैं, टू रोज हैं। कॉलम्स कितनी है सर जी, थ्री कॉलम्स। That's all. तो what is the size of the matrix, row by column उसको बोलना होता है। इसका मतलब जो पहले बोल रहे हो वो नंबर ऑफ रोज है, जो दूसरे नंबर पर बोल रहे हो नंबर ऑफ कॉलम्स है। ये फिक्स है, ऐसा मत करना कॉलम को पहले बोल दो, वो गलत हो जाएगा। ठीक है, इन जनरल आपको रो बाय कॉलम समझना है। एंड टू इंटू थ्री, यानी अगर मैं नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स को मल्टीप्लाई करूंगा तो जो मेरे पास नंबर आएगा वो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं उस matrix के। जैसा आपको दिख रहा है इसके अंदर सिक्स एलिमेंट्स हैं। ठीक है बेटा, चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं जनरल matrix की तरफ। मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, अगर मैं आपको बोलूं कि यार ये जो मैं लिख रहा हूं ये क्या है, क्या बोलोगे? तो आप बोलोगे sir it is the standard form of quadratic equation. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म है। अब मैं ऐसे ही बोलूंगा यार एक matrix है जिसका साइज है, जिसका साइज है थ्री बाई थ्री, इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख के बताओ। तो स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब होता है कि कोई एग्जाम्पल नहीं लेनी कि टू फाइव सिक्स सेवन उसमें डाल दिया, उसमें इन जनरल एलिमेंट्स लेने पड़ते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा ना ए बी सी, तो this is a general quadratic equation, standard form of quadratic equation. इसकी कॉमन एग्जांपल जब आप लेते हो तो ए की जगह फाइव आ जाता है, बी की जगह कोई और नंबर आता है, सी की जगह कुछ और नंबर आ जाता है। तो इसी तरह से अगर आपको बोला जाए कि यार किसी मैट्रिक्स का साइज है थ्री बाई थ्री, तो उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में उसको लिख के बताओ, तो कैसे लिखोगे? तो भाई साहब ऐसे ही ये नंबर लिखने होते हैं ए बी सी लाइक। तो यहाँ ए बी सी डी ऐसे नहीं लिखना है, यहाँ पर इस तरह से लिखना है। देखो मैं यहाँ पर मैट्रिक्स लिख रहा हूँ, यहाँ पे मैं मैट्रिक्स लिख रहा हूँ। What is going on here? Okay, here I am writing matrix A, right, जिसका मैं साइज कितना ले रहा हूँ, जिसका मैं साइज कितना ले रहा हूँ थ्री बाई थ्री का, ठीक है। तो मैं थ्री रोज और थ्री कॉलम्स बना रहा हूँ स्टैंडर्ड फॉर्म में। देखो मैं यहाँ क्या लिख रहा हूँ, A A A A A A A A और ए। सर ये क्या सारे नंबर सेम? नहीं नहीं, सारे नंबर सेम नहीं है, वेट करो। देखो अब मैं यहां पर इसके बगल में ऐसे लिखूंगा, एब्रीविएशन डालूंगा यहां पर ए वन वन, फिर मैं इसके साथ लिखूंगा ए वन टू, फिर इसके साथ लिखूंगा ए वन थ्री। सर ये क्या चीज लिख रहे हो, समझ नहीं आ रहा। सर ऐसे लिख दो A B C D F G H I J, ऐसे लिख दो। ऐसे नहीं लिखना। बेसिकली मैट्रिक्स के अंदर जो आपको एलिमेंट्स लिखने हैं वो एलिमेंट किस लोकेशन में बैठा हुआ है वो चीज आपको पता होनी चाहिए। जैसे मैं यहां पर लिखा है ना ए वन थ्री, अब ए वन थ्री का क्या मतलब है? ए वन थ्री का मतलब है ये एक ऐसा एलिमेंट है जो फर्स्ट रो में बैठा है और थर्ड कॉलम में बैठा है। ये जो मैं वन थ्री लिख रहा हूं, वन टू लिख रहा हूं, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कौन सी रो और कौन सी कॉलम। इस पे अभी आता हूं मैं, पहले सब लिख लेता हूं। यहां लिख रहा हूं मैं ए टू वन, यहां लिख रहा हूं ए टू टू, यहां लिख रहा हूं ए टू थ्री, यहां लिख रहा हूं ए थ्री वन, यहां लिख रहा हूं ए थ्री टू और यहां लिख रहा हूं ए थ्री थ्री। तो जितने भी एलिमेंट्स आप लिखते हो किसी मैट्रिक्स के अंदर, उनको इन जनरल ऐसे लिखा जाता है, स्टैंडर्ड फॉर्म। ये मैं इस साइज की मैट्रिक्स की बात कर रहा हूं। अब धीरे धीरे हम साइज को जनरलाइज करेंगे, order को जनरलाइज करेंगे, हम एम बाई एन की तरफ भी अभी बढ़ने वाले हैं। तो फिलहाल थ्री बाई थ्री एक कॉमन order था, लेकिन उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ मैट्रिक्स ये होगी। तो जितने भी एलिमेंट्स लिखे हैं इनके साथ ये जो एब्रीवेशन डाली गई हैं, ये एब्रीवेशन हर एक एलिमेंट की लोकेशन के बारे में बताता है। आपको बोला जाएगा यार ए थ्री टू का क्या मतलब है? ए थ्री टू का मतलब है this element is present in third row and second column. तो यहां पर भी सेम स्टोरी है, जैसे यहां पर पहला नंबर ऑफ रोज होता है, सेकंड नंबर ऑफ कॉलम्स होता है, और एलिमेंट के केस में जो पहले लिखा है ये रो को रिप्रेजेंट करता है कि विच रो, और ये कॉलम को रिप्रेजेंट करता है which column. First is always about row and second is always about column. Okay dear, अब इसको और जनरलाइज करते हैं कि सर ये तो आपने बता दिया, ये तो आपने बता दिया कि सर ये बताओ कि किसी का अगर order है मैट्रिक्स का एम बाई एन, क्या order है? M बाई एन। तो उस matrix को हम जनरली कैसे लिखेंगे, how we can write? वो तो थ्री बाई थ्री था ना, तीन इधर लिखे तीन इधर लिखे, बात बन गई। अब एम बाई एन को कैसे लिखना है, देखें इधर, देखें इधर, ध्यान से समझें। अभी फर्स्ट एलिमेंट आपका क्या है, ए वन वन, फिर नेक्स्ट क्या होएगा, ए वन टू। तो क्या चल रहा है, कॉलम चेंज कर रहा हूं मैं, first column second column, row तो मेरी फर्स्ट ही चल रही है, तो यहां पर क्या आएगा ए वन थ्री। देखो रो मेरी फर्स्ट चल रही तो वन वन वन, पहले वन वन चल रहा है क्योंकि रो फर्स्ट चल रही, कॉलम चेंज हो रही, first column second column third column. यार ऐसे अगर मैं चलता जाऊंगा, ऐसे मैं चलता जाऊंगा, रास्ते में हो सकता है ए वन नाइन भी आए, आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। What is the meaning of A one nine? A one nine means this element is present in first row and ninth column, first row and ninth column. ऐसे अगर मैं चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा तो रास्ते में can I write one J? Sir ये जे कहां से आ गया? अरे कोई कॉलम है, कोई कॉलम है, कौन सी column? Jth column, in general उसको बना रहा हूं मैं। फिर ऐसे ही चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा तो किसी टाइम पे तो इसका एंड होगा। सर कहां होगा एंड? सर जी वन एन। इस तरह से आपने सेकंड रो को लिख लेना है। सर यहां क्या आएगा, ए टू वन, आगे सेकंड रो में यहां पर क्या है sir, A two two, second row second column, ऐसे यहां आएगा second row third column. Sir ऐसे चलते जाएंगे, this is second row and ninth column. Sir ऐसे चलते जाएंगे, this is second row and jth column. Sir ऐसे चलते जाएंगे, this is second row and nth column. तो ऐसे कितनी ही रोज बनाते जाओ। समझने वाली ये चीज है कि आपने एंड कहां से करना है, आपने एन से एंड करना है क्योंकि नंबर ऑफ कॉलम्स एन ही है। अब हम इसी तरह से वर्टिकली भी चीजों को समझ लेते हैं। देखो ऐसे अगर मैं चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा तो क्या मुझे रास्ते में ऐसे मिलेगा ए I one. Sir ये ए I one क्या है मेरे प्यारे बच्चे? ये कौन सी रो थी फर्स्ट, ये कौन सी रो थी सेकंड, यहाँ थर्ड होगी, यहाँ फोर्थ होगी, यहाँ फिफ्थ होगी। रो चेंज हो रही है, कॉलम तो फिक्स चल रही है। फर्स्ट कॉलम देखो वन वन लिखा हुआ दूसरे नंबर पर, कॉलम फिक्स है, रो चेंज हो रही है, तो मैंने ऐसे बीच में लिख लिया आई, आई बोले तो आईथ रो। तो this element is in which row, ith row, in which column, first column. ऐसे अगर चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा तो एक स्टेज आएगी ना, इसका कहीं पर एंड होगा। सर कहां होगा इसका एंड, बताओ बताओ। रोज कितनी है, एम रोज, तो इसका एंड होगा एम पे, तो यहां पे तो वन ही आएगा। तो this is which row, mth row, this is which row, mth row, that's all. अगर मैं इस एलिमेंट को यहां भगाता हूं, इस एलिमेंट को भगाता हूं, इधर से इस एलिमेंट को भगाता हूं, तो यहां पर मेरे पास क्या आएगा सर जी, ए आई जे। ये जो एलिमेंट लिखा है शायद ये आ, मेरे फेस के बैक साइड आ गया होगा, एलिमेंट आपको दिख नहीं रहा होगा, but this is A I J, sorry for that, ठीक है। A I J, this is what A I J, this element is present in ith row and jth column. ऐसे ही आप, ऐसे ही आप लास्ट वाला ये वाला यहां से भगाएंगे और इधर से ये वाला भगाएंगे, तो एंड में यहां पर, एंड में यहां पर जो एलिमेंट क्रिएट होगा वो होगा A M N, that's all. तो मेरे प्यारे बच्चे इसी को बोलते हैं जनरल matrix.
जिसका order कितना है एम बाय एन। अब इसे पूरे सिस्टम को एक शॉर्ट फॉर्म में लिखा जा सकता है, पूरे सिस्टम को शॉर्ट फॉर्म में। ये जो मैंने इतनी बड़ी matrix बना दी, इसकी शॉर्ट फॉर्म ये होती है A I J. Sir what is A I J? This is the general matrix, general element, ऐसा बोल सकते हो। This is a general element, standard form of any element, A I J. अब आई और जे डिपेंड करता है matrix का order क्या है, matrix का साइज क्या है। तो इन जनरल तो साइज अभी हमने एम बाई एन लिया है। अब मैं इसमें एक एग्जांपल सेट कर लेता हूं। मानो आपको order दे दिया गया है टू बाई थ्री, order दे दिया टू बाई थ्री, तो आपका जो नंबर ऑफ रोज हैं वो मैक्सिमम टू रहेंगी और नंबर ऑफ जो कॉलम्स हैं वो मैक्सिमम थ्री रहेगी, उसी पे डिपेंड करेगा आई और जे की वैल्यू। और इसी में यहां पर मैं नोट लिख भी देता हूं कि जो आपका आई है, ये जो आपका आई है ये रो की लोकेशन को बताता है, ठीक है, और नंबर ऑफ रोज है हमारी एम, इसलिए ये एम से आगे नहीं जा सकता, आई का वैल्यू एम से आगे नहीं जा सकता, एम तक रहता है और पीछे ये वन तक जाता है। इसी तरह से जो जे दूसरे नंबर पर लिखा हुआ है ये कॉलम की लोकेशन को बताता है, तो ये वाला जे नंबर ऑफ कॉलम से आगे इसकी वैल्यू नहीं हो सकती, यानी जो जे है वो एन से छोटा होगा और या फिर उसके बराबर रहता है और पीछे जे जाएगा वन तक। तो ये जो मैंने पूरा सिस्टम लिखा है इसी को बोलते हैं compact form of general matrix, ठीक है। अब मैंने एक एग्जांपल ली एम क्रॉस एन, यानी उसका जो order है मैंने टू बाई थ्री लिया। अब टू बाई थ्री की मैं matrix यहां बनाने वाला हूं। देखो अब आई और जे पे डिपेंड करेगा, तो टू बाई थ्री के पीछे मैंने आपको समझा ही दी है, टू रोज टू रोज ऐसे दो बार लिखना है, कॉलम्स थ्री ऐसे तीन बार लिखना है, बस ये समझ जाओ। यहां पर आएगा ए वन वन, फिर क्या आएगा ए वन टू। कितनी रोज बताई मैंने, कितनी सॉरी कितनी कॉलम्स बताई, दूसरे नंबर पर देखो थ्री कॉलम्स, तो आपको कहां तक जाना है ए वन थ्री तक। तो आपने देखा ना यहां पर ये जो जे की वैल्यू है वो मैक्सिमम एन तक ही जा रही है, एन एन कितना था इसमें थ्री, तो देखो थ्री तक जा रही है वैल्यू उसकी। ये नोट आप ध्यान रखना, ये बड़े काम आएंगे आगे एमसीक्यूज में। और यहां पर क्या आएगा A two one, A two two, A two three. तो यहां पर, यहां पर जो टू है, अब मैं यहां पे थ्री वन नहीं आगे जा सकता क्योंकि मेरा जो साइज है matrix का वो टू बाई थ्री है, जो रोज है वो टू है, यानी जो आई की वैल्यू वो टू से आगे नहीं बढ़ सकती, तो जो पहले नंबर पर है वो टू होता है, तो टू से आगे मैं नहीं जा पाऊंगा। Is it okay? So this is the standard form of a matrix whose order is two by three, आप ऐसा बोल सकते हैं। ओके डियर, तो I hope आपको ये क्लियर हुआ, हुआ होगा। तो आज के लेक्चर में जो हमने सीखा है उसको मैं कंक्लूड कर देता हूं। नंबर वन, हमने matrix का डेफिनेशन पढ़ लिया कि what is matrix. तो क्या है matrix? Rectangular arrangement of objects in rows and columns. Number two, matrix को हम डिनोट किससे करते हैं? कैपिटल लेटर से डिनोट करना है, ए बी सी एटसेट्रा।
उसके अंदर जो नंबर्स रखे जाते हैं वो उसके एलिमेंट्स कहलाते हैं या फिर उनको entries बोलते हैं, सिंपल। और आपने ये वाला ब्रैकेट यूज करना है matrix को लिखने। नंबर थ्री हमने सीखा order of matrix क्या होता है, ठीक है। Order of matrix that is row by column, बस ये याद रखना, जब भी matrix का order बोलना है row by column, M by N in general, common में three by three, two by three, ठीक है। And number four standard form of matrix, standard form of matrix. तो भाई ये कुछ बेसिक टर्म्स हैं matrix को आगे चलाने के लिए, तो ये सारी चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए। स्पेशली जो लास्ट में मैंने स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ matrix आपको बताया है, आई जे के, आई जे किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, एम किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, एन किसे रिप्रेजेंट करना है, ये एकदम पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि जो types of matrices आपको मैं करवाऊंगा उसमें भाई ये जो आई जे एम एन ये इन्वॉल्व होंगे वहां पर, तो तभी आपको वो अच्छे से समझ आ पाएगा जब आप इस लेक्चर के नोट्स अच्छे से फेयर कर लेंगे, ठीक है। तो बच्चे जैसे कि हमने चैप्टर नंबर थ्री matrix स्टार्ट कर लिया है, ठीक है, अभी इसका एक ही लेक्चर हुआ है, उसमें हमने प्रीवियस लेक्चर में matrix का डेफिनेशन पहले तो ये समझ लिया अच्छे से, ठीक है। उसके बाद order of the matrix, size of the matrix, इस पे बात हो गई। Then most important standard form of matrix की जनरली हम matrix को कैसे लिखते हैं, ठीक है। जनरल matrix क्या होती है, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ कि जनरल matrix को हमने इस तरह से रिप्रेजेंट किया था, it is like A I J and, और बाहर लिखना है एम क्रॉस एन। एम होता है नंबर ऑफ रोज, एन होता है number of columns, I ith row and J is jth column, ठीक है। आई और जे उस एलिमेंट की लोकेशन बताते हैं। तो ये तीन मेन चीज़ें हमने डिस्कस की थी लास्ट लेक्चर में। तो आज के लेक्चर में हम वापस तीन मेन चीज़ें करेंगे। क्या, नंबर वन पे हम बात करेंगे types of matrices, ठीक है, matrix की कुछ टाइप्स हैं वो डिस्कस करेंगे हम। उसके बाद हम equality of matrices पे भी डिस्कशन करेंगे, इस पे क्वेश्चंस होते हैं छोटे मोटे प्यारे प्यारे equality of matrices पे। एंड नंबर थ्री आपकी जो NCERT में Exercise है थ्री पॉइंट वन, आज हम इस लेक्चर में Exercise थ्री पॉइंट वन Completed कर देंगे। चलिए, तो सबसे पहले types of matrices में नंबर वन पे मैं रखूंगा रेक्टेंगुलर matrix, रेक्टेंगुलर matrix, ठीक है। एक का डेफिनेशन मैं डिटेल में लिख देता हूं, बाकी सबका आपने इसी तरह से लिखना है, मैं कंडीशंस फिर आपको समझाता जाता हूं। तो रेक्टेंगुलर matrix क्या है, you can write a matrix A like A I J, ठीक है, जनरल matrix है, तो इसको कब हमने रेक्टेंगुलर बोलना है बस वो मैं बता रहा हूँ। A matrix A this is said to be is said to be a rectangular, is said to be a rectangular matrix if m is not equal to n, that's all. तो ये इसका सिंपल डेफिनेशन है। आप सिंपली ऐसे भी बोल सकते हैं कि matrix in which number of rows is not equal to number of columns. मैं m और n में बता रहा हूँ, आगे चल के ये चीज़ें बहुत काम आएंगी आपको, आई जे की टर्म्स में आप चीज़ों को अगर समझेंगे, ठीक है। तो यह है एक बेसिक डेफिनेशन। तो आपके syllabus में मैक्सिमम थ्री रोज या थ्री कॉलम्स तक ही आप जाएंगे। तो रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स में रोज एंड कॉलम्स आप सेम नहीं रख सकते, ठीक है, that is rectangular matrix. तो उसमें आपके syllabus में फिर ऐसी कितनी तरह की मैट्रिसेस बनेंगी, ठीक है ना, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। इसी के साथ पहले दूसरा इसी की जो square matrix है उसको समझ लेते हैं पहले, ठीक है, दोनों के एक साथ कर लेंगे। अब square matrix से मैं कंप्लीट ऐसे स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूँ, सिंपली आपको ये समझना है, ये लिखना है। अब matrix A, A I J M cross N is said to be square matrix if M equal to N. तो स्क्वायर बोले तो चारों तरफ से जो सेम होगी। तो मैट्रिक्स में क्या है, number of rows equal to number of columns. तो जब एम और एन इक्वल होंगे that is called square matrix, ठीक है। अब मैं सारी की सारी मैट्रिसेस बना रहा हूं जो आपके syllabus में है, order के रिस्पेक्ट में। उसमें आप ढूंढ लो स्क्वायर कितनी है और रेक्टेंगुलर कितनी है। देखो एक मैट्रिक्स होगी वन बाई वन, ये मैं order लिख रहा हूँ। एक मैट्रिक्स होगी वन बाई टू की, एक मैट्रिक्स होगी वन बाई थ्री की, ठीक है। फिर एक मैट्रिक्स होगी आपकी टू बाई वन, फिर एक मैट्रिक्स होगी टू बाई टू, एक मैट्रिक्स होगी टू बाई थ्री, ठीक है। साइज लिख रहा हूँ, order लिख रहा हूँ। फिर three by one, three by two and three by three. अब आप इसमें ये देख लो कि कितने ऐसे ऑर्डर्स हैं जिसमें रोज एंड कॉलम सेम नहीं है, यानी एम और एन सेम नहीं है, ठीक है। तो कितने आ गए sir, one two three four five and six. तो सिक्स ऐसी मैट्रिसेस हैं जो रेक्टेंगुलर मैट्रिसेस हैं आपके syllabus में। इन्हीं को आपने प्लस माइनस मल्टीप्लाई बहुत मतलब डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस इन्हीं पे आपको सीखने हैं। और ये जो बीच में दिख रही है आपको one by one, two by two and three by three, इनको बोलते हैं square matrices. तो square matrix और रेक्टेंगुलर की हम कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। मानो मैंने यहाँ पे कोई मैट्रिक्स लिखी थ्री फोर फाइव सिक्स। अब आप इसमें देख लो यार रोज कितनी, कॉलम्स कितनी, सर टू रोज, कॉलम्स कितनी, टू कॉलम्स, तो कौन सी है ये square matrix. तो रेक्टेंगल में क्या होगा यार, ये सेम नहीं होगा, ठीक है। तो आप एक रेक्टेंगल की एग्जाम्पल बना सकते हैं, five two three one six and seven, है ना, रेक्टेंगल जैसा इसका शेप बनता है। तो in short number of rows not equal to number of columns, that is rectangular matrix. तो these are the two matrices, rectangular and square. I hope the definition is clear. Next हम आगे बढ़ जाएंगे नंबर थ्री पे। अब आगे जितनी भी मैट्रिसेस आपको बता रहा हूँ ना, तीन चार जितनी भी बताऊंगा, वो सारी की सारी जो मैट्रिसेस है वो स्क्वायर ही होंगी, पहले तो ये समझ जाओ। तो थर्ड नंबर पर हमारी जो मैट्रिक्स रहेगी that is diagonal matrix. What is that? Diagonal matrix. कुछ बच्चों को इसमें कंफ्यूजन हो जाती है, कोई कंफ्यूजन नहीं, बहुत सिंपल है। तो डायगोनल मैट्रिक्स को समझने के लिए आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि यार किसी मैट्रिक्स का डायगोनल क्या होता है।
किसी मैट्रिक्स का डायगोनल क्या होता है? भाई डायगोनल उसी को बोलेंगे जैसे आप कोई क्वाड्रिलेटर बनाते हो ना, तो अपोजिट वर्टिसेस को आप ज्वाइन कर देते हो तो वो एक आपका डायगोनल बन जाता है उस क्वाड्रिलेटर का। मैट्रिक्स में भी ऐसा होता है। मैट्रिक्स में दो डायगोनल हैं, एक डायगोनल को बोला जाता है लीडिंग डायगोनल, ठीक है, लीडिंग डायगोनल, और एक बोला जाता है आपको ऑफ डायगोनल। ऑफ डायगोनल का फिलहाल तो कोई रोल नहीं है यहाँ आपके syllabus में, इसको आप इग्नोर करेंगे। लीडिंग डायगोनल हो गया जो मैट्रिक्स के फर्स्ट एलिमेंट से स्टार्ट होगा। डायगोनल तो वैसे बनाना है, अपोजिट वर्टिसेस को आपको ज्वाइन करना है, तो लीडिंग डायगोनल, इसको आप मेन डायगोनल भी समटाइम बोलेंगे, समटाइम आप इसको प्रिंसिपल डायगोनल भी बोलेंगे, ठीक है। तो क्या हो गया आपका लीडिंग डायगोनल, जो फर्स्ट एलिमेंट से स्टार्ट होगा उसको हम लीडिंग डायगोनल बोलेंगे, और उस डायगोनल के ऊपर जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं, उस डायगोनल के अंडर जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं उनको हम डायगोनल एलिमेंट्स बोलते हैं, ठीक है। That is called diagonal of a matrix. और उस डायगोनल में जो जो एलिमेंट्स आ रहे हैं वो आपने समझना है। देखो मैंने यहाँ पे लिखा five three minus one two six four seven eight nine. तो ये जो फर्स्ट एलिमेंट आपका फाइव, इधर से आप एक डायगोनल ऐसे ड्रॉ कर दीजिए लास्ट एलिमेंट तक, ठीक है, ये लास्ट एलिमेंट तक। तो ये जो आप डायगोनल बना रहे हैं इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल, मेन डायगोनल और फिर लीडिंग डायगोनल, ठीक है। इस डायगोनल के अंदर जो एलिमेंट्स आ रहे हैं, जैसे फाइव आ रहा है, सिक्स आ रहा है, नाइन आ रहा है, these are called diagonal elements, ठीक है। और ये हमेशा किस मैट्रिक्स में ही पॉसिबल होगा आपका डायगोनल, डायगोनल बनना, वो हमेशा स्क्वायर में पॉसिबल होगा, इट शुड बी स्क्वायर। क्योंकि जो डायगोनल जब आप बनाओगे तो इसका ध्यान रखना है यार, ये सिमेट्रिकल मैट्रिक्स को सिमेट्री प्रोवाइड करता है। सिमेट्री बोले तो उस डायगोनल से ऊपर जितने एलिमेंट्स हैं उस डायगोनल से नीचे भी उतने ही एलिमेंट्स होने चाहिए। तो ऐसा रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर मैं कोई ऐसे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स बनाता हूँ two three five seven eight nine ऐसे लिख देता हूँ, तो मैंने टू से स्टार्ट हो गया, ऐसे डायगोनल खींच दिया। अब देखो ऊपर तो तीन एलिमेंट बच रहे हैं, नीचे तो एक ही बच रहा है, तो इस केस में इसको आप डायगोनल नहीं बोलेंगे। तो इसलिए डायगोनल किस मैट्रिक्स में एग्जिस्ट करता है, जो मैट्रिक्स क्या हो, square मैट्रिक्स हो, ठीक है। तो इस डिस्कशन में आपने दो चीजें समझनी है कि what is the diagonal of a matrix और डायगोनल एलिमेंट्स हम किन्हें बोलते हैं, जो उस डायगोनल के अंडर एलिमेंट्स आ रहे होंगे, ठीक है। चलिए, तो फिर उसके बाद आप डायगोनल मैट्रिक्स को आराम से समझ आएंगे। तो इसका एक डेफिनेशन बड़ा प्यारा सा, उसको मैं आपको इस तरह से बताऊं। लिखना आपने वही है। अब मैट्रिक्स ए आई जे, बाहर order उसका M cross N, is said to be diagonal matrix if. अब इफ के आगे वो मैं कहानी लिख रहा हूं कि ऐसा होगा तो उसको हम डायगोनल मैट्रिक्स बोलेंगे। कैसा होगा भाई, ऐसा होगा कि उसके जो एलिमेंट्स हैं किसके, डायगोनल मैट्रिक्स के, वो सारे के सारे एलिमेंट्स क्या होंगे, zero. सारे एलिमेंट्स क्या होंगे, zero. लेकिन किस कंडीशन पर, इस कंडीशन पर जब आई जे के इक्वल नहीं है। सर ये आई जे क्या बोल रहे हो, मैं सिंपल भाषा में भी आपको समझाऊंगा। देखो दूसरे नंबर पर जो बाकी वाले एलिमेंट्स हैं इस कंडीशन को छोड़कर वो नॉन zero होने चाहिए, यानी I equal to जे जब है वो सारे एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, नॉन zero. अब ये आई और जे की भाषा समझो, ये भाषा समझना बहुत जरूरी है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन में इसी से रिलेटेड टर्म्स आती हैं तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये क्या लिखा हुआ है। ध्यान से सुनो, तो ये कंडीशन पहले समझ लो, ये किसकी है, डायगोनल की। अब मैं इसको सिंपल भाषा में समझाता हूं कि डायगोनल में जो एलिमेंट्स आ रहे हैं, पहले तो ये समझ जाओ यार डायगोनल मैट्रिक्स एक square matrix ही होती है। जैसे मैंने बताया अभी जितनी मैट्रिक्स में बता रहा हूँ ये ऑल square matrix. तो you can say a square matrix is said to be diagonal if this happen. ठीक है, ये स्क्वायर ही होती है, डायगोनल की बात हो रही है तो it should be square. तो इसको सिंपल भाषा में आपको ऐसे समझना है कि डायगोनल जो एलिमेंट्स हैं वो नॉन zero होने चाहिए, बाकी सब zero होने चाहिए। सिंपल भाषा में ये, ये मैंने वही लिखा हुआ। अब देखो यहां पर आई और जे इक्वल मैंने बताया और उसको बता रहा हूं मैं नॉन zero कि ये एलिमेंट नॉन zero होने चाहिए कब, जब आई जे के इक्वल होता है। अब आप बताओ आई जे के इक्वल कब होता है, डायगोनल में ही आएगा ना, जिसमें आप लिखते हो A one one, A two two and A three three, जो लास्ट टाइम की हमारी डिस्कशन थी जनरल फॉर्म, आप उसमें देख भी सकते थे। तो मैं यहां पर एक एग्जाम्पल भी ले लेता हूं। स्टैंडर्ड फॉर्म थ्री बाई थ्री का बनाते हैं क्या, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two and A three three. ये एक square matrix है, this is a square matrix three by three की। अब इसमें जो डायगोनल में तीन एलिमेंट्स आ रहे हैं उनको ध्यान से देखो, इनका जो आई और जे है वो सेम है। देखो आई और जे है ना, वन वन और टू टू, देखो इनका भी सेम है, थ्री थ्री ये भी सेम है। तो कह रहा है कि ये वाले जो एलिमेंट्स हैं ये क्या होने चाहिए, नॉन zero है ना। आई जब जे के इक्वल है तब एलिमेंट्स होने चाहिए नॉन zero, और बाकी जब आई जे के इक्वल नहीं है तो आई जे के इक्वल कब नहीं होता भाई, इनको छोड़कर हर जगह आई जे के इक्वल नहीं है। देखो यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ वन है, यहाँ थ्री है, यहाँ टू है, यहाँ वन है। तो डायगोनल एलिमेंट्स को छोड़कर बाकी आई और जे की जो पोजीशन रहती है उसमें आई जे के इक्वल नहीं होता है, ठीक है, इन डायगोनल को छोड़कर। तो ये बाकी सब zero होने चाहिए, ये वाले नॉन zero होने चाहिए। That matrix is called diagonal matrix. देखो अब हम एक एग्जांपल लेते हैं common. I am writing here five, here zero zero, here I am writing zero, then seven, zero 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 and nine. तो this is what diagonal matrix, जिसका साइज कितना है थ्री बाई थ्री का। इसी डायगोनल मैट्रिक्स को शॉर्ट में ऐसे भी लिखा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना, ऐसे लिखता है D I A G diagonal, और यहां लिखा जाता है five comma S comma nine.
फाइव एस और नाइन, ठीक है। तो आपने समझ आना है कि यार ये डायगोनल एलिमेंट्स उसने दे दिया आपको फाइव सेवन नाइन और हमने इसको मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लेना है खुद से ही। जैसे सपोज करो आपके पास कोई बी मैट्रिक्स है और उसमें आपको ऐसे दे दिया गया डायगोनल एट कॉमा टेन, ऐसे दे दिया आपको। आपने जब मैट्रिक्स के ऑपरेशंस लगाने हैं तो इस चीज को मैट्रिक्स की फॉर्म में लिख लेना होता है, लाइक इस तरह से। डायगोनल एट टेन का मतलब आपको डायगोनल एलिमेंट्स दे दिए गए हैं एट और टेन, और ये एक डायगोनल मैट्रिक्स है, तो उसमें यहाँ पर एट आ जाएगा, यहाँ zero, यहाँ zero, यहाँ टेन। सर ये टू बाई टू की क्यों बनाई, क्यों? जितने डायगोनल एलिमेंट्स आपको दिए होते हैं उसके अकॉर्डिंग ही उसका साइज बन जाएगा। अगर तीन डायगोनल एलिमेंट्स दिए होंगे तो वो थ्री बाई थ्री की हो जाएगी, अगर टू डायगोनल एलिमेंट्स होंगे तो वो टू बाई टू की हो जाएगी। ओके, तो this is what diagonal matrix. यार ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखना, क्योंकि सारी डेफिनेशन मैं इसी पे बेस्ड आपको बता रहा हूँ। नहीं तो ऐसे सिंपल भाषा में बता सकता हूँ कि सारे एलिमेंट zero, डायगोनल वाले नॉन zero, बात तो वही है, ठीक है, बट इन टर्म्स को आपको अच्छे से समझना होगा। चलिए नंबर फोर्थ, scalar matrix. तो भाई डायगोनल मैट्रिक्स की ही एक टाइप है ये scalar मैट्रिक्स। आप ऐसा बोल सकते हैं a diagonal matrix is said to be scalar, कि जो डायगोनल मैट्रिक्स है वही scalar बन जाती है अगर उसमें ऐसा हो। सर कैसा हो? A diagonal matrix is said to be scalar matrix if, if what, कि यार उसके जो एलिमेंट्स हैं वो सारे zero, it is obvious वो सारे zero होने चाहिए अंडर दिस कंडीशन, जब आई जे, क्योंकि डायगोनल तो वो है ही है, तो आई जे जब नहीं है तो सारे एलिमेंट zero होने चाहिए। लेकिन जो बाकी वाले एलिमेंट्स थे, यानी जो डायगोनल वाले एलिमेंट्स थे जिन्हें हमने नॉन zero बोल रहे थे, अब वो एक फिक्स नंबर होना चाहिए। तो let it be k, where k is any scalar. तो when I equal to j then diagonal elements जो हैं it should be what, a fix number, a one constant. अब इस पे एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज यहां मैं लिख देता हूं फाइव zero zero फाइव, तो this matrix is what, scalar matrix. देखो ये स्केलर भी है, एक तो पहले ये स्केलर भी है, दूसरा ये डायगोनल भी है, तीसरा भी ये scalar भी है। तो scalar बोले तो एक सिंगल scalar आ जाता है डायगोनल में, तो उसको बोल दिया जाता है scalar मैट्रिक्स। होती ये डायगोनल ही है, ठीक। एक थ्री बाई थ्री की बना लेते हैं, let it be, let it be ten और बाकी zero बना दो, ठीक है बेटा। What is this, what is this, diagonal matrix. Sir सारे एलिमेंट इक्वल है तो फिर इसको आप scalar भी बोल दो, तो इट इज scalar matrix, ठीक है। तो स्क्वायर, डायगोनल, scalar, तीन तीन प्रॉपर्टीज है इसके अंदर। अब देखो इसी की बड़ी बहन एक और आ गई, that is called unit matrix. अब इसको क्या बोलना है यूनिट मैट्रिक्स को? यूनिट मैट्रिक्स स्क्वायर भी होती है, यूनिट मैट्रिक्स डायगोनल भी होती है, यूनिट मैट्रिक्स scalar भी होती है, और यूनिट मैट्रिक्स यूनिट तो है ही है। तो चार चीजें यूनिट मैट्रिक्स के अंदर छुपी हुई हैं। इसका दूसरा नाम identity matrix भी है।
क्या है? Identity matrix. अब ये क्या होती है? scalar matrix ही होती है, बट उसमें जो scalar है वो वन आ जाता है, यूनिट, तो उस वजह से उसका नाम यूनिट मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। तो इसमें कंडीशंस ऐसे डालेंगे, a scalar matrix is said to be unit matrix if this happen. क्या ये जो मैं लिख रहा हूं कि यार ये जो एलिमेंट है सारे zero होने चाहिए, कब? जब आई जे के इक्वल नहीं है, और ये सारे एलिमेंट वन होने चाहिए जब कब? आई जे के इक्वल है। तो आई जे के इक्वल का मतलब वो डायगोनल डायगोनल एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं। तो ये कंडीशन किस चीज़ की है? Identity matrix की है। और identity matrix को आपने कैपिटल आई से डिनोट करना है। यहाँ पर अगर I three लिखा है तो समझ आना यार वो थ्री बाई थ्री की है, स्केयर होती है सारी, ठीक है बेटा। यहाँ वन, तो this is identity matrix, his order is three by three. कई बार आई टू होगा तो आई टू में टू बाई टू का डायगोनल में वन, बाकी सब zero, that's all. तो ज़्यादातर आपको ये दो ही तरह की मैट्रिसेस मिलेंगी आई जो आपके syllabus में है। Next is row matrix, sometime we call it row vector. अब क्या होती है रो मैट्रिक्स? सिंपल वर्ड्स में बोलूं, अब matrix which has only one row, उसमें सिर्फ एक ही रो होती है and any number of columns, only one row and any number of columns, ठीक है। एग्जाम्पल लें, ऐसे लिख सकता हूं मैं one two three, this is row matrix. और लिख सकते हैं sir ji five seven, this is row matrix. इसमें क्या चल रहा है? Only one row and any number of columns, तो यहाँ थ्री चल रहा है। फिर यहाँ दूसरे नंबर पर देखें तो it is one by two, तो यानी रो उसकी वन होगी। अब इसको इन जनरली लिखना हो तो इसका order क्या लिखा जाएगा? One cross N, N is the number of columns, वो कितनी भी हो सकती है, बस रो इसकी वन ही होनी चाहिए, तो उसका order ये रहेगा। The next is column matrix. अब समझ गए होंगे आप कॉलम मैट्रिक्स क्या होगी, जिसको आप कॉलम वेक्टर भी बोलते हो sometime, column vector. A matrix which has only one column and any number of rows, तो वर्टिकली आप इस तरह से लिख सकते हैं उसको वन टू थ्री, ठीक है। This is column matrix. इसमें क्या रहेगा, रोज कितनी भी हो सकती हैं, तो यहाँ पर थ्री है लेकिन कॉलम फिक्स होगी वन। और एक बना लो आप, let it be seven nine, ठीक है। तो इसमें क्या है, one column and row two, तो टू बाई वन। तो ये लास्ट में जो वन है, ठीक है ना, ये फिक्स है इसका, रोज इसकी चेंज होती रहती है, दो तीन चार पाँच कितनी भी हो सकती है। अब यहाँ पर आप इसके order की अगर बात करेंगे, कोई मैट्रिक्स है पी, अगर इसको कॉलम मैट्रिक्स से रिप्रेजेंट करना है तो आपने इसको ऐसे लिखना है, sir it is M cross one, इसका मतलब order इस तरह से बताना है। तो एम क्रॉस वन से हम समझ आएंगे कि यार उसकी एक ही कॉलम है, तो ये कॉलम मैट्रिक्स की बात हो रही है।
The next is eighth number, null matrix, right. तो बच्चे नल मैट्रिक्स क्या होती है, इसको हम zero matrix भी बोलते हैं। एक ऐसी मैट्रिक्स जिसके सभी एलिमेंट्स zero होते हैं, ठीक है, all the elements are zero, और इसका कोई साइज फिक्स नहीं होता है, ठीक है, zero zero आप रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, साइज इसका कुछ भी हो सकता है। बस ये समझना है कि जब सभी के सभी एलिमेंट्स आपके zero हैं किसी मैट्रिक्स के, that matrix is called null matrix. Now the next is ninth number पे, it is upper triangular matrix, upper triangular matrix. इसी के साथ आपकी टेंथ नंबर पर रहेगी, what is that, lower triangular matrix, ठीक है। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का जो बेसिक डेफिनेशन है वो समझने के लिए आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है, जो पीछे आपने ऑब्जर्व भी किया होगा जब मैंने जनरल फॉर्म पढ़ाई थी, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three. एक थ्री बाई थ्री की मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ थोड़ा समझाने के लिए, ठीक है। एक तो अपर ट्रायंगल और लोअर ट्रायंगल दोनों square matrices होती हैं, पहले तो ये समझें। सेकंड, अपर ट्रायंगुलर में अगर आप नोटिस करेंगे, या फिर अपर ट्रायंगुलर नहीं, वैसे आप इसमें नोटिस करो कि इस डायगोनल में जो एलिमेंट्स होते हैं, जैसे पीछे मैंने आपको बताया, इसके जो एब्रीवेशन यहाँ लगी है सेम है, one one, two two and three three. यानी डायगोनल एलिमेंट्स में क्या होता है, आई इक्वल टू जे, ये पीछे हमने डिस्कशन कर लिया। लेकिन इस डायगोनल से जो बिलो नंबर्स होते हैं, देखो two one, three two, three one, इसके बिलो जो एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं उसमें जो आई है वो ग्रेटर होता है जे से, आई बड़ा होता है जे से। और इस डायगोनल के जो ऊपर वाले एलिमेंट्स होते हैं, ऊपर वाले एलिमेंट्स होते हैं उसमें आई छोटा होता है जे से। डायगोनल में दोनों सेम होते हैं, आई और जे दोनों सेम होते हैं। ऊपर वाले एलिमेंट्स, डायगोनल से ऊपर वाले एलिमेंट्स में आई छोटा होता है जे से और नीचे वाले एलिमेंट्स में आई बड़ा होता है जे से। पहले तो ये पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि अपर ट्रायंगुलर का कुछ ऐसा ही डेफिनेशन है। ये डेफिनेशन देखो मैं यहाँ शॉर्ट में लिख देता हूँ कि यार अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हम किसे बोलेंगे, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स किसे बोलेंगे, जिसके ये वाले एलिमेंट zero हैं, A I J equal to zero, कौन से वाले, where where I greater than J. ये कंडीशन है अपर ट्रायंगुलर की, कि जहां पर आई जे से बड़ा है वो एलिमेंट सारे zero होने चाहिए। अब देखो इसकी एग्जांपल मैं आपको एक दे देता हूं कैसे। डायगोनल आपके नॉन zero होने चाहिए, ये फिक्स है। फाइव सेवन एट यहाँ पे zero रखना पड़ेगा आपको, three nine zero zero and six, ठीक है। What is this, diagonal elements जो हैं, या जो डायगोनल है उसके नीचे देखो तीनों मैंने zero रखे हुए हैं, और यहाँ ऊपर की तरफ आपको एक ट्राइंगल बनती हुई नजर आ रही है, ठीक है। उसको बनने दो ट्राइंगल, वो एलिमेंट्स की ट्राइंगल बन जाती है, लेकिन इसके नीचे जो एलिमेंट्स हैं ये सारे zero होने चाहिए। तो this is a condition for Matrix to be upper triangular, यानी कोई square matrix अपर ट्रायंगुलर कब होती है, जब डायगोनल के सभी नीचे वाले एलिमेंट zero होते हैं। बस ये कंडीशन को यार याद रखना। अब लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का भी सेम कंडीशन आप समझ आएंगे कि एलिमेंट zero होंगे कौन से यार, ये वाले तीन एलिमेंट zero होंगे लोअर ट्रायंगल, यानी नीचे की तरफ एलिमेंट्स की कुछ ट्रायंगल बन रही होगी और ऊपर वाले एलिमेंट सारे zero होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे आ जाएगा, A I J equal to zero, कब, जब आई आपका छोटा है किससे, जे से। This is a condition for lower triangular matrix. और एक खास बात यार, इसमें कोई एलिमेंट zero भी हो सकता है, ये है ना सेवन एट नाइन, इसमें कोई एलिमेंट zero भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। तो देखिए यहाँ पर इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मैंने यहाँ रख दिया मानो टू, अब ये तो मुझे zero रखने पड़ेंगे डायगोनल से ऊपर वाले, यहाँ मैं zero डाल देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। फाइव और यहाँ पे आपका आ जाएगा zero, फिक्स है ये, यहाँ सेवन ले लो, यहाँ नाइन ले लो, यहाँ टेन ले लो। तो देखें आप, ये डायगोनल और इसके नीचे नंबर और ऊपर सारे मैंने zero रखे हों, ओके। तो ये कंडीशन आपको याद रखनी है, i is less than j, उस वक्त ये सारे एलिमेंट zero होने चाहिए। तो this is what lower triangular matrix, okay dear. और भी होती हैं symmetric matrix, skew symmetric matrix, वो आगे चल के आप सीखोगे। फिलहाल बेसिक जो है टेन टाइप्स आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब हम आगे बढ़ जाते हैं। आगे हम equality of matrices पे बात करते हैं। Equality ऑफ टू मैट्रिसेस, ये काफ़ी सिंपल टॉपिक और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इस पे बन जाते हैं equality ऑफ टू मैट्रिसेस पे। Equality ऑफ टू मैट्रिसेस, जैसे आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, equality ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, बड़े सारे ऐसे आप रिलेशन पढ़ते हो। तो दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल कब होते थे, when its real part equal to real part and imaginary part equal to imaginary part. इसी तरह से यार equality ऑफ टू मैट्रिसेस का मतलब हो गया कि two matrices are equal if their corresponding elements are same. यानी आपको इस तरह से इस पे क्वेश्चन बैठता है, आपसे बोल देगा फाइंड एक्स एंड वाई, है ना, आपको ऐसे बोल देगा find x and y if this happen, what five, यहाँ थ्री एक्स लिख देगा, यहाँ लेट इट बी वाई, यहाँ पे डाल दिया उसने कोई भी नंबर। तो ये मैट्रिक्स को किसी दूसरी मैट्रिक्स से इक्वल बिठा देगा, ठीक है। यहाँ let it be, let it be five six, यहाँ पर लिख देगा सेवन, सॉरी सेवन, और यहाँ लिख देगा फोर, ठीक है, ऐसे उसने लिख दिया। तो two matrices are equal, it is given, it is obvious यार वो इक्वल है तो उनका साइज पहले तो सेम होना चाहिए, तो उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, साइज तो सेम होना ही चाहिए अगर उनको इक्वल बोल रहे हो, ठीक है। नंबर वन उनका साइज सेम होना चाहिए, नंबर टू अगर वो इक्वल हैं जैसे उसने बता दिया तो आप कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट कर सकते हो, यानी फाइव किसके इक्वल बैठेगा, फाइव जो कि है इसमें, थ्री एक्स किसके इक्वल बैठेगा, सिक्स के इक्वल, तो थ्री एक्स को आपने सिक्स के इक्वल लिया, देखो एक्स के वैल्यू आ गया टू। बस इस तरह से छोटे मोटे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। वाई किसके इक्वल बैठेगा, सेवन के इक्वल, ठीक है, और फोर किसके इक्वल, फोर जो कि है। तो equality ऑफ टू मैट्रिसेस में दोनों मैट्रिक्स का एक तो order सेम होना चाहिए, फिर अगर वो इक्वल गिवन है तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को आप इक्वेट कर सकते हो, ठीक है। छोटा सा concept है लेकिन क्वेश्चन काफी आगे चल के अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस पे मिल जाएंगे आपको।
तो ये थे दो मेन टॉपिक हमारे, पहला types of matrices, दूसरा equality. अब इस पे छोटी सी एक Exercise है जो हमने लास्ट, अ, प्रीवियस लेक्चर किया हमने, जिसमें हमने, अ, जनरल मैट्रिक्स को सीखा, ए आई जे का मतलब समझा, उस पर भी बेस्ड हमारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे Exercise 3.1 में। उसमें कंस्ट्रक्शन ऑफ matrix का क्वेश्चन बैठेगा, तो पूरे क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। एक एक क्वेश्चन हम देखते हैं कि कैसे करना है। देखो आपका फर्स्ट क्वेश्चन Exercise का कह रहा है you have this matrix, size दे दिया थोड़ा सा इसने, अ, बड़ा है, घबराने वाली बात नहीं। कितनी रोज है इसमें, ठीक है, 4 रोज, कॉलम्स कितनी, 4 कॉलम्स, तो साइज कितना है इसका, 4 बाई 4, टेंशन लेने का नहीं। First question, the order of the matrix, मैंने पहले लिख दिया, what is the order of the matrix, 4 by 4, वो आपको सिखा रखा है, कितना छोटा क्वेश्चन है। The number of elements, 4 4 ज़ा 16, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स 16। और राइट द एलिमेंट्स, तो ये भाई फर्स्ट क्वेश्चन तो बड़ा मस्त है, इन एलिमेंट्स को बताइए। अब इसका मीनिंग तो मैंने डिटेल में बता दिया जनरल फॉर्म जब सिखाई, तो ए वन थ्री का मतलब क्या होता है कि वो उस एलिमेंट की बात कर रहा है जो first row and third column में। अब फर्स्ट रो आपकी ये चल रही है, थर्ड कॉलम आपकी आएगी, तो कौन बैठा हुआ है यहाँ, 19। तो ऐसे हर एलिमेंट की लोकेशन को ढूंढ लेना है। जैसे लास्ट वाला ए टू थ्री की लोकेशन, ए टू थ्री का क्या मतलब है सर, वो एलिमेंट जो सेकंड रो में, ये रही सेकंड रो, वो एलिमेंट, अ, और साथ में वो थर्ड कॉलम में बैठा हुआ है, ये थर्ड कॉलम, तो कौन बैठा हुआ है, five by two, that's all. तो first question is very easy, इसमें हमें order के बारे में पूछ रहा है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स पूछ रहा है और एलिमेंट्स की लोकेशन पूछ रहा है, वो तो हमने एकदम परफेक्ट किया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर 2 में, ये भी बड़ा सिंपल है। If a matrix has 24 elements, कोई matrix है जिसके पास 24 एलिमेंट्स हैं total, what are the possible orders it can have, उसके कितने ऑर्डर्स आप बना सकते हो, मतलब आपको मैंने 24 एलिमेंट्स दे दिए, उनको किस तरह से अरेंज कर सकते हो, बस यही पूछ रहा है। कुछ नहीं करना, 24 को आपने उसके एज ए फैक्टर लिख लेना है। जैसे 1 इंटू ट्वेंटी फोर, एक matrix वन बाई ट्वेंटी फोर की बनेगी, फिर टू बाई ट्वेल्व, एक matrix टू बाई ट्वेल्व की बनाई जा सकती है, multiplication बस 24 आते रहना चाहिए। थ्री बाई एट, एक matrix थ्री बाई एट की बन सकती है, फिर फोर बाई सिक्स, एक matrix फोर बाई सिक्स की बन सकती है। अब 4 के आगे 5 तो होता नहीं, फिर वापस 6 रिपीट हो जाएगा, यानी इन्हीं को रिपीट कर देना है। Six by four, eight by three, twelve by two, twenty four by one. कितने बनाए आपने, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो कितने तरह के ऑर्डर्स पॉसिबल हैं, 8 टाइप की मैट्रिसेस हम बना सकते हैं order के रिस्पेक्ट में, ठीक है। कह रहा है what if it has 13 elements, कह रहा है अगर किसी matrix के बाद 13 एलिमेंट्स हैं तो फिर आप कितने order की matrices बना सकते हो। तो 13 एक प्राइम नंबर है यार, इसमें एक order आपका बैठेगा वन बाई थर्टीन और दूसरा बैठेगा thirteen by one, that's all. 2 order की matrices बना सकते हैं। काफी सिंपल क्वेश्चन था ये।
क्वेश्चन नंबर थ्री बिल्कुल सेम है, आपके लिए छोड़ देते हैं कि 18 एलिमेंट्स हैं तो पॉसिबल ऑर्डर्स बताओ, 5 हैं तो पॉसिबल order बताओ। You can do this question very simple. अब ये क्वेश्चन है भाई करने वाला, ये बोर्ड एग्जाम में भी आता है, वन मार्कर में आ सकता है, टू मार्कर में आ सकता है, ठीक है। कह रहा है construct a two by two matrix जिसका ये एलिमेंट है, ठीक है, एंड एलिमेंट निकालने का कोई फॉर्मूला दे रखा होता है, ये फॉर्मूला ये होता है, ठीक है, एक तरह से एलिमेंट्स की वैल्यू को फाइंड करने का। तो सबसे पहले आपने क्या करना है मेरे प्यारे बच्चे, ये जो एलिमेंट लिख रखा है तो आप इसका फॉर्मूला आप ऐसा करो कि लास्ट पार्ट करते हैं, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन इसमें बैठेगा तो लास्ट पार्ट करते हैं। ये एलिमेंट फाइंड करने का एक फॉर्मूला दे रखा है आई और जे की टर्म में। हमें क्या हमें क्या करना है, हमें ये देखना है यार हमने जो मैट्रिक्स बनानी है उसका order क्या है, बस ये देखो, what is order, two by two. तो टू बाई टू order की पहले स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ matrix बना लिया करो, सबसे पहले आपने ये काम करना है। तो सबसे पहले आपने उस मैट्रिक्स को ऐसे लिखा, sir ji A one one, A one two, A two one and A two two बन गया। अब आपने क्या करना है, ये जो फोर एलिमेंट्स इसके अंदर आ रहे हैं इन एलिमेंट्स की वैल्यू निकालनी है इस फॉर्मूले के हिसाब से। आपको पता ही है वन टू अगर मैंने लिखा है तो वन आपका आई है, टू आपका जे है, तो बस आई और जे की वैल्यू यहाँ से देख लेनी है और इसमें पुट करनी होती है, वैल्यू निकलती जाती है। तो ये सब हमने लिख लिया, एलिमेंट का फॉर्मूला लिख लिया, order लिख लिया, मैट्रिक्स लिख ली। अब देखो मैं first element A one one को निकाल रहा हूँ। ए वन वन इसमें आई भी वन है, जे भी वन है, तो इसमें डाल दो सर जी आई की जगह वन, सर जे की जगह वन, सर जी इसका whole square divide by two, बस इसको कैलकुलेट कर लो, two plus one three, three का square nine, nine by two. उसके बाद ए वन टू फाइंड कर लो, सर आई वन है हमारा, ओके टू, सर जे इसमें टू हो गया, इसका होल स्क्वायर सिंप्लीफाई कर लो सर, टू टू ज़ा फोर, फोर एंड वन फाइव, फाइव का square sir twenty five by two, दो हो गए। फिर ए टू वन फाइंड कर लो, अब इसमें आई टू हो गया, ठीक है, I is two, two, J is one, इसका होल स्क्वायर है डिवाइड बाई टू। थोड़ी कैलकुलेशन की sir, two plus two four, four का स्क्वायर सिक्सटीन बाई टू, ये एट हो गया। फिर A two two, sir I भी टू जे भी टू, आई की जगह टू जे की जगह टू डालो, है ना, जो फॉर्मूला दे रखा था बस उसमें वैल्यू डाल देनी, थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो सर, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस टू सिक्स, सिक्स का square thirty six divide by three, sir ये कैंसिल हो गया ट्वेल्व। तो जो आपकी वैल्यूज आई हैं वो वैल्यूज बस उनकी जगह लिख देना जिनकी वैल्यू निकाली। ए वन वन की वैल्यू आपने नाइन बाई टू निकाली, ए वन टू की वैल्यू आपने ट्वेंटी फाइव बाई टू निकाली, ए टू वन की वैल्यू आपने एट फाइंड की और ए टू टू की वैल्यू आपने ट्वेल्व, दैट्स ऑल। तो this is your required matrix. तो बाकी पार्ट भी कर लेना और इस टाइप के पता नहीं कितने ही क्वेश्चंस आपको आ जाए तो आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको फॉर्मूला का ध्यान रखना है और आई और जे की जगह जो वैल्यू डालनी है उसका ध्यान रखना होता है, ठीक है। सेम क्वेश्चन आ गए, ये भी आप कर सकते हैं। थ्री बाई फोर की मैट्रिक्स बनानी, यहाँ पर ये मॉड लिखा हुआ है तो इस मॉड को देख के घबराना नहीं, जो भी कैलकुलेशन आ रही होगी उसको पॉजिटिव लेना, ठीक है, नेगेटिव नहीं लेना। You know you are in twelfth class, absolute value you have to take. अब देखो ये क्वेश्चन आपके equality के आगे, क्या बताया मैंने अभी equality में कि when two matrices are equal you can take their corresponding elements equal. तो यहाँ पर देखें फर्स्ट पार्ट तो हम नहीं करेंगे, सेकंड पार्ट भी मैं नहीं करूंगा, मैं सीधा थर्ड पार्ट की बात करता हूँ। अब थर्ड पार्ट में दोनों ये इक्वल दे रखी, फर्स्ट मैट्रिक्स का order क्या है, कितनी रोज हैं ये, one two three, three rows, column कितनी, एक ही कॉलम है, तो इसका order कितना हुआ थ्री बाई वन, जो इसके राइट साइड में वो भी थ्री बाई वन, दोनों का order सेम है, इक्वल दे रखी है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट कर लो। तो कैसा करेंगे आप, sir x plus y plus z equal to nine, first equation बन गई। फिर आप कर लो sir x plus z equal to five, second equation बन गई। तीसरे नंबर पर लिख लो sir y plus z equal to seven. Equality of matrices में क्या करना है, लेफ्ट साइड में और राइट साइड में आपको सिंगल सिंगल मैट्रिक्स में उनको कन्वर्ट कर लेना है। इस पार्ट में तो दोनों तरफ सिंगल सिंगल मैट्रिसेस ही दे रखी हैं, बस आप उनको कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट कर लेना होता है। जो भी इक्वेशंस बनी होंगी, ये दस साल हो गया, ग्यारह साल आपको पढ़ाई करते, तो ये इक्वेशंस तो आप सॉल्व कर ही सकते हैं। अब देखो जैसे ये सेकंड इक्वेशन बनी है, अब मैं सेकंड को फर्स्ट में पुट कर दूंगा, एक्स प्लस जेड की वैल्यू बनी हुई है तो एक्स प्लस जेड की वैल्यू फाइव दे रखी, तो यहाँ मैं फाइव डाल दूंगा plus y equal to nine, तो मेरा वाई आ गया फोर। ठीक है बेटा, अब y मेरा फोर आ गया, तो अब ऐसा करते हैं यार y प्लस जेड मेरा सेवन है, तो यहाँ सीधा यहाँ पुट कर दो y प्लस जेड, तो x निकल जाएगा। ऐसा कर लेते हैं, y प्लस जेड मेरा कितना है सेवन। अब देखो x भी आ गया कितना सर जी टू। अब y यहाँ पुट करो थर्ड में, जो कि y कितना निकला हुआ है फोर, तो थर्ड में जब आप y फोर पुट करो तो z की भी वैल्यू आ जाएगी। What is the value of z sir ji three. है ना, कितना सिंपल है। अच्छे क्वेश्चन भी equality पे मिलेंगे आगे चल के, जिसमें हमें multiplication करना होता है टू मैट्रिसेस को, उसमें थोड़ी सी बच्चों को दिक्कत आती है, बट फर्स्ट एक्सरसाइज तो बड़ी बेसिक सी है। ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहे हैं, कुछ इक्वेशंस बनेंगे बच्चे सॉल्व कर लेना, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। प्रॉब्लम आएगी फिर आप बता सकते हो, we will solve. Now the eighth question MCQ type है। You have a matrix, square matrix है, ठीक है, square matrix है, बताइए कौन सा ऑप्शन बैठेगा। तो square matrix का डेफिनेशन मैंने आपको पहले बता दिया, बस आपको डेफिनेशन ही देखना है। अब पता चल गया होगा आपको square matrix में क्या होता है, number of rows equal to number of columns. तो कौन सा पार्ट बैठा, सी पार्ट सर जी, m equal to N है सी पार्ट में। Very simple. Next question again equality पे, ये भी आपके लिए छोड़ रहे हैं। Now the last question of this exercise, very simple, कई बच्चों को कंफ्यूज करता है, ध्यान से समझे इस पार्ट को। Number of all possible matrices of the order three by three. यार थ्री बाई थ्री की मैं कितनी मैट्रिसेस बना सकता हूं विद ईच एंट्री zero और वन, कि उसमें मैंने zero और वन ही रखना है। भाई इसका मतलब पता क्या हुआ, देखो ये थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, इसमें कितनी प्लेसेस होती हैं, नाइन। कितनी प्लेसेस होती हैं, नाइन। यानी नाइन प्लेसेस पे जहां तो आपको zero रखना है, जहां आपको वन रखना है, या फिर आप दोनों रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो कह रहे हैं कितनी पॉसिबल मैट्रिसेस में बना सकता हूँ zero और वन के साथ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर परमुटेशन कॉम्बिनेशन इलेवेंथ में जो चैप्टर पढ़ा है बेसिकली वो लग रहा है, एक तरह से आपको अरेंजमेंट ही करना है। अरेंजमेंट क्या है, नाइन प्लेसेस हैं और दो ऑब्जेक्ट को आपको वहाँ रखना है। रिपीटेशन यहाँ पे अलाउड है, क्योंकि zero रख सकते हैं या फिर वन रख सकते हैं, कोई भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो first place can be filled by in how many ways, यानी this place can be filled by in how many ways, two ways हो गए ना, जहां तो zero रख सकते हो या वन रख सकते हो। तो this place, first place can be filled by two ways. इसी तरह से second place can be filled by in how many ways, again two ways, repetition allowed, ठीक है। Third place can be filled by two ways. भाई इस तरह से चलता जाएगा तो नाइन टाइम यहाँ बैठेगा। हर एक प्लेस को आप टू टू वेज से फिल कर सकते हैं। अब बीच में चलेगा multiplication. Why multiplication? Fundamental principle of multiplication, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं अगर परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपने पढ़ा है। आप इनको मल्टीप्लाई करें, नाइन टाइम टू मल्टीप्लाई हो रहा है तो टू के रेस टू पावर नाइन बैठेगा, जिसे आप बोलते हैं फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। तो D part is the right option. Okay dear, तो बच्चे लास्ट लेक्चर में हमने मेन तीन टॉपिक किए थे, ठीक है, जिसमें हमारा types of matrices ten types हमने कंप्लीट कर ली थी। उसके बाद हमने equality of matrices टॉपिक को डिस्कस किया था। And then the last is exercise 3.1। आपके NCERT में एक छोटी सी एक्सरसाइज थी, ठीक है, जिसमें टेन क्वेश्चंस थे, वो हमने एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर ली थी। तो अभी तक हम इतना कंप्लीट कर चुके हैं मैट्रिक्स में। तो आज के लेक्चर में हम ऑपरेशंस ऑन मैट्रिसेस इस पे बात करेंगे। जैसे बच्चे नंबर्स पे कुछ ऑपरेशंस होते हैं ना, जैसे दो नंबर्स को आप कंबाइन करते हो, कैसे, कभी प्लस करके, कभी माइनस करके, कभी मल्टीप्लाई करके, कभी डिवाइड करके, कभी और भी ऑपरेशंस लगाते हैं, लाइक एलसीएम निकालना है, एचसीएफ निकालना है, ये सब ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है। तो नंबर्स पे जो आप ऑपरेशंस लगाते हो, सेम ऑपरेशंस वो आप मैट्रिसेस पे भी अप्लाई करते हो। जैसे यहाँ पर आपने जो सीखना है क्लास ट्वेल्थ में, addition of two matrices, subtraction of two matrices, scalar multiplication, कि किसी नंबर को हम मैट्रिक्स के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, and the last is the most important, that is multiplication of two matrices. तो ये मेन आपने फोर ऑपरेशंस सीखने हैं मैट्रिसेस के। फिर इनकी कुछ प्रॉपर्टीज भी होती हैं, उनको भी समझना है, राइट। तो देखिए हम शुरुआत करते हैं हम एडिशन से, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, ठीक है, दोनों मैं एक साथ आपको समझा देता हूँ। काफ़ी सिंपल है, बहुत ज़्यादा ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी। जैसे मैं आपको बोलूँ यार फाइव प्लस टू कितना होता है, what is five plus two, तो आप बोलोगे सर सेवन। तो जितनी ईजिली आप इस चीज़ को बोल पाए हो, इतना ही आसान है एडिशन और सब्ट्रैक्शन, इतना ही आसान है scalar multiplication, सब इतना ही आसान है। Multiplication ऑफ टू मैट्रिसेस में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है स्टूडेंट्स को, लेकिन मैं इस तरह से पढ़ाऊंगा कि आप ऐसे एकदम सीख जाओगे उसको, आज के लेक्चर में ही सीख जाओगे, ठीक है। तो देखें एडिशन और सब्ट्रैक्शन हम कैसे करते हैं। नंबर वन, नंबर वन देखो, दो मैट्रिसेस को अगर आपने प्लस करना है या फिर माइनस करना है। तो एक चीज का आप ध्यान रखें, नंबर वन, दोनों का order सेम होना चाहिए, order should be same, ठीक है, order should be same, order दोनों का सेम होना चाहिए, पहले तो ये नोट कर लो। क्योंकि इसमें क्या है कि जब आप multiplication ऑफ टू matrices करोगे ना, तो उसमें ऐसा जरूरी नहीं कि दोनों का order सेम हो तभी वो मल्टीप्लाई हो सकती हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। multiplication में क्या होता है कि order अगर उनका डिफरेंट भी है, एक टू बाई थ्री की है, दूसरी थ्री बाई टू की है, तब भी वो मल्टीप्लाई हो जाती हैं। लेकिन Addition और सब्ट्रैक्शन में दोनों मैट्रिसेस का order सेम होना चाहिए। पहले आपने ये मेन पॉइंट आपको याद रह-, रहना चाहिए, ठीक है। दूसरे नंबर पर how we can add, order तो सेम होना चाहिए सर, ओके, अब ऐड कैसे करते हैं, तो एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं, बहुत सिंपल है। देखिए अगर आपके पास कोई matrix है टू बाई टू की ले लेते हैं, let it be five minus four three seven, और एक दूसरी matrix ले लेते हैं इसके साथ सेम order की लेनी पड़ेगी, तो I am writing here ten three one six, तो आपको बोल दिया जाएगा इनको प्लस करो, ठीक है, तो ऐसे लिखना आपको सर जी ए प्लस बी, तो this is your first matrix. Direct मैं लिख सकता हूं, अभी आपको समझाने के लिए यहाँ पर मैं ये वापस लिख रहा हूँ मैट्रिसेस, आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो। तो ऐड होने पर आपको एक नई matrix मिल जाएगी और उसका order भी वही होगा जो order इन दोनों मैट्रिसेस का है। तो देखो कैसे प्लस करना है, तो आपको सिंपली ये याद रखना है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड कर देना है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड कर देना है। कॉरेस्पॉन्डिंग का मतलब हो गया, जैसे ये फाइव दिख रहा है आपको, तो ये फाइव आपका फर्स्ट प्लेस पे है ए वन वन पे, तो यहाँ पर टेन है ए वन वन पे, बस इनको प्लस कर देना है। ऐसे माइनस फोर थ्री में प्लस हो जाएगा, थ्री आपका वन में प्लस हो जाएगा, सेवन आपका सिक्स में प्लस हो जाएगा, दैट्स ऑल। इतना ईजी है addition of two matrices. Note रखने वाली यही बात है कि ऐड और सब्ट्रैक्ट आप तभी कर पा रहे हैं जब दोनों मैट्रिसेस का order सेम है। तो five and ten fifteen, minus four and three sir minus one, ठीक है, प्लस कर रहे हैं, थ्री और one sir four, seven and six sir thirty, that's all. तो जो आपको न्यू matrix मिलेगी आफ्टर Addition, उसका order भी वही होगा, इट इज ऑब्वियस जो प्रीवियस मैट्रिसेस का order था, यानी टू बाई टू, ठीक है। ये matrix भी आपकी टू बाई टू की और ये matrix भी आपकी टू बाई टू की। तो इन जनरल अगर हम लिखें तो यार हमारे पास कोई matrix है ए आई जे, ठीक है, इसमें हम कोई matrix प्लस कर रहे हैं जिसके एलिमेंट्स हैं लाइक दिस, इसका order अगर आपने एम बाई एन रखा है तो इसका order भी आपका एम बाई एन ही होना चाहिए। तो आपको जो न्यू matrix मिलेगी, मानो उसके एलिमेंट्स कुछ इस तरह से हैं और उसके पास जो order आएगा वो एम बाई एन ही आएगा। तो how you can calculate this C I J, C I J simply you have to add A I J plus B I J. In generally आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर Addition किया है ऐसे ही सेम सब्ट्रैक्शन होता है, बस बीच में माइनस का साइन आ जाता है। मानो अब मैं यहाँ पे माइनस रख देता हूँ तो आपको जस्ट इनको माइनस करना है, ठीक है, और यहाँ भी माइनस आ जाएगा, यहाँ कोई नया एलिमेंट है, कैसे करेंगे माइनस करके। तो एक माइनस की एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, ठीक है।
तो ए माइनस बी अब मैं डायरेक्ट लिखता हूँ, यहाँ पर मैं ऐसे लिख लेता हूँ सर जी two three minus one five six and two. ये किस order की रखी मैंने, टू रोज थ्री कॉलम्स, तो इसका order क्या है टू बाई थ्री, ठीक है। अब जो मैंने बी मैट्रिक्स रखनी है उसका order भी यही होना चाहिए। तो लाइक मैंने यहाँ ले लिया five minus three two one minus six and seven, तो ये भी टू बाई थ्री की। तो जो आपको न्यू मैट्रिक्स मिलने वाली है उसका order भी टू बाई थ्री ही आएगा, ठीक है। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को माइनस कर दो, two minus five sir minus three, three minus minus three तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, ध्यान रखना ये माइनस जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ, ठीक है। Three minus minus three plus three sir six आ गया, minus one minus minus two sir it is minus three, five minus one sir it is four, six minus one sir it is five, two minus sorry six minus plus six ये ट्वेल्व हो जाएगा, sorry two minus seven sir it is minus five, that's all. तो इसका order भी कितना आ गया two by three, that's all. Addition and subtraction बहुत ईजी है। इसी के साथ scalar multiplication मैं बता देता हूं। scalar multiplication क्या होता है? scalar multiplication का मतलब यार कोई नंबर आप मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना चाहते हो, यानी अगर आपको कोई मैट्रिक्स दे दी जाए, आपको बोल दिया जाए यार ए मैट्रिक्स ये है two three minus one and zero, तो आपको ऐसे बोलेगा फाइंड फाइव ए। तो फाइंड फाइव ए मतलब आप फाइव जो scalar फाइव एक scalar है उसको ए के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो कैसे करना है, क्या सभी एलिमेंट्स के साथ करना है या सिर्फ एक ही एलिमेंट्स के साथ करना है, है ना, वो समझना है। तो कुछ नहीं है, ये जो फाइव है, ये जो फाइव है, ये सभी एलिमेंट्स के साथ आपको मल्टीप्लाई कर देना है, ऑल द एलिमेंट्स, ठीक है। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पर आ गया माइनस फाइव, यहाँ पे आ गया zero, that's all. This is called scalar multiplication, very easy. कोई भी नंबर है वो सभी नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, जो भी मैट्रिसेस के अंदर जितने भी नंबर हैं वो scalar सभी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट इस पे कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, जैसे नंबर वन क्यूमुलेटिव लॉ, ठीक है। तो मैट्रिसेस इनको होल्ड करती हैं कि नहीं करती। फिर एक आता है आपका एसोसिएटिव लॉ, इस पे बात कर लेंगे एसोसिएटिव लॉज। फिर हम बात कर लेंगे नंबर थ्री पे एडिटिव inverse, उससे पहले बात करनी पड़ेगी एडिटिव आइडेंटिटी पे कि वो क्या होती है, ठीक है, आपको पता रहना चाहिए। नंबर फोर्थ हम बात करेंगे एडिटिव inverse पे। ये सारी टर्म्स आपने एडिटिव आइडेंटिटी inverse छोटी क्लासेस में पढ़ा होता है कहीं ना कहीं, ठीक है ना, फिर भी हम इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। बच्चे कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है कि if you are combining two things और two numbers by any order the result will be same. अगर रिजल्ट सेम आता है तो इसका मतलब कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास दो नंबर हैं लेट टू एंड थ्री, तो मैं बोलूँ इनको प्लस करो, तो आपने किया टू प्लस थ्री, ठीक है। फिर मैं बोलूँ यार ऐसे करो थ्री प्लस टू, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा, आपको पता है। तो इसका मतलब two plus three equal to three plus two. तो हम क्या कर रहे हैं कि दो नंबर को कंबाइन कर रहे हैं बाय एनी order, कि टू थ्री करूं या थ्री टू करूं, रिजल्ट सेम भी आता है। इसका मतलब कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है। ऐसा ही मैट्रिसेस में भी समझना है, क्या कम्यूटेटिव लॉ होल्ड करती हैं matrices under the operation addition. तो अगर Addition की बात करें तो बिल्कुल होल्ड करती हैं। ए प्लस बी किसके इक्वल होता है, बी प्लस ए के इक्वल होता है। ये आपको याद रखना है। कोई भी एग्जाम्पल लेके आप इस चीज़ को वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ। एसोसिएटिव लॉ कहता है कि इसमें तीन ऑब्जेक्ट आ जाते हैं, यानी तीन नंबर्स आ जाते हैं, लाइक टू थ्री फोर, ठीक है। तो एसोसिएटिव लॉ कहता है कि किन्हीं दो को पहले कंबाइन करो। तो मैंने फर्स्ट और टू को कंबाइन कर लिया और इनको ऐड कर दिया, फिर मैंने बाद में थर्ड वाला नंबर इसमें ऐड किया, तो क्या वही रिजल्ट आएगा अगर मैं ऐसा करता हूं, कैसा कि भाई लास्ट के दो पहले ऐड करता हूं और बाद में पहला वाला उसमें ऐड करूंगा, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा। नंबर्स में जो है एसोसिएटिव लॉ होल्ड करता है अंडर द operation addition. इसी तरह मैट्रिसेस को भी समझना है, तो if you have a three matrices A B C, तो अगर मैं पहले ए और बी को कंबाइन करता हूं यानी प्लस करता हूं और जो रिजल्ट आएगा बाद में उसमें सी ऐड करता हूं, क्या ये वही रिजल्ट आएगा अगर मैं ऐसा करूं, कैसा कि भाई लास्ट की दो मैट्रिसेस को मैं पहले ऐड करूं और बाद में मैं उसमें ए प्लस करूं, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा। तो एसोसिएटिव लॉ भी होल्ड करता है under the operation addition on matrices. Okay, अब यहां पर एक सब्ट्रैक्शन पे बात कर लेते हैं। सब्ट्रैक्शन के लिए मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, आप खुद वेरीफाई करें, जैसे Addition होल्ड करेगा क्या सब्ट्रैक्शन भी होल्ड करता है, तो आप कुछ एग्जाम्पल लेके इस चीज को समझ सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क है, करना जरूर, ठीक है। फिर आपको क्लियर हो जाएगा कि होल्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सब्ट्रैक्शन Addition होल्ड करता है, ठीक है। आगे बात करते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। ये क्या होती है एडिटिव आइडेंटिटी, या फिर आइडेंटिटी क्या चीज होती है? बच्चे आइडेंटिटी एक ऐसा नंबर है, आप उसको किसी के साथ भी ऑपरेट कर रहे हैं। मैंने ये नंबर हो सकता है, ये फंक्शन हो सकता है, ये मैट्रिक्स हो सकती है। तो अब यहाँ मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ हम identity matrix की बात करेंगे, एडिटिव वाली। तो एडिटिव identity matrix एक ऐसी मैट्रिक्स है जो किसी भी मैट्रिक्स में ऐड होके उसको कोई फर्क नहीं, मतलब उसको कोई इफेक्ट नहीं करती है। ऐसी कौन सी मैट्रिक्स है कि किसी दूसरी मैट्रिक्स में हम उसको ऐड करें और दूसरी मैट्रिक्स को कुछ भी ना हो, वो, वो सेम ही बनी रहे? तो ऐसी है नल मैट्रिक्स। देखो मैं एग्जांपल लेता हूं, सपोज करो, सपोज करो मैं यहाँ पे कोई मैट्रिक्स लिखता हूं थ्री फोर सेवन एट। अगर मैं इसमें नल मैट्रिक्स ऐड करूं, zero matrix इसमें ऐड करूं, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? थ्री प्लस जीरो थ्री आ रहा है, फोर प्लस जीरो फोर आ रहा है, सेवन प्लस जीरो सेवन आ रहा है, एट प्लस जीरो एट आ रहा है, कोई फर्क पड़ा? जो मैट्रिक्स थी वही आ गई। तो एडिटिव आइडेंटिटी, आइडेंटिटी क्या होता है? आइडेंटिटी एक ऐसा वर्ड है जो किसी के साथ ऑपरेट होके उसको कोई फर्क नहीं डाल रहा है। दैट्स ऑल, बस इतना समझना आपको। तो एडिटिव आइडेंटिटी इन मैट्रिक्स आपका है नल मैट्रिक्स, ये याद रखिएगा।
एमसीक्यू टाइप में आ सकता है, याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एडिटिव inverse. अब एडिटिव inverse यानी inverse की बात हम तभी करते हैं, पहले हमें आइडेंटिटी का पता होना चाहिए, जो मैंने आपको बता दिया कि नल मैट्रिक्स एक एडिटिव आइडेंटिटी है। अब एडिटिव inverse क्या हो गया कि दो ऐसी मैट्रिसेस को आप कंबाइन करो जिनका रिजल्ट आइडेंटिटी आना चाहिए। तो यहाँ Addition की बात हो रही है, तो ऐसे समझो कि दो मैट्रिसेस को आप प्लस करो, उनका जो आंसर है वो नल मैट्रिक्स आना चाहिए। ऐसी कौन सी दो मैट्रिसेस सोचो, तो भैया वो दोनों एक दूसरे की अपोजिट मैट्रिक्स हैं साइन के हिसाब से। कहने का मतलब अगर मैं कोई मैट्रिक्स लेता हूं टू थ्री फोर फाइव, इसमें मैं प्लस करूंगा कौन सी मैट्रिक्स, इसमें प्लस करूंगा कौन सी मैट्रिक्स, इसी के अपोजिट साइन की, यानी कौन सी, minus two, minus three, minus four and five, minus five. अब करो इन दोनों को प्लस, सामने दिख रहा है इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या रिजल्ट आएगा, आएगा ना नल मैट्रिक्स। समझना यह है कि if you add two matrices and your result is zero, it means A and B are additive inverse of each other. अब zero क्या है, नल मैट्रिक्स है। ओके, तो यहां पर आपने ऐसे समझना है कि if A is any matrix, if A is any matrix then its additive inverse, then its additive inverse is minus A, that's all. बस ये समझ, क्योंकि आगे मल्टीप्लिकेटिव inverse भी आएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको सिर्फ आइडेंटिटी का कंसर्न होना चाहिए कि इस मैट्रिक्स को और इस मैट्रिक्स को ऐड करके अगर मेरा एडिटिव आइडेंटिटी आ रहा है तो वो दोनों एक दूसरे की inverse होंगी, ये इसका डेफिनेशन होता है, ठीक है बेटा। तो ये चार चीजें थी छोटी छोटी, commutative law, associative law, additive identity and additive inverse. ये मैंने किस पे बात की, under the operation addition. Subtraction आपके लिए रख रहे हैं, सोचना, एग्जाम्पल्स लेना, देखना ये लॉज होल्ड करते हैं या नहीं। ओके डियर, नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा, नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा multiplication of two matrices. That is very very important. Multiplication of two matrices is the main topic of this whole chapter. How we can multiply two matrices, multiplication of two matrices. एक मैं आपको एडवाइस करना चाहता हूं, multiplication ऑफ टू मैट्रिसेस का एक थ्योरी सा लिखा हुआ है आपकी NCERT में। टॉपिक है multiplication ऑफ टू मैट्रिसेस, नीचे थोड़ा थ्योरी लिखा हुआ है, कुछ एग्जाम्पल से समझाया हुआ है कि हम कैसे multiplication कर रहे हैं। वो थ्योरी भी एक बार आप पढ़ लीजिएगा, बस उस थ्योरी का कंक्लूजन ही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है। उस थ्योरी में ऐसा कि दो फ्रेंड हैं, कुछ पेन खरीद रहे हैं, कुछ नोटबुक खरीद रहे हैं, फिर उनकी अपनी एक कॉस्ट है, फिर टोटल एक्सपेंडिचर निकाला हुआ है और नथिंग एल्स। तो वही चीज़ को मैं यहाँ पे कंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है। तो how we can multiply two matrices, ध्यान दे। सबसे पहले तो एक कंडीशन को याद रखना, आप वैसे ही दो मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते।
किसी भी order की ऐसे ही मल्टीप्लाई कर दो, नो, इसके लिए कंडीशन होती है एक। जैसे मैंने Addition और सब्ट्रैक्शन की क्या कंडीशन बताई, आप दो मैट्रिसेस को आप तभी ऐड कर सकते हो, उसकी क्या कंडीशन है, उन दोनों का order सेम होना चाहिए। इसी तरह से आप दो मैट्रिसेस को जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उस पर एक बड़ी खतरनाक कंडीशन है जो हमेशा बच्चा भूल जाता है, बहुत से बच्चे भूल जाते हैं। तो उस कंडीशन को आपको याद रखना है। क्या कंडीशन है, देखो, number one, number of columns of first matrix, number of columns of first matrix is equal to number of rows of second matrix. बस ये कंडीशन। मैंने देखा है multiplication बच्चे सीख लेते हैं, लेकिन जब आप मल्टीप्लाई करने लगते हो, कुछ ऐसी मैट्रिसेस होती हैं जो एक कंडीशन फॉलो ही नहीं कर रही होती, फिर भी आप मल्टीप्लाई करने लग, लग जाते हो। अरे मल्टीप्लाई आप पहले तभी स्टार्ट करो, उसको देख लो क्या ये कंडीशन फॉलो हो रही है। अब यहां मैं इसको एग्जाम्पल से समझाता हूं, ध्यान से सुनो। Number of columns of first matrix, मानो आपकी फर्स्ट मैट्रिक्स है ए, इसका कुछ order रख लेते हैं, let its order is three by two. मैं इसको मल्टीप्लाई करना चाहता हूं बी मैट्रिक्स के साथ, ये डॉट मैंने तो मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मैं इसको बी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना चाहता हूं और बी मैट्रिक्स का order मैंने रखा है three by four. Can I multiply? बस ये सोचो आप, कैन आई मल्टीप्लाई? तो सबसे पहले आपको क्या देखना है, या जो फर्स्ट नंबर पर मैट्रिक्स रखी है इसकी कॉलम्स कितनी है, सर इसकी टू कॉलम्स है। और जो सेकंड नंबर पर मैट्रिक्स रखी है इसकी रोज कितनी है, सर थ्री रोज है। भाई ये दोनों नंबर सेम होने चाहिए। देखो ना, number of columns of first matrix equal to number of rows of second matrix, they should be same. तो ये सेम नहीं है, इसलिए इनका जो multiplication है वो पॉसिबल नहीं है, not possible. बस इस चीज का ध्यान रखना। इसमें बड़े अच्छे अच्छे एमसीक्यूज भी बन जाते हैं और मिसलेनियस एक्सरसाइज में बड़े प्यारे क्वेश्चन भी हैं इसी multiplication के इस कंडीशन के ऊपर। ओके डियर, अब देखो यहां पर if I take a matrix A and its order is two by three and I am going to multiply it with B matrix and its order is three by four, can I multiply? Can I multiply? Check it. Yes, I can multiply. Why? The number of columns of first matrix is equal to number of rows of second matrix. यार order में ये तो पता है ना, जो पहले लिखा होता है वो रोज होती हैं, दूसरे नंबर पर कॉलम्स होती हैं। जैसे किसी मैट्रिक्स का अगर order m cross n है तो m क्या होता है नंबर ऑफ रोज, n क्या होता है नंबर ऑफ कॉलम्स। तो थ्री क्या है number of columns of first matrix और थ्री क्या है ये number of rows of second matrix. तो यहां पर भाई ये दोनों नंबर सेम है। इन शॉर्ट ये जो अंदर दो नंबर दिख रहे हैं ना ये सेम होने चाहिए हमेशा, तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, नहीं तो multiplication पॉसिबल नहीं होती। तो यहां पर आपके पास जो न्यू मैट्रिक्स आएगी, जो न्यू मैट्रिक्स आएगी मानो उसका नाम हम सी रख लेते हैं, तो इसमें भी एक बड़ी प्यारा नोट बन जाएगा कि जो न्यू मैट्रिक्स आपकी आती है उसका order आप पहले से बता सकते हो बिना मल्टीप्लाई किए, पहले से आप बता सकते हो। वो क्या होता है, ये जो लास्ट इसका फर्स्ट नंबर है ना, यानी इसकी फर्स्ट वाले की रोज और लास्ट वाले की कॉलम्स, यही इसका order बन जाता है न्यू मैट्रिक्स का, यानी टू बाई फोर इसका order बन जाएगा।
अब देखो इसको जनरलाइज करता हूं। मानो आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए, इसका order है एम क्रॉस एन और इसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं बी मैट्रिक्स के साथ, तो यहां पर एन लिखना बहुत जरूरी है अगर multiplication पॉसिबल करनी है। तो एन बाई पी कर दिया मैंने। तो फर्स्ट मैट्रिक्स की कितनी कॉलम्स हैं, एन कॉलम्स हैं। सेकंड मैट्रिक्स की रोज कितनी, एन रोज हैं, सेम है, multiplication पॉसिबल है, हो जाएगी multiplication. ये दोनों बस सेम होने चाहिए, हो गया सेम। चलो मल्टीप्लाई कर दो। जब मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको क्या मिलेगा, आपको एक मैट्रिक्स ही मिलेगी। मानो उसका नाम सी रख दिया मैंने, सी मल्टी सी मैट्रिक्स मेरे को मिल गई। अब इस मैट्रिक्स का order आप पहले ही बता सकते हो, चाहे आपने मल्टीप्लाई नहीं भी किया। वो क्या होता है, फर्स्ट मैट्रिक्स की जितनी रोज होती हैं, यानी एम है यहां पर, और सेकंड की जितनी कॉलम्स होती हैं, ठीक है, ये एक्सट्रीम वाले, एक्सट्रीम वाले जो दो नंबर आपको दिख रहे हैं, ये न्यू मैट्रिक्स का order बन जाता है। तो इसको क्या बोलेंगे आप, M cross P, that's all, ठीक है। और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, फिर मल्टीप्लाई करेंगे उसके बाद। मानो यहाँ पर मैंने थ्री लिख दिया, यहाँ पे फोर लिख दिया, फिर मैं यहाँ बी लिख रहा हूँ, यहाँ मैंने फोर लिख दिया, यहाँ पे टू लिख दिया। Multiplication क्या पॉसिबल है? यस सर, फर्स्ट की जितनी कॉलम्स हैं सेकंड की उतनी रोज हैं, यस multiplication पॉसिबल है। तो न्यू मैट्रिक्स का order क्या होगा, न्यू मैट्रिक्स का order क्या होगा सर, थ्री बाई टू। तो इसकी जितनी रोज हैं, इसकी जितनी कॉलम्स हैं, वो न्यू मैट्रिक्स का order बन जाते हैं, यानी थ्री बाई टू की मैट्रिक्स हमें मिलने वाली है। इसको मैं काफ़ी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, रीजन यार इस order पे काफ़ी एमसीक्यूज आपको मिलेंगे, एंट्रेंस पर्पस से भी एमसीक्यूज इस पे आ जाते हैं, ठीक है ना, और आपके NCERT की मिसलेनियस में भी एमसीक्यूज इसके हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ जाओ। अब हम एग्जाम्पल लेके दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अभी तक हमने ये समझा कि हम किन मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब हम एग्जाम्पल लेंगे और मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे। देखो छोटी छोटी मैट्रिसेस लेते हैं दो। पहले ए मैट्रिक्स, मैं डायरेक्ट एग्जाम्पल ले रहा हूं, फिर इसको जनरलाइज करूंगा। ए मैट्रिक्स तो इसमें टू बाई टू की रखते हैं या, ठीक है, टू बाई टू की। दूसरी भी टू बाई टू की लेता हूं ताकि आराम से आपको समझ आ जाए। फाइव सेवन टू चलो थ्री कर देते हैं, it is nine, that's all. Now I am going to multiply these two matrices, very simple बच्चे। इसमें multiplication में क्या करना है, ये साइन याद रखना, ये देखो ये ये जो बना है इस चीज को याद रखना। सर ये क्या है भाई, ये रो है और ये कॉलम है, ये साइन याद रखना, ऐसे रो कॉलम। तो जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बेसिकली जो रो वन है वो कॉलम वन से मल्टीप्लाई होगी तो एक नया एलिमेंट बनता है। इसको मैं यहाँ साइड में ऐसे लिखता भी जाऊंगा न्यू मैट्रिक्स के लिए। आपको क्या करना है, रो वन को कॉलम वन से मल्टीप्लाई करना है, यानी जो पहले मैट्रिक्स लिखी हुई है उसकी रो वन को पकड़ो और कॉलम वन से मल्टीप्लाई कर दो। सर मल्टीप्लाई कैसे करना है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करना है और बीच में एडिशन का साइन चलता है। देखो अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ आर वन और सी वन, और इसको मैं हाईलाइट भी कर लेता हूँ। देखो इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा इसके साथ। हाउ? फर्स्ट विद फर्स्ट, ये गाना गाओ, song, sing a song, first with first, second with second, third with third, fourth with fourth, ऐसे चलता है। अब यहां पर तो सेकंड तक ही जाना है क्योंकि यहां पर दो दो एलिमेंट्स ही हैं रो कॉलम में, तो first with first, second with second. बच्चे जो गलती करते हैं वो उसमें क्या है कि फर्स्ट विद फर्स्ट और फर्स्ट को ही सेकंड के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, सबसे बड़ी मिस्टेक यही है। इसलिए मैं तो हमेशा कहता हूं यार गाना गाओ, उसमें कोई बुराई नहीं है। क्या जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो ऐसे बोलो first with first, second with second, कोई गलती नहीं लगेगी। तो देखो कैसे, टू इंटू फाइव, थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूं अभी फिलहाल, बाद में इसको शॉर्टकट में ले जाएंगे। टू इंटू फाइव यानी फर्स्ट विद फर्स्ट मल्टीप्लाई हो गया, बीच में प्लस चलता है, फॉर्मूले का आप समझ लो कि आपको बीच में प्लस डालना है, ठीक है। सेकंड विद सेकंड, ओके हो गया। तो गलती कहां लगेगी, फर्स्ट विद फर्स्ट और फर्स्ट कोई सेकंड के साथ कर दोगे जल्दबाजी में, तो वो नहीं करना है। First with first, second with second, तो एक नया एलिमेंट बन चुका है न्यू मैट्रिक्स का। तो यहां मैंने लिखा आर वन सी वन, ये मैंने कर दिया। तो जो आपकी रो वन है ना, ये जो रो वन, इसको तब तक नहीं छोड़ना जब तक सभी कॉलम के साथ मल्टीप्लाई ना कर दो। रो वन को पकड़ा है तो रो वन में ही चलना है। तो अभी न्यू एलिमेंट में बनाने वाला हूं और यहां मैं बगल में लिख रहा हूं कि आर वन को अब मैं सी टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, सेम पैटर्न से मल्टीप्लाई करते जाना है, सेम पैटर्न से। तो भैया ये रो वन को हमने पकड़ा हुआ है, इसको अब मैं कॉलम टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, वही गाना गाना है, first with first, second with second. तो टू इंटू सेवन प्लस बीच में रहेगा three into nine, that's all. R one ने दोनों कॉलम्स के साथ multiplication ले ली है, आर वन ने दोनों कॉलम के साथ multiplication ले ली है, रो वन का काम खत्म हो गया है। अब रो वन की कोई जरूरत नहीं है, हमारी कॉलम्स यहां पे खत्म हो गई हैं। अब आपने आ जाना है रो टू में, तो आपने अब इस रो टू को पकड़ लेना है, पकड़ो रो टू को, दिस रो टू, सेम गाना गाना है, first with first, second with second. तो भैया ये आपकी रो टू और ये आपकी कॉलम वन, अब ये होने वाला है, this is row two and this is column one, same pattern से मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट विद फर्स्ट, देखो मल्टीप्लाई डायरेक्ट भी मैं लिख सकता हूं, अभी आगे लिखेंगे, अभी ये समझाने के लिए बता रहा हूं। First with first, second with second, six into three, six in first with first, first को सेकंड के साथ मत कर देना, first with first, second with second. Next, अब इसी, इसी रो को आपने लास्ट जो सेकंड कॉलम है इसके साथ करना है। कैसे आएगा सर जी, रो टू को कॉलम टू से मल्टीप्लाई करना है, दैट्स ऑल। अब कैसे आएगा, first with first, second with second, that's all. ये हो गया मल्टीप्लाई। तो बस इन नंबर को प्लस माइनस कर लेना है। तो मेन तो multiplication आपको ऐसे ही करना है, टू बाई टू की है, थ्री बाई थ्री की है, किसी भी order की आ जाए। पहले तो देखो कंडीशन, क्या multiplication पॉसिबल है, इफ यस तो ऐसे करना है, ये साइन याद रखना, रो विद कॉलम multiplication चलता है। आई होप इसके आगे आप इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं, काफी सिंपल है। फाइव टू ज़ा टेन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो यहाँ पे नाइनटीन आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, प्लस कर लो सर, ये आ गया इलेवन और ये आ गया फोर, फोर्टी वन। सर यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी, यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी और यहाँ पर आ गया एटीन, सर माइनस टू। सर यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी एट, ठीक है, ये माइनस ट्वेंटी एट बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका फिफ्टी फोर। तो भाई ट्वेंटी एट में से फिफ्टी फोर माइनस कर दो सर, ट्वेंटी सिक्स आ गया प्लस का, दैट्स ऑल। तो न्यू मैट्रिक्स का order two by two, two by two आया था क्योंकि इसका order था टू बाई टू, इसका order था टू बाई टू, तो इसका फर्स्ट इसका लास्ट देखो इसका order बन गया, वो तो बनना ही है। अब हम थ्री बाई थ्री की एग्जाम्पल लेते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखो I am taking a matrix A, चलो अब डायरेक्ट लिख लेते हैं, ए बी मैं फाइंड कर रहा हूँ, थ्री बाई थ्री का लेता हूँ, नंबर अब नेगेटिव लेते हैं ज़्यादा, minus one zero minus two three four minus five two minus one five, ठीक है। इसको मैं बी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा, let it be three and minus two four minus one minus seven two minus three four and minus six, that's all. How we can multiply, यहाँ मैं लिख देता हूँ इन जनरल होगा क्या, रो वन कॉलम वन के साथ मल्टीप्लाई होगी, ठीक है, ये रो वन किसके साथ मल्टीप्लाई होगी, कॉलम वन के साथ मल्टीप्लाई होगी, ओके। फिर इसी रो वन ने किससे मल्टीप्लाई करना है, कॉलम टू के, इसी रो ने किसके साथ मल्टीप्लाई multiplication लेनी है, कॉलम थ्री के साथ। तो रो वन को तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक सभी कॉलम के साथ आप मल्टीप्लाई नहीं कर देंगे, क्योंकि आपने रो वन को पकड़ा है तो फिर रो वन में ही चलना है न्यू मैट्रिक्स के अंदर। देखो ऐसे चलेगा, ये रो वन आ गई and this is column one. कैसे करना है multiply, first with first, second with second, third with third, ये याद रखो। अब मैं multiplication थोड़ी सी डायरेक्ट कर रहा हूं, माइनस वन इंटू थ्री ये आएगा मेरा माइनस थ्री, फिर zero into minus this is zero, sir minus two into minus three it is plus six. तो एक एलिमेंट बन गया, यानी आर वन और सी वन हो गया। अब इस आर वन को सी टू के साथ मल्टीप्लाई करो, इसके साथ, first with first, second with second, third with third. चलिए यहां पर आ जाएगा आपका टू, ठीक है, टू, फर्स्ट विद फर्स्ट हो गया, जीरो के साथ जीरो आ जाएगा, second third with third sir ji minus eight, okay. अब आर वन लास्ट कॉलम के साथ multiplication होने वाली है, कैसे आएगा sir, minus four sir zero sir six two sir twelve, sign का ध्यान रखना। तो रो वन ने सभी कॉलम के साथ multiplication कर लिया, ठीक है, रो वन ने सभी कॉलम के साथ multiplication कर लिया। अब रो टू का नंबर आ गया, ये आपकी रो टू आ गई। सेम पैटर्न से तीनों कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर दो। यानी अभी आप करने वाले हैं सर जी रो टू को कॉलम वन से करना है, रो टू को कॉलम टू से करना है, रो टू को कॉलम थ्री से करना है। करो multiply sir, three into three Sir nine, sir minus four plus fifteen. I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। अब this with second column, three to ज़ा six, first with first, second with second, twenty eight, third with third, sir ji minus twenty. अब इसने लास्ट कॉलम के साथ multiplication लेनी है, सर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। ओके, अब आपका लास्ट रो आर थ्री ने तीनों कॉलम को मल्टीप्लाई करना है। हाउ सर टू थ्री ज़ा सिक्स, सर वन फिफ्टीन, समझ आ रहा है ना? First with first, second with second, third with third, बस ये ध्यान रखना। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे, सेम रो कॉलम टू कैसे चलेगा सर? माइनस फोर प्लस सेवन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब लास्ट विद लास्ट, टू फोर ज़ा eight, minus two and minus thirty, that's all. आगे इनको सिंप्लीफाई कर लेना। एक तो ये साइन याद रखना, row column and corresponding element, first with first, second with second and third with third. Okay dear, अब एक क्वेश्चन में बच्चों को प्रॉब्लम आती है वो करता हूँ। देखो फाइव सिक्स सेवन ये रो मैट्रिक्स है, एट टू नाइन ऐसे ले लेता हूँ, ये कॉलम मैट्रिक्स आ गई। तो इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं समटाइम, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी, इसको देखो ध्यान से। रो विद कॉलम, तो इसमें एक ही रो है और एक ही कॉलम है, यानी इसमें एक एलिमेंट बनेगा। आप इसको आप ऐसे दूसरी तरह से समझो कि जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो न्यू मैट्रिक्स का order क्या होगा ये पहले ही जान लिया करो। जैसे आपके पास ए मैट्रिक्स है, इसका order क्या है, रो वन है इसमें और कॉलम कितनी है थ्री, और जो आपकी दूसरी मैट्रिक्स है बी, इसकी रो है थ्री और कॉलम, multiplication तो पॉसिबल है ही है, लेकिन जो न्यू मैट्रिक्स उसका order कितना होगा वन बाई वन। तो कई बार बच्चे थ्री बाई थ्री order लिख देते हैं, तो गलती नहीं करनी है, मैं बोल रहा हूँ इस कंडीशन पे बड़ी सारी मिस्टेक्स होती हैं बच्चों से, तो भाई ये कंडीशन का ध्यान रखना। यहाँ पर वन बाई वन की मैट्रिक्स बनने वाली है। फाइव एट ज़ा फोर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री। बस इनको आप प्लस कर लो तो एक सिंगल एलिमेंट बनेगा, ये वन बाई वन की मैट्रिक्स होगी। अब इसी में गलती क्या लगती है, गलती ये होती है, देखो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो हमने मैट्रिक्स कॉलम मैट्रिक्स दूसरे नंबर पर रखी थी, अब इसको मैं पहले नंबर पर रख रहा हूँ, ठीक है। कैसे, कोई भी मैट्रिक्स ले लेते हैं, मानो minus two three minus four ले लेता हूँ, और दूसरे नंबर पर मैं रो मैट्रिक्स लिखता हूँ, let it be five two and minus three. अब करो मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करने से पहले याद रखना यार order क्या होगा। अब बताओ फर्स्ट मैट्रिक्स का order क्या है, three rows one column, first matrix का order है three by one. Second matrix का order क्या है, one by three, one by three. Multiplication possible है, यस सर, ये दोनों सेम है, पॉसिबल है। तो न्यू मैट्रिक्स का order कितना होगा, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स बनेगी, थ्री बाई थ्री की, इसमें थ्री बाई थ्री की बनेगी, ठीक है। तो इसमें क्या है कि रो वन में एक ही एलिमेंट है, कॉलम वन में एक ही एलिमेंट है, तो रो वन कॉलम वन से मल्टीप्लाई होके तो हमें बस माइनस टू और फाइव को करना है, तो माइनस टेन आ जाएगा। अब इसने सेकंड के साथ करना है तो प्लस नहीं करना इसको, ये एक नया एलिमेंट बनने वाला है, यानी कुछ इस तरह से कर रहे हैं आप। रो वन को आपने कॉलम वन से कर दिया हुआ है तो ये आ गया। अब रो वन ने कॉलम टू से करना है तो कॉलम टू में सिर्फ टू बैठा हुआ है, तो यहां पर आएगा आपका माइनस फोर।
अब इसी रो ने कॉलम थ्री से करना है, यानी रो वन ने कॉलम थ्री से करना है, तो रो वन विद कॉलम थ्री, तो इट इज सिक्स। तो कई बच्चे क्या करते हैं, बस इनको ऐसे प्लस में लिख देते हैं, बस वहीं गड़बड़ हो जाता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स चल रही हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉलम में आपने चले जाना है, रो सेम ही चल रही है। अब ये थ्री को पकड़ो और सेम पैटर्न से तीनों को कर दो, ठीक है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब इसको पकड़ो, तीनों कॉलम के साथ कर दो। Sir it is minus twenty, it is minus eight and it is twelve, that's all. तो ये आ गए ना थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स। तो ये जो रो एंड कॉलम मैट्रिक्स हैं, ये दोनों तरफ से multiplication एकदम परफेक्ट कर लेना, इसमें कोई गलती नहीं लगनी चाहिए। बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं आपकी एक्सरसाइज जो 3.2 हमने कंप्लीट करनी है, उसमें बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, सारी एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करेंगे। तो अभी हम देख लेते हैं यार ऑपरेशंस, इसमें कुछ प्रॉपर्टीज है वो देख लेते हैं। सबसे पहले कम्यूटेटिव, क्या multiplication कम्यूटेटिव है? No. A B is not equal to B A in general, ये दोनों बराबर नहीं होते हैं। कोई एग्जाम्पल आ जाए तो बराबर हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ये दोनों बराबर नहीं होते हैं, ये ध्यान रखें। Number three, number two, associative, associative law. क्या ये एसोसिएटिव लॉ होल्ड करते हैं? बिल्कुल, एसोसिएटिव लॉ ये होल्ड करते हैं। यानी ए बी सी है, पहले दो को मल्टीप्लाई करो, जो रिजल्ट आएगा उसको सी के साथ मल्टीप्लाई करो, और अगर आप पहले ए को रहने दो साइड में, पहले बी सी को मल्टीप्लाई करो, फिर जो रिजल्ट आएगा वो ए के साथ multiplication करो, इनका रिजल्ट सेम आता है। कम्यूटेटिव लॉ होल्ड नहीं करता, लेकिन एसोसिएटिव लॉ होल्ड करता है, प्रोवाइडेड कि multiplication पॉसिबल होनी चाहिए, यानी जो कंडीशन है multiplication की वो तो फॉलो होनी चाहिए। नंबर थ्री, इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की बात करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या होता है कि जैसे बाहर एक्स लिखा है और अंदर वाई प्लस जेड है, तो आप कैसे करते हो सर जी, एक्स वाई और एक्स जेड, इसी को डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहते हैं। एक्स को आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, multiplication में डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड करता है, यानी multiplication over addition is distribute हो जाती है। यानी ए है अंदर है ब्रैकेट में बी प्लस सी, आप कैसे करेंगे A B plus A C, ये ओके है, ये होल्ड करता है, ठीक है, ये होल्ड करता है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड करता है। अब यहां पर एक और नोट मैं आपको बताऊं, देखो प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा है कि जब आप दो नंबर को मल्टीप्लाई कर रहे हो, अगर रिजल्ट आ रहा है zero, you are multiplying two numbers and their result is zero, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कम से कम इसमें से एक तो जीरो है ही, जहां फिर एक्स जीरो होगा, जहां वाई जीरो होगा, कम से कम एक तो जीरो है। लेकिन मैट्रिसेस में ऐसा जरूरी नहीं है कि किसी एक का जीरो होना जरूरी है, चाहे रिजल्ट उनका नल मैट्रिक्स आता हो। यानी यहां पर अगर मैं बात करूं, यहां पर अगर मैं बात करूं, वेट अ मिनट, यहां पर अगर मैं बात करूं कि if I have two matrices and their result is zero, I am multiplying two matrices and their result is zero, it is not necessarily कि ए या बी में से किसी एक का जीरो होना जरूरी है, ठीक है। इट इज नॉट नेसेसरली कि ए जीरो होगा, इट इज नॉट नेसेसरली, जहां फिर बी जीरो होगा, ये जरूरी नहीं है, इट इज नॉट नेसेसरली। तो इस पे क्वेश्चन मार्क डालते हुए एक एग्जाम्पल लेते हैं कि सर कैसे। देखो मैंने यहां पर कोई मैट्रिक्स ली, लाइक थ्री जीरो लेते हैं इसको, zero थ्री zero zero, ठीक है। फिर एक दूसरी मैट्रिक्स ले लेते हैं बी, लाइक मैंने यहाँ रख ली ज़ीरो, यहाँ पे रख लेते हैं ज़ीरो, नहीं यहाँ कोई नंबर रख लेता हूँ फाइव ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पे सारे ज़ीरो कर देते हैं। क्या ए नल मैट्रिक्स है? नो, देखो इसमें थ्री एक नॉन ज़ीरो नंबर आ रहा है। क्या बी नल मैट्रिक्स है? नो, इसमें भी फाइव आ रहा है, ये भी नॉन ज़ीरो मैट्रिक्स है, नल मैट्रिक्स नहीं है। अब मैं इनको मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ, अब मैं इनको मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ। मैंने लिखा ज़ीरो थ्री ज़ीरो ज़ीरो और मैंने लिखा बी। multiplication तो पॉसिबल है, दोनों टू बाई टू की मैट्रिक्स लिए। Now I am going to multiply. Row को मैंने किया कॉलम के साथ मल्टीप्लाई, सर ये जीरो आ गया, सर ये जीरो आ गया। फिर रो को मैंने किया नेक्स्ट कॉलम के साथ, सर जीरो आ गया, जीरो आ गया। फिर मैंने इसको किया इसके साथ, सर ये जीरो आ गया, सर ये जीरो आ गया। फिर मैंने इसको किया इसके साथ, सर ये जीरो आ गया, जीरो आ गया। क्या रिजल्ट आया बताओ ना? आगे सारे एलिमेंट जीरो, बिल्कुल। क्या कंक्लूजन है कि यार दो मैट्रिसेस को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो और आपका रिजल्ट आ रहा है नल मैट्रिक्स, तो ये जरूरी नहीं है कि उसमें से कोई एक जीरो हो या दोनों जीरो, वो दोनों नॉन जीरो भी हो सकती हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना। ओके डियर, तो आज के लेक्चर में हम multiplication ही रखेंगे, प्लस जो ऑपरेशंस पीछे की अपने addition सब्ट्रैक्शन। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक्सरसाइज 3.2 के सभी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो बच्चा आज हम एक्सरसाइज 3.2 को कंप्लीट करने वाले हैं। कंप्लीट इन द सेंस कि इसमें मैं वो क्वेश्चंस उठाऊंगा जिनमें बच्चों को प्रॉब्लम आती है। अब जैसे क्वेश्चन नंबर वन आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, अगर मैं बोलूं यार ए प्लस बी यहाँ पे करके दिखाओ, क्या आप कर सकते हो ए प्लस बी? मुझे पूरा विश्वास है कि आप ए प्लस बी कर सकते हैं। क्यों? कुछ नहीं करना यार, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करना होता है, टू प्लस वन थ्री होएगा, वो लिख देना। तो ऐसे क्वेश्चंस मैं नहीं करवाऊंगा, नहीं तो ये लेक्चर बहुत लेंथी हो जाएगा, आप भी बोरियत फील करोगे। तो इट इज़ माई एडवाइस कि इस टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस पर्पस के लिए आप खुद से कर लेना। मैं वो क्वेश्चन आपको करवाता हूं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जिसमें बच्चे प्रॉब्लम फेस करते हैं। ओके डियर, अब मैं आपको आपकी NCERT में ले जाता हूं डायरेक्ट और वहां मैं आपको बताता हूं, वहां मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको खुद से प्रैक्टिस कर लेने हैं। लास्ट लेक्चर देखो हमारा किस चीज़ का था, ऑपरेशंस ऑन मैट्रिसेस, जिसमें हमने addition, subtraction, multiplication, scalar multiplication ये सब सीख लिया, कुछ छोटी मोटी हमने प्रॉपर्टीज भी उसकी पढ़ ली। तो अगर वो लेक्चर आपको अच्छे से क्लियर है तो जो क्वेश्चन मैं अभी मैं बता रहा हूँ कि आप खुद से कर सकते हो तो उनको आप कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है, सिर्फ प्लस माइनस वाला ही है। अब देखिए यहाँ पर this is your NCERT right, exercise 3.2। अब इसमें question number one, you can see, you can see five part. अब देखो A plus B, A minus B, three A minus C, पहले थ्री को ए से इंटू करना है, जो मैट्रिक्स आएगी उसमें से सी को माइनस कर देना है। यहाँ multiplication है A B and B A, तो ये ऑलरेडी हमने ये प्रैक्टिस कर लिया है जब हमने ऑपरेशंस ऑन मैट्रिसेस सीखा था। तो अब इसमें बच्चों को प्रॉब्लम किन क्वेश्चंस में आती है मैं उस पर चलता हूं। देखो क्वेश्चन नंबर टू भी काफी सिंपल है, मैं क्वेश्चन नंबर टू थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूं। जैसे ये फोर्थ पार्ट और सेकंड पार्ट है, अब इसमें क्या है कि जैसे ये वाला पार्ट जब आप इसमें ऐड करोगे तो आप ऐसे लिखोगे sir A square plus B square plus two A B, ऐसे लिखोगे ना। फिर देखो ये वाला जो पूरा एक्सप्रेशन है एक आइडेंटिटी बन रहा है, what is that, A plus B का होल स्क्वायर। तो भाई आपने इसको लिख लेना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। हो सकता है आंसर में ऐसा लिखा हो तो कंफ्यूज नहीं होना है, जहां पे जो आइडेंटिटी बन रही है वो बना लेनी है। इसी तरह से इसके बाकी वाली टर्म्स को जब आप ऐड करोगे वो भी आइडेंटिटीज ही बनाएंगी इसी तरह की, ठीक है बेटा। तो ये पार्ट आपने कर लेना है। उसके बाद फोर्थ पार्ट की अगर मैं बात करूं तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं ये, ठीक है। तो अब मैं ऐसे बोलूं यार कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर का सम बताओ, तो आपने पढ़ा यार 10th Class में cos square x plus sine square x किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल। तो जब आप इनको ऐड कर रहे होंगे तो जैसे इनका सम वन होता है तो वहां पे उसको वन लिख लेना है। अब साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर इसका सम भी वन होता है, कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर इसका सम भी वन होता है, कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर इसका सम, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये प्लस माइनस वाले क्वेश्चन बहुत ईजी है, ठीक है ना, इसको हम लेंथी नहीं करेंगे लेक्चर को। ये multiplication वाले क्वेश्चन है, सारे प्रैक्टिस करना, कोई भी क्वेश्चन मत छोड़ना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और multiplication में कोई दिक्कत नहीं है, क्यों, प्रीवियस लेक्चर जो आपका था वो multiplication भी था मेनली, तो हमने खूब प्रैक्टिस कर रखा है इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन है। स्पेशली ये सेकंड पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी मैंने डिटेल में प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है, राइट। तो ये सभी क्वेश्चन बच्चे प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, छोड़ना कोई नहीं, हर क्वेश्चन नोटबुक पे करना है। क्वेश्चन फोर्थ प्लस माइनस वाला, इसको भी नहीं छोड़ेंगे हम, आराम से कर लेंगे। जिस तरह से बता रखा है, जैसे पहले बी माइनस सी करना तो पहले बी माइनस सी करना, फिर जो मैट्रिक्स आएगी उसमें ए ऐड करना, इस तरह से ही चलना है। Fifth is also plus minus. Now the six question very simple, बाहर कॉस और साइन जो लगा है इनको मैट्रिक्स के अंदर आप पहले मल्टीप्लाई कर लो, बहुत सिंपल है। जैसे आप कॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यहाँ मिल जाएगा फर्स्ट में cos square theta, then cos into sine, ठीक है, cos theta sine theta, then ये कॉस इन दोनों से भी इंटू होगा sir, minus sine theta cos theta, then cos square theta. First matrix ये आएगी, इसमें आप प्लस करेंगे, दूसरा वाला साइन को अंदर इंटू कर दो sir, sine square theta minus sine theta cos theta, it is sine theta cos theta and sine square theta. Okay dear, दोनों मैट्रिसेस में जो बाहर कॉस साइन था दोनों मल्टीप्लाई हो गए। अब इन दोनों को ऐड कर दो जैसे बता रहा है, जब आप ऐड करोगे फिर देखो आइडेंटिटीज बनेगी, आइडेंटिटीज बनेगी उसकी जगह लिख देना जो उसका फॉर्मूला रहता है। तो जैसे कॉस स्क्वायर जाएगा साइन स्क्वायर में एडिशन, तो यहां पर क्या आ जाएगा वन। तो जब ये वाला नंबर जो है कॉस साइन ये इसमें प्लस होगा तो अपोजिट साइन है, है दोनों सेम है, देखो कॉस साइन कॉस साइन दोनों सेम है, कट जाएंगे तो आंसर zero आएगा। फिर इसमें ये वाला प्लस होगा ये भी कट जाएगा zero आएगा, इसमें ये वाला प्लस होगा ये वन बना देगा, दैट्स ऑल। तो ये identity matrix हमारा इसका आंसर आ गया। तो इन क्वेश्चंस को थोड़े आप मानोगे, ऐसे आप चुटकी बजा के कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
अब question number seventh, question number seventh and eighth, ये दोनों सेम ही हैं। इसमें मैं सेकंड पार्ट आपको ये डिटेल में करवाता हूँ, ठीक है। जैसे आप क्लास टेंथ में थे ना, elimination method, cross multiplication, substitution method, वो सब आप करते थे, बस उसी तरह से आपने इनको सॉल्व करना है। बस वहां पर ये जो, ये जो मैट्रिक्स लिख दिया ना, वहां पर नंबर होता था, 10th Class में कोई नंबर फाइव हो गया तो लीनियर इक्वेशन जैसे आपको इनको, इनको सॉल्व करना है। एक्स और वाई आपकी मैट्रिसेस हैं, अपने आप एक मैट्रिक्स आपके सामने होगी, ठीक है। ये आपका सेवंथ का मैं सेकंड पार्ट करता हूँ। एट्थ बहुत ईजी है, ये वाई का वैल्यू उठा के आपने बस यहाँ पे पुट करना है मैट्रिक्स, वो मैट्रिक्स फिर उधर ले जाना, साइन अपोजिट हो जाएंगे, then you can subtract, फिर टू को वहां ट्रांसफर कर देना। तो सेकंड देखो आप, सेकंड से ये तीनों पार्ट हमारे कवर हो जाएंगे। एक तो मैं ये करवा दूंगा आपको। Then ninth to twelfth चारों ही क्वेश्चन सेम है, equality of matrices पे है। Equality of matrices बहुत सिंपल है। देखो आपको क्या करना है, ये थ्री पॉइंट वन में भी था, वहां काफी सिंपल था कि ऑलरेडी लेफ्ट साइड में एक सिंगल मैट्रिक्स, राइट साइड में एक सिंगल मैट्रिक्स, उन दोनों को हमने कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स उनके इक्वेट कर लिए, तो जो भी वेरिएबल था वो वैल्यू हमने फाइंड कर ली। इसमें क्या कर दिया उसने, यार देखो लेफ्ट साइड देखो, यहाँ लेफ्ट साइड देखो, यहाँ लेफ्ट साइड देखो, ठीक है। इनकी लेफ्ट साइड में क्या है कि दो दो मैट्रिसेस आ रही हैं, बस आपको उनको सिंप्लीफाई करके सिंगल मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना होता है। और यहाँ पे राइट हैंड साइड में दो मैट्रिक्स आ गई, इनको प्लस करके सिंगल मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना होता है। मैं आपको ट्वेल्थ वाला यहाँ करके दिखाता हूँ, बाकी बिल्कुल ऐसे ही आपने करने हैं, ठीक है। देखो ट्वेल्थ में जो लेफ्ट हैंड साइड में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, थ्री को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो you can write three x, three y, three z and three w, ठीक है। And in the right hand side आपको इन दोनों को ऐड करना है सिंपली, तो यहां पर आपके पास आ जाएगा x plus four, six plus x plus y, फिर minus one plus z plus w and this two w plus three. Now these two matrices are equal, दोनों का order सेम है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आप इक्वेट कर सकते हो बिना किसी टेंशन के। तो जैसे आप थ्री एक्स को एक्स प्लस फोर के इक्वल रखोगे तो three x is equal to x plus four. Can you find x from here? Yes, x को उधर ले जाओ, सो यहाँ टू एक्स बचा, so what is x? X is two, ठीक है। उसके बाद थ्री वाई को इसके इक्वल रख लो, three y six plus x plus y. X का वैल्यू देखो अभी हमने निकाल दिया, यहाँ एक्स का वैल्यू टू डाल दो, इस वाई को वहां ट्रांसफर कर दो, <clears throat> यहाँ टू वाई आ जाएगा, एक्स का वैल्यू टू डाल दिया, <clears throat> sorry, तो six plus two sir it is eight, तो वाई फोर आ गया, वाई भी आ गया, एक्स भी आ गया, जेड और डब्ल्यू भी फाइंड करने, तो भाई साहब ये जेड डब्ल्यू वाली इक्वेशन ये दे देगी आपको, ठीक है।
तो थर्ड जो एलिमेंट है हमारे पास थ्री जेड जो पोजीशन पे है यहाँ पर है minus one plus Z plus W. इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, ये जेड ट्रांसफर कर दो इधर, sir three Z minus Z minus one plus W, sir ji two Z minus one plus W. तो यहाँ से ना जेड निकला ना डब्ल्यू निकला, कोई दिक्कत नहीं, इसको नंबर वन बना के यहाँ रखो। आप ऐसा करो, ये जो लास्ट एलिमेंट बच गया इनको इक्वेट करो, यहाँ से डब्ल्यू तो आ ही रहा है, तो three W is equal to two W plus three, three W two W, two W उधर गया माइनस होगा, यहाँ डब्ल्यू हो जाएगा डब्ल्यू इक्वल टू थ्री। तो भाई इस डब्ल्यू को यहाँ इस इक्वेशन में डाल दो, तो two Z minus one plus W is three, two Z it is what two, so what is Z one, that's all. तो भाई ये आपका एक्स टू आ गया, वाई आपका फोर आ गया, डब्ल्यू आपका थ्री आ गया, जेड आपका वन आ गया। काफ़ी सिंपल है यार, काफ़ी सिंपल है, इस पर ज़्यादा टाइम हम नहीं लगाएंगे इस video lecture में। आपने खुद से ये प्रैक्टिस करना है, फिर भी प्रॉब्लम आती है मेरे को बताना है, ठीक है, मैं पर्टिकुलर वो क्वेश्चन कर दूंगा अगर आपको इसमें कोई डाउट बैठता है। थर्टींथ में करवाऊंगा, फोर्टीन्थ में देख लो, फोर्टीन्थ में देख लो, इनको बस मल्टीप्लाई करना है, दोनों सेम ही matrix है। एक बार आप ऐसा मानो कि ए बी लिखा है, दूसरी बार बी ए लिखा है, हम जानते हैं multiplication कम्यूटेटिव नहीं होती है, इक्वल नहीं आएंगे, बस वही आपको बताना है, कुछ नहीं, multiplication का प्रैक्टिस है, कर लेना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन एंड सिक्सटीन दोनों सेम ही है, फिफ्टीन वाला काफ़ी ईजी है, ठीक है, मैं आपको सिक्सटीन वाला करवाऊंगा इस लेक्चर में, ठीक है, ये वाला निपटा दूंगा मैं। सेवनटीन भी मैं करके दिखाऊंगा, eighteenth is very important question of this exercise, ये एटीन्थ वाला भी मैं आपको करके बताऊंगा अभी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन भी मैं अभी आपको बताऊंगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी और ट्वेंटी वन भी बताऊंगा, ठीक है। ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी टू दोनों सिमिलर ही है, order पे है, तो इनको मैं आपको करवाता हूँ, ठीक है, that's all. तो देखें यार, जो क्वेश्चन हमने मेन करने वाले हैं ना, उनको हम निपटाते हैं अच्छे से। तो प्लीज़ ये प्लस माइनस वाले प्रैक्टिस कर लेना यार, ये काफ़ी इजी क्वेश्चंस हैं, कुछ नहीं, थोड़ी प्रैक्टिस करोगे तो उसके बाद आराम से सभी क्वेश्चंस आपको आ जाएंगे, राइट। चलिए भाई, जो कौन सा है, हाँ ये वाला, ठीक है। Question number seventh, which part, second part we have to do. अब देखो इसमें कैसे करना है, ये दोनों इक्वेशंस आपको दिख रही है ना, आपने इसमें एलिमिनेशन मेथड लगा लो, तो two x plus three y is equal to two three four zero, ठीक है। इस इक्वेशन को पूरी को आप मल्टीप्लाई कर दो इसके कोफिशिएंट से, दूसरी वाले के एक्स के कोफिशिएंट से, यानी मैं एक्स को एलिमिनेट करना चाहता हूँ। I hope इतना तो हमें आता ही है, ठीक है। और दूसरी इक्वेशन में किसके साथ मल्टीप्लाई करना है इसको, इस एक्स के कोफिशिएंट है टू के साथ, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करो, you will get like this six x nine y. अब ये वाला थ्री इस matrix के साथ पूरे के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा सभी नंबर के साथ, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, It is four, four three ज़ा ट्वेल्व एंड ज़ीरो, ठीक। उसके बाद फिर ये टू मल्टीप्लाई कर दो सेकंड में, सर सिक्स एक्स प्लस यहाँ पर आ जाएगा फोर वाई एंड देन ये टू मैट्रिक्स के सभी एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा four minus four minus two and ten, that's all. भाई इन इक्वेशंस को कर दो सब्ट्रैक्ट, ठीक है। What you have to do, subtract. X के क्वेश्चन सेम बना दिया ना, एलिमिनेट हो गया। नाइन वाई में से फोर वाई चला जाएगा, sir it is five Y. अब यहाँ पे क्या करो, इन दोनों मैट्रिसेस को माइनस करना है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स माइनस कर दो। सिक्स में से फोर टू, सर नाइन फोर, यहाँ पे थर्टीन हो गया, twelve minus two plus two हो जाएगा, सर ये फोर्टीन आ गया। उसके बाद जीरो यहाँ पर माइनस टेन बैठेगा। ओके डियर, बस वाई आ गया। इस फाइव को उठा के इधर ले जाओ, मैट्रिक्स की तरह वन बाई फाइव हो जाएगा, then you will get this value. काफ़ी सिंपल है यार, काफ़ी सिंपल है। देखो आपका वाई आ रहा है one by five and this matrix two thirteen fourteen minus ten. अब इस वन बाई फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, two by five, thirteen by five, fourteen by five. देखो माइनस टेन बाई फाइव ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ माइनस टू हो जाएगा, तो भाई वाई निकल गया। ऐसे एक्स निकालना है यार। अब एक्स में क्या करो, वाई को इक्वेट कर लो, वाई को इक्वेट कर लो, वाई एलिमिनेट हो जाएगा तो एक्स आ जाएगा। ऐसा कर लो या फिर ऐसा कर लो, ये जो वाई का वैल्यू है, ये जो वाई का वैल्यू है या इस फर्स्ट इक्वेशन में या फिर सेकंड इक्वेशन में पुट करो तो एक्स निकल जाएगा। आपकी इच्छा जैसे भी करो, ठीक है। बट मैं आपको एडवाइस करूंगा यार वाई को एलिमिनेट करो, आसानी से निकलेगा। यहाँ पे फ्रैक्शंस वगैरह बन गई हैं तो प्लस माइनस में कई बार गलती लग जाती है, तो एलिमिनेशन से करो, वो बेटर ऑप्शन मैं वैसे ही करवा रहा हूँ, ठीक है। Two x plus three y, it is two x plus three y, ठीक है। यहाँ आपकी मैट्रिक्स है, यहाँ है आपका थ्री एक्स प्लस यहाँ पर है टू वाई और यहाँ पे है मैट्रिक्स, तो two three three two, two three three two यही है। टू थ्री फोर ज़ीरो ये वाली मैट्रिक्स है टू थ्री फोर ज़ीरो और दूसरी आपकी मैट्रिक्स है two minus two minus one five, two minus two minus one five. पहले मैंने किसको एलिमिनेट किया था, एक्स को। अब मैं वाई को एलिमिनेट करूंगा तो ये वाली जो फर्स्ट इक्वेशन है इसको मैं टू से इंटू करूंगा, यहाँ सिक्स वाई हो जाएगा। इस पूरी इक्वेशन को मैं किससे इंटू करूंगा, थ्री से इंटू करूंगा, यहाँ सिक्स हो जाएगा। अब देखो मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारे पास ये दो इक्वेशंस कैसी बन जाएंगी, पहले आ जाएगी फोर एक्स, ठीक है, फिर आ जाएगा आपका सिक्स वाई, ये टू मल्टीप्लाई हो जाएगा पूरा मैट्रिक्स के साथ, it is four, two three ज़ा सिक्स, फोर टू ज़ा एट, ज़ीरो, फिर ये थ्री जाएगा अंदर, नाइन एक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर ये थ्री जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस थ्री, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब करो भाई इनको माइनस, है ना मज़ा। पुट करने में कर सकते हैं, वो बेटर ऑप्शन है, लेकिन उसमें फ्रैक्शंस बनी हुई है, गलती लगती है, इसलिए मैंने एलिमिनेशन लगाया। इसमें कोई टेंशन नहीं है, आराम से ये इंटीजर्स ही हैं, कैंसिल वैंसिल हो जाएंगे, प्लस माइनस हो जाएंगे, ठीक है। देखो सिक्स वाई सिक्स वाई हो गया ना कैंसिल, एक्स अब देखो डायरेक्ट आएगा, यहाँ से बन रहा है आपका माइनस फाइव एक्स, और यहाँ पे इन दोनों को माइनस करना है, फोर में से सिक्स और माइनस टू, सिक्स में से माइनस सिक्स माइनस होगा तो ये प्लस सिक्स बन जाएगा, तो सिक्स एंड सिक्स ये ट्वेल्व आ जाएगा। एट में से माइनस थ्री माइनस थ्री होगा प्लस थ्री बन जाएगा, एट और थ्री इलेवन हो जाएगा। जीरो में से minus five it is minus fifteen, that's all. अब इस एक्स को उठा के फाइव को उठा के इधर ले जाए, वन बाई फाइव हो गया, साइन भी ले जाओ उधर, minus two twelve eleven and minus fifteen. अब कर दो मल्टीप्लाई वन बाई फाइव को अंदर विद माइनस, तो विद माइनस करोगे यहाँ पे टू बाई फाइव आ जाएगा, ओके वन बाई फाइव आ गया, माइनस ट्वेल्व बाई फाइव आ गया, फिर आपका माइनस इलेवन बाई फाइव आएगा, फिर आ गया फिफ्टीन बाई फाइव आ गया, अब ये कट जाएगा, यहाँ थ्री आ जाएगा, दैट्स ऑल। आते समझ? तो मैंने एलिमिनेशन से किया है दोनों को, एक्स को भी और वाई को भी, बाकी आपकी चॉइस से पुट करके भी कर सकते हो, ओके डियर। तो बाकी पार्ट इसका पहला वाला कर लेना, ये सिमिलर है, इसमें तो बड़ा आसान है। ये जो y का वैल्यू आपको दे रखा है उठा के आपने सेकंड क्वेश्चन में डालना है, या फिर y को पहले ट्रांसफ़र कर लो, है ना, इस y को वहाँ ट्रांसफ़र कर लो, फिर वैल्यू डालो, फिर माइनस करो, यह हो जाएगा आराम से। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। equality में मैंने बता दिए सारे, ठीक है ना, इसका एक मैंने आपको करवा दिया W वाला Z वाला, तो बाकी भी हो ही जाएंगे। ये वाला मैंने करवा दिया आपको, ठीक। ट्वेल्थ, हाँ ये क्वेश्चन है, इसमें कंफ्यूजन होती है बट बड़ा सिंपल है, टेक्निक भी बताता हूँ, इसमें कुछ फॉर्मूला बनता है, मानो आपको फॉर्मूला भूल जाए तब भी आप इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ सबसे पहले समझो कि आपको प्रूफ क्या करना है, आपको प्रूफ करना है यार f of x into f of y. अब देखो यार ये जो आपको गिवन है ये एफ ऑफ एक्स है, तो एफ ऑफ वाई क्या होगा भाई, यही मैट्रिक्स होगी, बस एक्स की जगह वाई लिखना है। और यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है f of x plus y, ये क्या होगा, यही मैट्रिक्स है भाई, f of x plus y भी यही मैट्रिक्स है, बस ये जो एक्स आपको दिख रहा है इसकी जगह एक्स प्लस वाई होगा। जैसे मानो आप नाइन्थ क्लास में थे या टेंथ में थे, आपके पास कोई पॉलिनोमियल है like x square plus one, मैं मैं बोलूँ यार इसमें टू डाल दो, तो आप आराम से टू पुट कर देते हो, देखो हो गया, हो गया एफ पी ऑफ टू आ गया। अब मैं बोलूँ यार इसी पॉलिनोमियल में आप ऐसा करो एक्स प्लस वाई बताओ, P of x plus y क्या होगा, तो आपने एक्स की जगह क्या पुट करना होता है, एक्स प्लस वाई पुट करना होता है, ठीक है। तो इस तरह का ही ये एक्सप्रेशन दे रखा है एफ ऑफ एक्स प्लस से घबराना नहीं है, एक्स प्लस वाई यहाँ पे अपने आप बन जाएगा, आपको बनाना नहीं, खुद ही बन जाएगा ये। अब देखिए इसकी शुरुआत आपको कैसे करनी है, you just take the left hand side, तो तीन स्टेप में आपका क्वेश्चन निपट जाएगा, ओनली थ्री स्टेप्स। सबसे पहले आपका जो एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ वाई है, दोनों मैट्रिक्स को आप लिख लो, ठीक है, और फिर इनको मल्टीप्लाई कर दो। ये एलिमेंट तो आपके ज़ीरो ज़ीरो वन, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी zero, it is sine x cos x. Multiplication का ध्यान रखना, multiplication में गलती नहीं लगनी चाहिए, multiplication में गलती लगी तो फिर पंगा पड़ता है, ठीक है। फिर बार बार उसको चेकिंग करना, ये वाई है, ठीक है, साइन वाई करना है, it is f of y, तो इसको वाई कर दो, ज़ीरो sine y cos y, मतलब सेम matrix लिखनी है, वाई में लिखनी। Can you multiply these two matrices? Yes यार, multiplication में भी आप एक्सपर्ट हो गए मेरे ख्याल से। भाई इस रो को आपने मल्टीप्लाई करना है इस कॉलम से, तो जल्दी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सर पहला आ रहा है ये cos x cos y, first with first, second with second, sir minus sine x sine y, ये भी हो गया। अब देखो लास्ट नंबर है जो zero है, इसका लास्ट नंबर zero है ना, थर्ड विद थर्ड, तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, zero इंटू zero ही होगा, उसमें प्लस करेंगे तो क्या फायदा होने वाला है, तो इसलिए zero को आप छोड़ दो, लिखने की जरूरत नहीं है, बस ऐसे रखो। अब देखो जैसे ही आपने मल्टीप्लाई किया तो यहीं से मैं आपको समझा दूं यार, ये एक आइडेंटिटी बन गई है ट्रिग्नोमेट्री की जो आपने क्लास इलेवंथ में पढ़ते हो। ये है cos x cos y minus sine x sine y, इसका फॉर्मूला होता है cos x plus y। तो देखो अपने आप ये चीज़ बन जाएगी f of x plus y. तो जब यहाँ पर बनेगा cos x plus y है ना, देखो cos वाली टर्म तो बनेगी, तो अपने आप x के साथ x plus y आ रहा है, तो बस बाद में हमने इसको ऐसे लिया, तो सारी टर्म यही आने वाली है, जो चार ये सब zero होने वाला है यहाँ पर, ठीक है, देखते जाओ। अभी रो वन को मल्टीप्लाई कर दिया हमने कॉलम वन से, अब रो वन को कॉलम टू से मल्टीप्लाई करो। First with first it is minus minus cos x sine y, second with second minus sine x cos y, ठीक है बेटा। और लास्ट फिर zero और फिर इसका zero, तो लिखने की जरूरत नहीं है। अब ये नंबर यानी ये वाले सारे नंबर जब इससे मल्टीप्लाई होंगे, देखो फर्स्ट विद फर्स्ट zero आएगा, सेकंड विद सेकंड फिर zero आएगा, थर्ड विद थर्ड फिर zero आएगा, तो zero plus zero plus zero लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसको zero लिख सकते हो, it's okay. इसी तरह से आप सेकंड रो को पकड़ो और तीनों कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो जल्दी से आप मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पर आ गया ये sine x cos y, first first second second cos x sine y, second second third third करोगे zero आएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। Now this row with next column, तो यहाँ पर आ जाएगा minus sine x sine y, second with second, sir cos x and cos y, last फिर zero आएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। और लास्ट वाला ये कॉलम रो टू मल्टीप्लाई होगी जब लास्ट कॉलम से, तो इसके सारे एलिमेंट zero हो जाएंगे, तो you can write zero directly. अब देखो ये जो लास्ट रो है इसमें ये दो एलिमेंट तो zero ही हैं, तो इन दोनों से जब मल्टीप्लाई होंगे तो यहाँ zero आएगा, लेकिन लास्ट वाला नंबर जब वन इससे इंटू होगा वन से तो वन आएगा, यानी यहाँ पे ठीक है zero into zero, sorry, अब लास्ट रो को थर्ड रो को मल्टीप्लाई करो तीनों कॉलम के साथ सेम पैटर्न से, तो पहला यार zero फिर zero फिर zero, तो ये तो zero ही आने वाला, ठीक है, फिर zero फिर zero फिर zero, ये भी zero आने वाला, आना ही zero उसने ना, वही matrix बननी होती है। और लास्ट में देखें यहाँ पर zero इंटू zero zero हो गया, फिर वन इंटू वन, बस यहाँ पे वन आएगा, तो बिल्कुल सेम ही matrix बन रही है। बस यहाँ पर आप बड़े बड़े नंबर देखते हो ना तो घबरा जाते हो, यार घबराना नहीं है, आइडेंटिटी बनी। मानो आपको आइडेंटिटी नहीं आती, इसका क्या फॉर्मूला है भैया, इसी matrix को लिख दो, यहाँ पर x की जगह x प्लस वाई डाल देना, that's all. ये अपने आप multiplication आपकी अगर सही है तो वो आइडेंटिटी बनेगी। मैं आइडेंटिटी लिख भी देता हूँ जो बनी हुई है। पहला बना हुआ है cos a plus b, तो इसका क्या फॉर्मूला है, cos a cos b minus sine A sine B. पहला तो एक ये बना हुआ है, फिर बना हुआ है cos sorry sine A plus B का फॉर्मूला। तो क्या होता है ये, sine A sine A cos B plus cos A sine, ठीक है बेटा, दैट्स ऑल। तो ये दो आइडेंटिटीज आप साइड में रीजन दे भी सकते हो, थोड़ा इंप्रेशन अच्छा हो जाएगा एग्जामिनर पे। तो अब यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख लो जो भी आइडेंटिटीज हैं। तो यहाँ पर है cos sine sine cos, cos x plus y sine x plus y, यहाँ पे है zero, फिर है साइन एक्स प्लस वाई, यहाँ पे है कॉस एक्स प्लस वाई, आप देख सकते हो आइडेंटिटी बनी, यहाँ पे zero zero वन। तो भाई ये जो matrix है किसको रिप्रेजेंट कर रही है, f of x plus y को तो रिप्रेजेंट कर रही है, right hand side, that's all. Okay dear. तो भाई ये देखो क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं। कंफ्यूज तीन स्टेप में क्वेश्चन खत्म हुआ है। पहला स्टेप मल्टीप्लाई किया, multiplication बिल्कुल आराम से करना, गलती नहीं लगनी चाहिए। दूसरे स्टेप में सिर्फ हमने देखा कि आइडेंटिटीज कौन सी बनी हुई है, तो उसकी जगह फॉर्मूला लिख दिया। आइडेंटिटीज भूल जाए, मैंने बता दी टेक्निक क्या करना है, ठीक है। और थर्ड स्टेप में आपका डायरेक्ट यहाँ पे प्रूफ लिख लिया आप। ओके डियर, काफ़ी सिंपल है, काफ़ी सिंपल है, ठीक है। ये फिर आपकी प्रैक्टिस multiplication की ये डिस्कशन कर लिया मैंने, that you have to do, ये भी मैंने आपको बता दिया, आप कर लेंगे, क्योंकि अभी मैं आपको क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करवा रहा हूँ। अब सिक्सटीन में पंगा पड़ता है कई बार बच्चों को। अब देखो सिक्सटीन क्वेश्चन आपने कैसे करना है, ठीक है। इसमें देखो आपको A cube minus six A square plus seven A plus two I, इसका वैल्यू आपको फाइंड करना है और वो zero आना चाहिए, प्रूव करना है। आई आपका identity matrix है, ए इसमें है, ए हमें सामने दिख रही है, इसमें ए स्क्वायर और ए क्यूब मिसिंग है। भाई ए स्क्वायर और ए क्यूब आपको परफेक्टली निकालना है, multiplication में गलती मत करना, नहीं तो टाइम वेस्ट हो जाएगा। एग्जाम में मानो ये क्वेश्चन आ गया, कहीं एक गलती होगी ना आपकी ए स्क्वायर या ए क्यूब निकालने में, उसको चेक करने में इतना टाइम निकल जाता है कि सर zero तो बन नहीं रहा हमारा, तो फिर कुछ बच्चे जल्दी से <laughs> वैसे लिख के आ जाते हैं zero बढ़ गए। ऐसे नहीं करना है, प्रॉपर करना होता है आपको, ठीक है। एग्जामिनर जो चेक करता है वो देख लेता है, उसको पता होता है कौन सा नंबर कहाँ पर है, तो इसलिए खुद से zero नहीं लिख के आ जाना, ठीक है। प्रॉपर मल्टीप्लाई करना, ऐसा करो कि ज़्यादा स्पीड में ना करें, आराम से करें, बस परफेक्टली करें, ठीक है। सही होगा तो टाइम वेस्ट कम होगा। चलो करो मल्टीप्लाई इन दोनों को। भाई ये आपकी रो और ये आपकी कॉलम, multiplication आती है तो मैं जल्दी से यहाँ पे लिख रहा हूँ। सर यहाँ पर आ गया first with first, second with second, third with third, ठीक है। फिर आ गया sir first with first, second with second and third with third. Sir ये तो zero आ रहा है, zero zero, वाह zero आ रहा है, ठीक है, आने दो। फिर first with first, second with second, third with third, ठीक है। फिर आ गया नेक्स्ट रो, ठीक है, row two, sir first with first, second with second, third with third. भाई ये गाना गाना आपने फर्स्ट फर्स्ट सेकंड है तो गलती लगती है, ठीक है। First with first, second with second and third with third, तो first with first, second with second, third with third, third is zero, okay. Again first with first sir ji zero, second with second sir ji two, third with third sir ji three.
It is 3 here, right? It is 3 here. Then the first with first, next row में 2, फिर second is 0 and third is 6, right? Next first with first 0, second with second 0, third with third 0, ठीक है। इसको इससे कर दिया 0, इसको इससे कर दिया 0, इसको इससे कर दिया 0, चलिए ये भी 0 हो गया। अब last row and the last column, first with first sir ji 4, second with second sir ji 0, third with third sir ji 9। क्या बात है, हमने भाई ए स्क्वायर फाइंड कर लिया है, जो कि आया है 5 0 8 2 4 2 and 3, it is 5 8 0 and 13। इसमें कोई गलती आपको सर लगे कि मैं कोई एरर कर रहा हूं तो रीचेक कर लिया करो, क्योंकि आगे जब क्यूब से <laughs> मल्टीप्लाई कर रहा है इसमें गलती हो तो उसमें फिर रीचेकिंग में टाइम वेस्ट होगा, तो इसलिए यहाँ पर मुझे लग रहा है सही है, ठीक है, तो चेक कर लिया करो अगर कोई प्रॉब्लम है तो। अब ए क्यूब को you can find like A square into A और ए इंटू ए स्क्वायर, तो ए को पहले रखा करो, उसमें छोटे नंबर होते हैं तो multiplication में आसानी होती है, ठीक है। तो here I am writing now A, A is 1 0 2 0 2 1, what happened, 1 0 2 0 2 1 2 0 3, sorry 2 0 3 and, uh, A square आ गया 508 508, आराम से लिखना है, ठीक है, आराम से, 2 4 5 8 0 13, 2 4 5 8 0 13, ठीक है, 2 4 5 8 0 13। गलती कोई नहीं होनी चाहिए, आराम से चेक करना है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन है बड़ी प्रॉब्लम करता है अगर एक भी एरर आ गया। अब इस रो को तीनों कॉलम से मल्टीप्लाई कर दो जल्दी से। सर ये आ गया 5, ये आ गया 0, ये आ गया सर जी 16, ओके ठीक है sir. Row 1 column 2, sir first with first, second with second, third with third. Sir ji first with first, what is that 8, second with second 0, third with third sir ji 26, okay. Now the second row, first with first sir 0, second with second sir 4, third with third sir ji 8, okay. First with first sir 0, second with second sir 8, third with third sir 0, first with first sir 0, second second sir ji 10, third third sir ji 13, okay. लग तो सही रहा है, ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए। First with first, second with second, third with third, okay. First with first sir ji 0, second with second 0, third with third sir 0, sir 8 2 ज़ा 16, sir second second sir 13 3 ज़ा 39। लो भाई हमने ए क्यूब ऐसे फाइंड कर लिया। अब ये गलती अगर इसमें मेरे से हुई है <laughs> ये आपका काम है चेक करना, ठीक है, मुझे लग रहा है सही है तो मैं इसको लिख रहा हूँ 0, यहाँ पे 34 आ गया, यहाँ पे आपका 12 आ गया, यहाँ पे 8 आ गया, यहाँ पे आपका 23 आ गया, ट्वेंटी थ्री आ गया, इसको प्लस करेंगे, थर्टी फोर आ गया, यहाँ ज़ीरो आ गया, नाइन एंड सिक्स सर जी फिफ्टीन, फाइव थ्री वन, ये तो फिफ्टी फाइव आ गया, ओके फिफ्टी फाइव ही है, जैस ए क्यूब भी आ गया। तो मेन काम है हमारा ए स्क्वायर ए क्यूब, इस क्वेश्चन में गलती नहीं लगनी चाहिए, ये आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। स्लो करो बट परफेक्टली करो। अब आपको जो टर्म फाइंड करनी है, जो एक्सप्रेशन फाइंड करनी है, उसको लिखो और उसमें ये सारी वैल्यूज डाल दो। तो ये आपके पास a cube minus six a square, ठीक है, it's a very simple question, यहाँ करते हैं। What is that, a cube minus six a square plus seven a and I वाली term, a cube minus six a square plus seven a plus two i, seven a plus two i plus two i. तो भाई अब आपको यहाँ पे ए क्यूब का वैल्यू डालना है। अब ये प्लस माइनस आ गया, ये आपके हवाले छोड़ूंगा। यहाँ पे ए स्क्वायर का वैल्यू डालना है, ठीक है, यहाँ पे आपने ए का वैल्यू डालना है और यहाँ पे आपने identity matrix लिख लेनी है थ्री बाई थ्री की, उसी order की लिखा करो जो बाकी होती है। इसके आगे इसको सिंप्लीफाई करना है और सारे एलिमेंट ज़ीरो बन जाने चाहिए। सबसे पहले या सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई करना, सेवन को अंदर मल्टीप्लाई करना, टू को अंदर मल्टीप्लाई करना, फिर डायरेक्ट मैट्रिक्स लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में आपका ये सिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर यहाँ पे सेवन मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर यहाँ पे टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो चार मैट्रिसेस को आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, जो भी लिख, लिखा होगा। कैसे करना है, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट और इसका फर्स्ट, चारों का फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट कर लो, प्लस माइनस जो हो रहा है, ठीक है, इधर माइनस है, बाकियों में आगे प्लस है, तो यहाँ पे जीरो आना चाहिए। ऐसे इसका सेकंड एलिमेंट, यहाँ इसका सेकंड एलिमेंट, यहाँ इसका सेकंड एलिमेंट, इसका सेकंड एलिमेंट, सबको प्लस माइनस कर दो जो आ रहा है, ये सारे एलिमेंट जीरो आने चाहिए, सारे एलिमेंट जीरो आने चाहिए, ये सारे एलिमेंट जीरो आएंगे, it is a null matrix, you can write it zero, तो तब जाके प्रूफ हो जाएगा। ओके डियर, सिंपल क्वेश्चन है, कोई इतना डिफिकल्ट नहीं है। ए स्क्वायर ए क्यूब हमें निकालना है और इसमें पुट करके सिंप्लीफाई करना है। तो मेरे प्यारे बच्चे इसको आप कर लेना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो आगे, सेवनटीन में क्या है, equality पे बैठेगा ये ए स्क्वायर आपका के ए माइनस टू आई के इक्वल दिया हुआ, तो ए स्क्वायर मिसिंग है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे ए स्क्वायर फाइंड करेंगे। Three minus two four minus two, ठीक है, three minus two four minus two, let us find a square. तो जैसे आप ए स्क्वायर फाइंड करेंगे हमें आता है सर थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन सर फोर टू ज़ा एट, ओके थ्री टू ज़ा six, second second is four, first with first it is twelve, second with second it is eight, ठीक है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा eight, okay four minus two minus eight and it is two two ज़ा फोर। करो सिंप्लीफाई जल्दी से सर, ये आ गया one minus two six four and it is minus four, that's all. अब आपके पास जो रिलेशन है A square is equal to K A minus two I, डालो इसमें वैल्यू। सर ए स्क्वायर कितना आ गया, one minus two four minus four, ठीक है बेटा। अब यहाँ पर के ए, अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ के ए, ये जो ए मैट्रिक्स है इसके अंदर आपने के मल्टीप्लाई करना है, तो it is three K minus two K four K and minus two K, ठीक है। Minus two I, two I identity matrix के साथ टू मल्टीप्लाई कर दो, डायगोनल में टू टू हो जाएगा, बाकी सब जीरो। अब एक स्टेप में और कर लो, थोड़ा सा सब्ट्रैक्ट, आगे के का वैल्यू आप आराम से निकाल सकते हैं। राइट हैंड साइड में दो मैट्रिक्स है, इनको माइनस करके लिख लो क्या आने वाला है। थ्री के में से टू, सर जी ये तो थ्री के माइनस टू बैठ जाएगा, माइनस टू के जीरो सर ये माइनस टू के बैठेगा, फोर के में से जीरो सर ये फोर के बैठेगा, माइनस टू के में से माइनस टू सर ये तो माइनस टू के माइनस टू, दैट्स ऑल। इनको इक्वेट करना, के की वो वैल्यू रखना जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हो। कई बार कुछ ऐसी वैल्यूज भी आ जाती है जो इन इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करती, यानी ये जो दो, ये जो दो रिलेशन दिए हैं ये बैलेंस नहीं होते हैं, ऐसा के नहीं लेना है, उसी से लेना है जिससे इक्वल बैठ रहा हो ये दोनों left side and right hand side, ठीक है। तो करके देखना के का वैल्यू क्या आएगा, ये कर सकते हैं, काफ़ी सिंपल है ये। अब आ गया आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन। इसमें बच्चे बड़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं, होता भी नहीं कई बार। तो भाई साहब बड़ा सिंपल है, मैं जल्दी से देखो करके बताता हूँ। सबसे पहले आप लेफ्ट साइड लो, it is I plus A. I क्या होता है बेटा, वन जीरो जीरो वन, ठीक है। ए क्या है, ए गिवन है sir zero minus tan alpha by two, tan alpha by two zero, इन दोनों को ऐड कर दो तो लेफ्ट साइड आपकी बैठ जाएगी। कितनी आ रही है सर, वन में जीरो प्लस किया वन आ गया सर, जीरो में ये प्लस किया sir minus tan alpha by two आ गया सर, ये आ गया जीरो और टेन सर ये टेन अल्फा बाई टू आ गया सर, वन में जीरो प्लस किया वन आ गया। This is your first left side निकाल ली। अब राइट साइड में देखो क्या हो रहा है कि आई माइनस ए हो रहा है और साथ में ये बैठा हुआ है एक मैट्रिक्स। तो सबसे पहले जो आई माइनस ए है, है ना, इसको सेपरेटली निकालो या फिर इसी में लिख लो राइट हैंड साइड को, ठीक है। तो राइट हैंड साइड में आपने लिखा आई माइनस ए और यहाँ पर आपकी जो कॉस वाली मैट्रिक्स है, cos alpha minus sine alpha, ठीक है, cos alpha minus sine alpha, it is sine alpha and cos alpha. अब आई कितना होता है सर जी, one zero zero one, A आपको गिवन मैट्रिक्स है zero, tan alpha by two, tan alpha by two zero, ठीक है। ये पूरा ऐसे बॉक्स में it is cos alpha minus sine alpha, sine alpha cos alpha, कोई दिक्कत नहीं अभी तक। टेन एक नेगेटिव है, देख लेते हैं कौन सा नेगेटिव है, पहला वाला ऊपर, ठीक, ये नेगेटिव है, ठीक। सबसे पहले ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स कर लो माइनस, उसके बाद चलेगी हमारी multiplication. तो वन में से जीरो सर जी वन आ गया, जीरो में से सर जी माइनस टेन, ओके प्लस हो जाएगा टेन अल्फा बाई टू, फिर जीरो में से सर ये minus tan alpha by two हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद वन में से जीरो सर ये वन आ गया, तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन ये आ गया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो भाई साहब। अब इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई नहीं करना है, ठीक है, इसको सिंपल बनाना। कैसे, ये जो कॉस दो टेक्निक है इसमें जो मैं बता रहा हूँ उसी से करना, उसी से कम टाइम में ये निकलता है, ठीक है। देखो बेटा कॉस अल्फा ये साइन अल्फा, इनके फॉर्मूले आपने ऑलरेडी सीख रखे हैं क्लास इलेवंथ में जो टेन में होते हैं। मैं लिख भी देता हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे लिखूंगा मैं इनका फॉर्मूला, ठीक है। एक्चुअली ये टेन में कन्वर्ट हो जाते हैं और उसका उन टेन का एंगल भी अल्फा बाई टू होगा, यानी ये जो टर्म यहाँ दिख रहे हैं टेन अल्फा बाई टू, वो इस matrix में बनाई जा सकती है। तो सारी टर्म बिल्कुल सिमिलर हो जाएंगी। फिर टेन अल्फा बाई टू को थोड़ी देर के लिए हम कुछ लेट कर लेंगे, लेट एक्स वाई जेड कुछ भी टर्म लेट कर लेंगे। देखें जैसे करवा रहा हूँ यही करना आपको, ठीक है। कॉस अल्फा का वैल्यू आपने फॉर्मूला क्या लगाना है सर, ये होता है one minus tan square alpha by two divide by one plus tan square alpha by two. अगर आपको ये याद नहीं है तो लिख लो, ये फॉर्मूला ही लिख रहा हूँ मैं कॉस अल्फा का। माइनस साइन अल्फा का भी फॉर्मूला आपने दो तीन सीखे हैं क्लास इलेवंथ में, तो यहाँ पर टेन वाला लगाना है। What is that, two tan alpha by two upon one plus tan square. सबके डिनोमिनेटर में one plus tan square alpha by two ही आएगा, ये ध्यान रखें, इट इज सेम साइन का, ठीक है। फिर कॉस का आ गया, फिर कॉस आ गया, what is that sir, one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two. Okay dear. अब ऐसा क्यों किया, देखो जो पहली वाली matrix है जो मल्टीप्लाई हो रही है इसके साथ, उसमें भी टेन अल्फा बाई टू था, इसमें भी टेन अल्फा बाई टू बना लिया। अब सारे टेन अल्फा बाई टू जितने भी हैं उनकी जगह यार टेन अल्फा बाई टू को थोड़ी देर के लिए कुछ लेट कर लो। सर क्या लेट कर रहे, कुछ भी ले लो, लेट कर लो, इसको वाई ले लो। तो अब यहाँ क्या होगा, यहाँ वाई, यहाँ वाई, मतलब वाई लिखना ईजी है ना टेन अल्फा बाई टू से, तो हम इसको वाई लिख लेंगे, बेटर ऑप्शन हमारे पास। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास आ गया वन वाई माइनस वाई और वन, है ना, कितनी सिंपल matrix बन गई। और यहाँ पर भी सारी चीजें वाई में हो जाएंगी, तो ऊपर आ जाएगा यहाँ वन माइनस वाई स्क्वायर और सबके डिवाइड में वन प्लस वाई स्क्वायर। यहाँ आ जाएगा minus two y one plus y square, यहाँ पर आ जाएगा आपका टू वाई डिवाइड में वन प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा one minus y square divide में वन प्लस वाई स्क्वायर। तो काफी सिंपल होगी matrix. अभी भी आपको ये अगर डिफिकल्ट लग रही है तो ऐसा एक करे, एक काम और करे, ये देखो सेकंड matrix में सबके डिवाइड में क्या है वन प्लस वाई स्क्वायर, ये आपको कॉमन लेना है, फिर मल्टीप्लाई करना है। और इन फ्यूचर भी आप याद रखें कि जब दो मैट्रिसेस को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो, अगर किसी एक matrix में या फिर दोनों में सारे एलिमेंट में कुछ कॉमन निकल रहा है तो वो ले लिया करो, वो कॉमन ले लो, मल्टीप्लाई करो, बाद में उस नंबर को वापस मल्टीप्लाई कर दो। तो बड़े नंबर को छोटा बना लेना है अगर उसमें कुछ रिडक्शन हो रही है। तो देखिए यहाँ वन प्लस वाई स्क्वायर हमारा, तो यहाँ है one by one plus y square, it is common, ठीक है। यहाँ पर matrix और यहाँ पे matrix, कौन सी matrix है सर, यहाँ वन लिखा है, यहाँ वाई लिखा है, यहाँ वाई लिखा है, यहाँ वन लिखा हुआ है। यहाँ पे sir one minus y square लिखा हुआ है सर, यहाँ पे टू वाई लिखा हुआ है सर, यहाँ पे टू वाई लिखा हुआ है sir, one minus y square लिखा हुआ है। साइन का ध्यान रखें इन डाई ऑफ डायगोनल में कहाँ पर प्लस और कहाँ पर माइनस है, ठीक है। यहाँ माइनस है, इसका यहाँ ऊपर माइनस है, ठीक है, यानी इसका यहाँ पे माइनस है, इसका यहाँ पे माइनस है। अब मेन का अब आपका भी स्टार्ट होता है कि भाई इन दोनों मैट्रिसेस को आपको मल्टीप्लाई करना है। तो row with column, row with column, तो वन मल्टीप्लाई होगा sir one minus y square, first with first, second with second, sir it is two y square, ठीक है बेटा। अब row with columns, this row with second column, sir first with first sir ji two y, second with second sir ji it is y and it is minus y cube, okay dear. First with first, नेक्स्ट आगे sir it is minus y plus y cube, second with second sir ji two y, then again the last is first with first sir ji two y square and second with second तो वो तो वन ही है, यहाँ पे माइनस वाई स्क्वायर। अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, रिजल्ट आपका लगभग बन चुका है। यहाँ पर सर जी आ जाएगा वन प्लस वाई स्क्वायर पहला एलिमेंट। यहाँ पर अगर आप देखें तो आपके पास बैठ रहा है माइनस वाई और माइनस वाई क्यूब। यहाँ पर ध्यान से देखें तो आपका बैठ रहा है वाई प्लस वाई क्यूब। यहाँ ध्यान से देखें तो वन आ गया पहले और टू वाई स्क्वायर में से वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर। अब फिर थोड़ा सा एक स्टेप आपको और सिंप्लीफाई करना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। देखो वाई क्यूब और वाई दोनों में वाई कॉमन है विद माइनस, तो यहाँ बचा one plus y square. Actually वही फैक्टर बचेगा यार सबके पास, जो आपने कॉमन लिया होता है ना वही फैक्टर सबके पास बचना ही बचना है। वाई कॉमन ले लिया वन प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पे वन प्लस वाई स्क्वायर बना हुआ है। अब ये जो अंदर बाहर कॉमन लिया था हमने, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, या फिर जो कॉमन अंदर दिख रहा है वन प्लस वाई स्क्वायर उसको बाहर ले लो, कुछ भी करो इन्होंने कैंसिल होना ही होना है। तो अब आपके पास क्या बच रहा है, जैसे one by one plus y square में अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो वन प्लस वाई स्क्वायर सारे ही कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पे बचेगा आपका वन, यहाँ पे बचेगा आपका माइनस वाई, यहाँ पे बचेगा वाई और यहाँ बचेगा आपका वन। अब वाई कौन था उसको रिप्लेस करो, कौन था y, tan alpha by two, तो वाई की जगह भाई टेन अल्फा बाई टू लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, लिखना ही पड़ेगा। अब देखो ये जो नंबर टू आया है और जो हमारी लेफ्ट साइड थी, देखो दोनों सेम है, ध्यान से देखो दोनों सेम आई है, यस सर दोनों सेम आई है, तो हो गए ना इक्वल। बस इस तरह से करना है, बहुत इजी क्वेश्चन है। From one and two you can write left hand side is equal to right hand side. काफी सिंपल क्वेश्चन है, इसकी एक दो बार प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आ सकता है आपको। नाउ द क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वेरी सिंपल, मैं ऐसे इसको समझा देता हूँ, आप एक बार पढ़ लो ध्यान से, अच्छे से पढ़ लो इसको। क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट है कि थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है हमारे पास टोटल, ऐसा मान लो कोई भी ट्रस्ट फंड है, थर्टी थाउजेंड टोटल है, वो थर्टी थाउजेंड दो जगह इन्वेस्टमेंट कर दिया उसका, ठीक है। तो एक जगह से आपको फाइव परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, दूसरी जगह से आपको सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है। तो बताइए भाई इन्वेस्टमेंट कितने कितने की की थी हमने, इंटरेस्ट हमें गिवन है एटीन हंड्रेड जो हमें एनुअली मिलेगा। ये रहा दो पार्ट है, एटीन हंड्रेड वाला मैं बता देता हूँ। अब इसमें आपको क्या करना है, जो कॉस्ट वाली मैट्रिक्स होती है ना, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट वाली, यहाँ पर वो आप रखो सेकंड नंबर पर, उसको कॉलम मैट्रिक्स बनाओ। इंटरचेंज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट फिक्स कर लो। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपने कॉलम मैट्रिक्स बनानी है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट पता नहीं कितनी, उसको लेट कर लो, लेट फर्स्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, be rupees x. Second investment कितने की होगी, थर्टी थाउजेंड टोटल है ना, तो सेकंड इन्वेस्टमेंट हो जाएगी thirty thousand minus x, that's all. इसको बनाना आपने ए मैट्रिक्स, कॉलम में भी लिख सकता हूं बट रो में लिखो ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं।
इसको रो में लिखोगे उसको दूसरी को कॉलम में लिखना पड़ेगा, इसको कॉलम में लिखोगे तो उसको रो में लिखना पड़ेगा, बस यही फर्क है। तो ये जो matrix है ये रिप्रेजेंट कर रही है दो तरह की हमारी इन्वेस्टमेंट हो रही है, फर्स्ट बॉन्ड पे और सेकंड बॉन्ड पे। और जो बी matrix आपको बनानी है दूसरी वाली, वो कॉलम matrix बनानी है, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट वाली है, ठीक है, फाइव परसेंट और सेवन परसेंट, इसको कॉलम में लिखना है। अब आप यहाँ पर देखें कि टोटल इंटरेस्ट आपको एटीन हंड्रेड मिला है, यानी यार ए बी का जो प्रोडक्ट है वो एटीन हंड्रेड है, ठीक है। आप बोल सकते हैं कि टोटल जो आपका इंटरेस्ट है, टोटल जो इंटरेस्ट है वो एटीन हंड्रेड है पर एनम, ये गिवन है। तो अब ए कितना है सर जी, एक्स। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है यार, अगर मानो उसने ये ना बोला होता कि matrix मेथड से करो, ऐसा नहीं बोला होता, तो ये 8th Class का क्वेश्चन है अगर ऐसा नहीं बोला था, क्योंकि फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे आपको पाँच परसेंट मिल रहा है, तो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट का फाइव परसेंट निकालना है, सेकंड इन्वेस्टमेंट का सेवन परसेंट निकालना है, दोनों को प्लस करना और एटीन हंड्रेड के इक्वल बिठा देना है। इंटरेस्ट हमें दिया हुआ कितना मिला था टोटल। तो बस यहाँ पर बोलता है matrix की तरह करके दिखाओ, तो कुछ ही करना, ये रो है और ये क्या है, कॉलम है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है एंड इक्वल टू एटीन हंड्रेड, इसको भी matrix में लिख लो। चलिए एक्स को करना है फाइव से, तो you can write five percent of x like this, plus फिर seven percent of this what thirty thousand minus x equal to eighteen hundred. Can you solve this? Yes you can solve. आगे बड़ा सिंपल है यार, एक्स का वैल्यू निकालना है यहाँ से, जो एक्स का वैल्यू आएगा वो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है, थर्टी थाउजेंड में से एक्स को माइनस करना, सेकंड इन्वेस्टमेंट का पता चल जाएगा आपको, ठीक है बेटा। It is thirty thousand minus x is equal to eighteen hundred. Hundred LCM transfer कर दो एटीन थाउजेंड एटीन हंड्रेड की तरफ, तो हमारे पास यहाँ पर बैठ जाएगा फाइव एक्स प्लस सेवन को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और चार जीरो यहाँ पर आ जाएंगी माइनस सेवन एक्स, तो ये एटीन हंड्रेड है, इसकी भी चार जीरो बन गई। तो ऐसा करें यहाँ पर आप ऐसा लिखें सर जी ये ट्वेंटी वन फोर जीरोज एटीन और फोर जीरोज, ठीक है, और यहाँ पर सेवन एक्स में से five x minus two x वो वहाँ ट्रांसफर करो। तो भाई आगे आपका काम है एक्स निकाल लेना, you can find, you are in class twelfth, ये तो हो ही जाएगा। तो जो एक्स आएगा that is the amount in first investment, और थर्टी थाउजेंड में से माइनस करके दूसरा अमाउंट भी आ जाएगा सेकंड बॉन्ड का। और साथ में इसी का दूसरा पार्ट है जो उसमें टू थाउजेंड, ये क्वेश्चन सेम चलेगा ऐसे, यहाँ पे टू थाउजेंड लिखना आपको सेम, ठीक है, सेम कैलकुलेशन करनी है बस, एटीन हंड्रेड की या टू थाउजेंड। ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है जैसे अभी अभी आपने किया, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है इसमें। इसमें क्या दिया है कि बुक शॉप है आपके पास, वहां पर कुछ बुक्स हैं, केमिस्ट्री की हैं, फिजिक्स की हैं, इकोनॉमिक्स की हैं, ठीक है। इनको रख लो रो में, जो इनकी कॉस्ट वाली है, सेलिंग प्राइस जो भी दे रखा है वो रखो आप, ठीक है, कॉलम में, इसको रखना है रो में, बुक्स वगैरह जो आइटम है वो रो में लिख दो। मल्टीप्लाई करना होता है ना रो विद कॉलम, तो पहले जो matrix लिखनी है उसको रो में लिखा करो, आसानी रहती है, नहीं तो गड़बड़ घोटाला हो जाएगा बहुत बड़ा। चलिए बताइए ए matrix क्या रहेगी? सर जी टेन डजन केमिस्ट्री बुक्स। अब टेन डजन का मतलब क्या हो गया सर जी, टेन इंटू ट्वेल्व, इतनी बुक्स आपकी केमिस्ट्री की आ जाएंगी। दूसरे नंबर पर आपका बैठेगा Physics books 8 dozen, sir ये आ जाएगा एट इंटू ट्वेल्व। तीसरी आपकी इकोनॉमिक्स की 10 dozen, sir ji it is ten into twelve. ये आपकी मैट्रिक्स बन गई रो मैट्रिक्स, जिसमें बुक्स, अ, रिप्रेजेंट कर रही है ये, ठीक है। तो it is 120, it is 96 and it is again 120। अब बी मैट्रिक्स में लिखो सेलिंग प्राइस इनका कितना है, अब उसको लिखो कॉलम में, जैसे फर्स्ट कितना है, their selling prices are rupees 18, 80, 60, 40 each respectively. तो यहाँ पर 80 आ जाएगा, यहाँ पे 60 आ जाएगा, यहाँ पे 40 आ जाएगा। बस इनको मल्टीप्लाई करना है बस, और क्या है, their selling prices are this and this, find the total amount. कुछ नहीं करना भाई, इनको मल्टीप्लाई कर देना, that's all, that you can do, no issue. A B find करना आप, ए बी फाइंड करके टोटल अमाउंट आ जाएगा आपके पास, यू कैन डू। चलिए अब ये क्वेश्चन है 21, इसमें बच्चों को कंफ्यूजन होती है, ध्यान से समझना, बड़े प्यार से समझाऊंगा, ध्यान से समझना। देखो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर 5 मैट्रिसेस हैं, उनके order गिवन है, तो हम उनके order लिखते हैं। एक्स मैट्रिक्स का order है आपका टू बाई एन, ध्यान से समझना। वाई मैट्रिक्स का order है आपका थ्री बाई के, ठीक है, रो बाई कॉलम चल रहा है ये। जेड मैट्रिक्स है, इसका order दे रखा है हमें two by P, row by column. W matrix है, इसका order भी दे रखा है row by column N by three, and the last is P matrix, इसका order भी हमें पता है पी बाई के। तो पांचों मैट्रिक्स का हमें order मिल गया। अब हमें यहाँ पर बता रहा है कि यार ये एन के पी की क्या वैल्यू होगी, ऐसे सोचो ये रिस्ट्रिक्शन ऑन बोल रहा है कि इनका क्या वैल्यू होगा, इन पे क्या रिस्ट्रिक्शन हम लगाएंगे जिससे ये चीज़ डिफाइंड रहे। अब ये P Y plus W Y में दो चीज़ें समझनी है। एक, जैसे उसने बोला पी वाई, तो पी वाई पहले डिफाइंड होना चाहिए ना, क्योंकि ये दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट है, तो ये इनको डिफाइंड रहना है पहले। अब उसके लिए क्या है कि फर्स्ट मैट्रिक्स की जितनी कॉलम है सेकंड की उतनी ही रोज होनी चाहिए, ये समझना है। दूसरे नंबर पर डब्ल्यू वाई है, इसमें भी यही चीज़ देखना है। फिर दोनों का ये order देख के ये डिफाइंड हो रही कि नहीं, उसके बाद आपने प्लस के लिए ध्यान देना है, पहले मल्टीप्लाई के लिए सोचना है फिर प्लस के लिए। अब देखो पहले मैं समझाता हूँ, पहले पी मैट्रिक्स का order बताओ मेरे को। पी मैट्रिक्स का order है पी बाय के। अब पी मैट्रिक्स वाई से इंटू हो रही है, पहले वाई का order मैं लिख लेता हूँ। वाई का order है थ्री बाई के, लिख लिया। अब पी और वाई क्योंकि मल्टीप्लाई हो रही है ना, तो पी की जितनी कॉलम्स हैं वाई की उतनी ही रोज होनी चाहिए, इट इज ऑब्वियस, तभी तो पी वाई डिफाइंड होएगा। Number of columns of first matrix equal to number of rows of second matrix. तो इसका मतलब जो के है वो 3 के बराबर होना बहुत जरूरी है। तो पहला था हमारे पास ये कंडीशन बन गई, तो के पे रिस्ट्रिक्शन आ गई, के थ्री होना चाहिए, नंबर 1। अब यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि किस ऑप्शन में के थ्री है, एक तो इस ऑप्शन में और कहीं है के थ्री, यहाँ भी बता रहा है। तो पी कह रहा है इज आर्बिट्री, मतलब कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं है। देखते हैं कि पी किस पे डिपेंड करता है। अब डब्ल्यू देखो, पहले डब्ल्यू का order कितना है, एन बाई थ्री। ये मल्टीप्लाई हो रहा है वाई मैट्रिक्स के साथ, वाई मैट्रिक्स order क्या है, थ्री बाई के, ठीक है। ये दोनों इक्वल होने चाहिए, जो कि इक्वल है, थ्री थ्री लिखा हुआ है यहाँ बीच में, इक्वल है, कोई टेंशन नहीं। तो डब्ल्यू वाई तो डिफाइंड हो रहा है, पी वाई को डिफाइंड होने के लिए के थ्री होना चाहिए, ये समझ लिया। अब हम इनको तो प्लस भी कर रहे हैं ना, ऐसा कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं कि पी और वाई जो प्रोडक्ट आया उसको कोई मैट्रिक्स दे देते हैं नाम, let it be S. Let us suppose कि पी वाई मल्टीप्लाई होकर जो मैट्रिक्स है वो एस है। अब इसमें एस मैट्रिक्स का order क्या होगा ये बताओ, ये हमने सीख रखा है। तो जब आप दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हो, जो न्यू मैट्रिक्स आती है उसका order होता है कि इसकी जितनी रोज होती है और दूसरे की जितनी कॉलम्स होती है, यानी पी बाई के, इसका order बनेगा पी बाई के। अब आपने डब्ल्यू और वाई को मल्टीप्लाई किया, डब्ल्यू वाई मल्टीप्लाई होकर फिर से आपको एक नई मैट्रिक्स मिलेगी, मानो उसका नाम है T, let us suppose T, उसका order क्या होगा, इसकी जितनी रोज है इसकी जितनी कॉलम उसका वो order होगा एन बाई के होगा। अब इन दोनों को आप क्या कर रहे हो, प्लस, ये जो दो प्रोडक्ट आए इनको क्या कर रहे हो, प्लस कर रहे हो। अब दो मैट्रिक्स प्लस होने की क्या कंडीशन है, दो मैट्रिसेस तभी प्लस होती हैं जब उनका order सेम हो, ऐसा तो प्लस नहीं हो सकती। इसका मतलब ये वाला जो order है, ये वाला जो order है ये सेम होना चाहिए, यानी ये जो पी बाई के है it should be equal to N by K. दूसरे नंबर पर तो बैठा हुआ है के इक्वल टू के, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका मतलब पी किसके बराबर होना चाहिए, एन के बराबर होना चाहिए। तो भैया ये रिस्ट्रिक्शन है, पी इज आर्बिट्री, ऐसा नहीं है कि पी कुछ भी हो जाए या पी जो होगा वो एन के इक्वल होगा, एन चाहे कुछ भी हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो K is equal to three and P equal to N, ये दो कंडीशंस हमें चाहिए तब जाके ये P Y plus W Y defined होगा। Is it okay? तो बच्चे इसी का ये सेकंड पार्ट है, ठीक है, ट्वेंटी टू वाला, इसी ट्वेंटी वन का ही सेकंड पार्ट आप मान के चलें तो ये आपके लिए छोड़ रहे हैं, काफ़ी सिंपल है ये, ठीक है। जैसे अभी मैंने आपको समझाया उसी तरह से ये बहुत सिंपल है, इसमें सिर्फ सेवन एक्स और फाइव जेड पे बात होगी, यहाँ कोई multiplication नहीं है, एक्स और जेड अब माइनस हो रहे हैं तो क्या कंडीशंस होंगी इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा, ये आपके लिए छोड़ रहे हैं, you can do, ठीक है। तो ये थे बच्चे आज का लेक्चर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने निपटा लिए हैं। अब आपका काम है इस एक्सरसाइज 3.2 के नोट्स बनाना प्रॉपर, और अगर कोई प्रॉब्लम आती है किसी भी क्वेश्चन में तो मैसेज करना, मैं उसका वीडियो भी बना दूंगा। एंड द लास्ट, एग्जाम्पल्स मत छोड़ना इस एक्सरसाइज की या किसी भी एक्सरसाइज की जो हमारी चल रही है वो सॉल्व होती हैं, क्योंकि एक्सरसाइज हमने कर ली तो एग्जाम्पल्स हो ही जाएंगी, तो एग्जाम्पल्स मत छोड़ना, एग्जाम्पल्स भी कर लेना। फिर भी दिक्कत आती किसी एग्जाम्पल में तो बताना, we will solve. Okay my dear students, हमारा चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है, ठीक है, चैप्टर नंबर थ्री जिसका क्या नाम है, मैट्रिक्स, और you can say matrices. इससे पहले हमने transpose, symmetric and skew symmetric, इन तीनों का डेफिनेशन अंडरस्टैंड किया था और transpose की हमने कुछ प्रॉपर्टीज कर ली थी। तो इन transpose, symmetric and skew symmetric पे बेस्ड हमारी एक एक्सरसाइज है थ्री पॉइंट थ्री NCERT में, उसको आज हम कंप्लीट करेंगे इस लेक्चर में।
और उस एक्सरसाइज से पहले आपकी NCERT में ही 3.3 से पहले दो थ्योरम्स हैं जिनका प्रूफ आपके NCERT में भी गिवन है। तो पहले हम उन दोनों थ्योरम्स का प्रूफ करेंगे क्योंकि वो बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है प्रूफ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने थ्योरम 1 का स्टेटमेंट लिखा हुआ है, कह रहे हैं for any square matrix A with real entries then A plus A transpose is symmetric and A minus A transpose is skew symmetric matrix. बड़ा ही सिंपल स्टेटमेंट है कि कोई भी square matrix अगर आप उसमें उसी का transpose प्लस करते हैं तो जो रिजल्ट आएगा वो एक symmetric matrix होगी और माइनस करने पर skew symmetric, इसका प्रूफ करना है, ठीक है। बहुत सिंपल प्रूफ है, ध्यान से आपको समझना है, ठीक है। आप कंसीडर कर लें, let A be any square matrix, मान लो ए कोई square matrix है एंड ए transpose यानी A dash be its transpose, ठीक है। दो बातें आप लेट कर लें, बी इट्स transpose, ठीक है। अब आप नोटिस करें, ध्यान रखें कि आने वाले टाइम में भी जब आप कोई भी क्वेश्चंस कर रहे हैं जिसमें लिखा गया है कि इसको symmetric प्रूव करो या फिर बोला गया इसको skew symmetric प्रूव करो, तो उसकी शुरुआत आपको कहाँ से करनी है, उसके transpose से। जैसे मानो ऐसे एग्जाम्पल लेता हूँ, मानो आपको कोई matrix दे दिया P, बोल रहा है इसको symmetric प्रूव करो, तो आपने शुरुआत कहाँ से करनी है, P डैश से, यानी P transpose से शुरुआत करनी है, आगे जो कैलकुलेशन चलेगी उसको चलने दो। तो कभी भी symmetric skew symmetric प्रूव करना है तो आपकी शुरुआत transpose से होनी चाहिए, क्योंकि symmetric का क्या डेफिनेशन है वो तो आपको बताया। symmetric का डेफिनेशन है कि किसी matrix का transpose अगर उसी के इक्वल आ जाए तो वो symmetric होता है। तो इसका मतलब जिसको symmetric प्रूव करने के लिए बोल रहा है तो उसके transpose से शुरुआत करो और उसको सिंप्लीफाई करो और देखो वो उसके बराबर बैठ रहा है कि नहीं बराबर बैठ रहा है। तो इसी तरह से skew symmetric में भी transpose से शुरुआत करनी, बस ये ध्यान रखें। अब यहां पर हमें बताया गया है A प्लस ए transpose को symmetric बताना है, तो आप क्या करो, A प्लस ए transpose के होल transpose से इसकी शुरुआत करेंगे, सिंपल। बस ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि आने वाले टाइम में कुछ और भी प्रॉपर्टीज आपको मिलेंगी तो उसमें आपने भूल नहीं जाना है कि इसकी शुरुआत कैसे करें। तो इसमें दिक्कत यही आती है बच्चा, अरे शुरुआत कैसे करें, अरे शुरुआत क्या करनी है कि symmetric या skew symmetric में transpose से शुरुआत करनी है, ये याद रखें। तो भाई देखो ये हमने लेट कर ली। नाउ किसको बताना है symmetric, A plus A transpose को symmetric प्रूव करना है, तो भैया इसके transpose से शुरुआत करो, बस ये कहा बता रहा हूं मैं आपको। तो A प्लस ए transpose का होल transpose को सिंप्लीफिकेशन कैसे करेंगे सर, ये तो अलग अलग transpose हो जाएगा, वो तो प्रॉपर्टी आपने सीख रखी है, ए प्लस बी का होल transpose क्या होता है, A transpose plus B transpose, that you know. तो इसलिए अलग अलग transpose हो गया। अब और सिंप्लीफाई कर रहे हैं, ए transpose ऐसे लिखा, ए transpose का transpose, ये भी transpose की प्रॉपर्टी में हमने डिस्कस किया था, किसी matrix का दो बार transpose करो वापस वही matrix आ जाएगी, वापस ही आ जाएगा। अब addition is commutative in matrix, तो आप ए transpose प्लस ए को आप ऐसे लिख सकते हैं A plus A transpose. Proof हो भी गया, क्या पता चला, देखो क्या कर दिया भाई, जिसका आपने transpose लिया था, जिसका आपने transpose लिया था उसको उसी के इक्वल प्रूव कर दिया ना। यानी कोई matrix थी लेट it be P, उसका transpose आपने उसी के इक्वल प्रूव कर दिया, तो यानी पी क्या हुई, सिमेट्रिक हुई, बस इतना सा प्रूफ है। तो इसके आगे you can write therefore A plus A transpose का whole transpose is equal to A plus A transpose, therefore A plus A transpose is what, symmetric matrix, that's all. तो ये छोटा सा प्रूफ है। इसी तरह से skew symmetric का। नाउ अब skew symmetric किसको बताना है, ए माइनस ए transpose, यानी कोई भी square matrix है उसमें से उसका transpose माइनस करते हो तो जो न्यू matrix आएगी वो skew symmetric होगी। तो skew symmetric का डेफिनेशन पता होना चाहिए कि किसी matrix का transpose उसी के नेगेटिव के इक्वल अगर आ गया तो वो skew symmetric होती है। तो बस इसको करना है। तो क्या बोला, symmetric या skew symmetric के लिए transpose से शुरुआत करनी, तो इसके transpose से शुरुआत करो जिसको skew symmetric बताना है। ए माइनस ए transpose का होल transpose से आप शुरुआत करेंगे और देखेंगे क्या ये अपने ही नेगेटिव के इक्वल आती है। फिर आपने प्रॉपर्टी लगानी transpose की, अलग अलग आप इसको transpose कर सकते हैं। उसके बाद ए transpose का transpose सर ए ही होता है। उसके बाद देखें ए माइनस ए transpose लिखा हुआ यहाँ पर और यहाँ पर ए transpose माइनस ए लिखा हुआ, तो बराबर तो लग नहीं रहा है। तो ऐसा हम करेंगे यार, इसमें से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो भैया ए पहले आ जाएगा, ये ए transpose बाद में हो जाएगा। तो आप देखें यहाँ पर ध्यान से कि आप क्या चीज़ प्रूव कर चुके हैं। आप ये प्रूव कर चुके हैं ए माइनस ए transpose का whole transpose is equal to what, minus of A minus A transpose, यानी किसी matrix का transpose आपने उसी के इक्वल कर दिया है माइनस टाइम। तो यही तो डेफिनेशन है skew symmetry की, that's all. Therefore A minus A transpose is skew symmetric matrix. आते समझ। तो ये है छोटी सी एक theorem, theorem number one exercise 3.3 से पहले ये थ्योरम आपके NCERT में गिवन है, उसका प्रूफ हमें कर लेना चाहिए। इन फ्यूचर भी आप याद रखो, किसी भी square matrix में उसका transpose प्लस करोगे तो रिजल्ट है वो symmetric होता है, किसी भी square matrix में उसका transpose माइनस करो तो वो skew symmetric होता है। याद रखना entries उसकी रियल होनी चाहिए। आगे बढ़ जाते हैं।
नेक्स्ट है थ्योरम नंबर टू, ये भी कुछ ऐसी ही है, रिजल्ट मतलब ऐसे ही प्रूफ करना है। स्टेटमेंट पढ़ो, देखो क्या लिखा हुआ है। कह रहे for any square matrix, any square matrix can be express as a sum of symmetric and a skew symmetric matrix. कह रहे कोई भी square matrix है, चाहे वो symmetric है या नहीं है, कोई भी square matrix है, उसको आप ब्रेक कर सकते हो in two matrices. You can break that matrix in two matrices, one is symmetric and another is skew symmetric. Example के तौर पर मैंने यहीं कहीं पे लिखा फाइव, तो फाइव को you can break like this, three plus two, तो five can be expressed as a sum of three and two, तो थ्री और टू को प्लस करोगे फाइव ही आएगा। इसी तरह से कोई भी square matrix है, कोई भी square matrix है किसी भी order की, two by two, three by three ले लो, मानो थ्री बाई थ्री लेते हैं, one two three four five six seven eight nine, क्या ये इस वक्त symmetric है? नो। क्या skew symmetric है? नो। तो कोई भी square matrix को you can break into two matrices, यानी आप इसको ब्रेक कर सकते हो सम ऑफ टू मैट्रिसेस। जैसे मैंने लिख दिया ये मैट्रिक्स इस और इस मैट्रिक्स का सम है। ये मैट्रिक्स क्या है? इन दोनों में से एक मैट्रिक्स symmetric होगी और एक मैट्रिक्स skew symmetric होगी, बस ये प्रूव करना है। अब यहां पे थ्योरम में आपने क्या करना है, एग्जाम्पल नहीं लेनी है, इसको इन जनरल प्रूफ करना है। एग्जाम्पल जब लेंगे तो इसका मतलब आप उसको वेरीफाई कर रहे हो, तो वो थ्योरम का प्रूफ नहीं होता है, ये ध्यान रखें। बहुत से बच्चे इसमें गलती करते हैं, थ्योरम एज ए क्वेश्चन आया होता है, वहां कोई मैट्रिक्स तो आपको गिवन नहीं होती, बस ये स्टेटमेंट होती है, तो बच्चा खुद से एग्जाम्पल ले लेता है, वो गलत होएगा। एग्जाम्पल वाला करेंगे तो वो वेरिफिकेशन होगा, वो एज ए क्वेश्चन बन जाएगा। तो हम थ्योरम का प्रूफ करने वाले हैं, तो आपको इसको प्रूफ को कैसे करना है, कोई एग्जाम्पल सेट नहीं करनी, जस्ट यही लिखना है कि let A be any square matrix, ठीक है, और A dash be its what, be its transpose, जैसे पीछे अभी लेट किया। अब आप कैसे बताओगे कि जो मैट्रिक्स है, कोई भी square matrix, वो sum of symmetric and skew symmetric है। जैसे मैंने फाइव की एग्जांपल दी, थ्री प्लस टू तो दिख रहा है ना, थ्री और टू को प्लस करके फाइव आएगा। ऐसे ही आपको क्या करना है, बड़े ही चालाकी से, बड़े ही चालाकी से आपने ए को रिप्रेजेंट करना है, उसको लिखना है इस तरह से कि वो दो चीजों का सम हो, लेकिन सम करके वापस ए ही बननी चाहिए। मतलब ऐसे लिखना है जैसे मैंने फाइव को लिखा हुआ, देखो कैसे आपको ऐसे लिखना है, half A plus A transpose, इसमें प्लस करना है half A minus A transpose. Sir ये क्या लिख दिया, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, इस एक्सप्रेशन और इस एक्सप्रेशन को अगर मैं प्लस करता हूं क्या ए बनेगा? यानी ए को ब्रेक करके लिखा है मैंने और कुछ नहीं किया है। जैसे मैंने फाइव को ब्रेक करके लिखा है थ्री प्लस टू।
Half A half A A हो जाएगा, half A transpose half A transpose, जो हाफ ए transpose है वो माइनस का है, कैंसिल हो जाएगा, यानी इसकी जो टोटल कैलकुलेशन आएगी वो तो ए ही होगी, यानी ए को हम ऐसे लिख सकते हैं सिंपल, जैसे फाइव को लिख सकते हैं थ्री प्लस टू। ओके, अब आप ध्यान दें कि ए को मैं ब्रेक कर चुका हूं और अब, अब अभी अभी आपने थ्योरम वन किया है, तो ए प्लस ए transpose क्या होता है, symmetric होता है कि नहीं होता है, और ए माइनस ए transpose क्या होता है, skew symmetric होता है। और कोई भी कांस्टेंट जैसे वन बाई टू लगा है वो किसी matrix की सिमेट्री को डिस्टर्ब नहीं कर सकता है, ना ही skew सिमेट्री की उसको डिस्टर्ब कर सकता है, skew सिमेट्री को, कांस्टेंट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बस यही तो प्रूव करना है कि this matrix is can be express as a sum of symmetric and skew symmetric. तो भाई ये symmetric दिख रहा है और ये skew symmetric दिख रहा है, लेकिन क्या है कि इसको थोड़ा प्रूफ करके बताओ, जैसे अभी अभी हमने पीछे किया है, तो जहाँ यहीं पे नहीं छोड़ देना है, आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। ऐसे करो, इसको नाम P दे दो, इसको नाम Q दे दो और बता दो सर P क्या ले लिया आपने, आपने P ले लिया half A plus A transpose और Q ले लिया half A minus A transpose. वैसे तो थ्योरम वन का मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन थ्योरम वन का यूज़ नहीं करूँगा तो पूरा वापस वही एक्सप्लेन कर दूंगा जैसे थ्योरम वन में मैंने प्रूव किया है। तो अभी तक क्या है, ए को ब्रेक कर दिया, ए को लिख दिया P plus Q, P ये है और Q ये है। अब आप उठाओ P को, symmetric बताना है P को, symmetric बताना है P को, तो मैंने क्या बोला, कहाँ से शुरुआत करो, P transpose से शुरुआत करो। तो P transpose का मतलब हो गया half A plus A transpose का होल transpose, क्योंकि इसी को तो P माना है हमने। इसको सिंप्लीफाई करते जाओ, वन बाई टू कांस्टेंट है उसको बाहर लेके आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब वापस प्रॉपर्टी लगाओ सर, इसका transpose और इसका transpose, फिर और सिंप्लीफाई करते जाओ, half sir A transpose, sir A transpose का होल transpose सर जी ए ही होता है, addition is commutative, A को पहले लिख लो, सर लिख लिया। अब half A plus A transpose क्या था, यही तो पी था, यही तो पी था, इसका मतलब आपने प्रूव कर दिया P transpose equal to P, तो इसका मतलब जो पी है वो क्या है, symmetric है। पी क्या है, symmetric matrix है। तो पहले पार्ट को आपने प्रूफ कर दिया कि वो symmetric है, अब दूसरे पार्ट को बताना है कि वो skew symmetric है, यानी उसको हमने क्यू लिया हुआ है, क्यू transpose से हम शुरुआत करेंगे। अब जैसे थ्योरम वन में किया है वैसे ही चलेगा। तो क्यू का ले लिया मैंने transpose, हाफ transpose से बाहर लेके आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें फिर हम प्रॉपर्टी लगाएंगे transpose की, इसको अलग अलग transpose डाल देंगे, फिर आपके पास Q transpose half sir A transpose, A transpose का transpose सर ए हो गया, ठीक है, ए transpose का transpose ए हो गया। सर ये तो बराबर नहीं आ रहा है क्यू के, अरे माइनस लो ना, कॉमन ले लो, माइनस कॉमन, तो क्या बैठा ए माइनस ए transpose आ गया माइनस। अब ये जो half A minus A transpose ये कौन है, ये तो क्यू ही था, तो इसका मतलब क्यू transpose, क्यू transpose आपने प्रूव कर दिया माइनस क्यू के इक्वल, तो क्यू क्या हुआ sir, Q is what, Q is what, Q is skew symmetric, therefore Q is skew symmetric. यही तो प्रूव करना था। Therefore A can be expressed as a sum of P and Q, where P is symmetric and Q is skew symmetric. छोटा सा प्रूफ है, थ्योरम वन से ही रिलेटेड है। थ्योरम वन अगर समझ में आ गई तो इसका प्रूफ आराम से समझ में आ ही जाएगा, क्योंकि वही चीज़ उसमें हम कर रहे हैं। तो ये थ्योरम वन एंड थ्योरम टू दोनों को अच्छे से करना है, एग्जाम में ये पूछे जाती हैं। अब हम बढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.3 की तरफ। हर एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिन क्वेश्चंस में बच्चों को दिक्कत आती है वो हम निपटाएंगे, और जो इजी वाले क्वेश्चंस हैं उनको हम आराम से कर सकते हैं। देखो जैसे क्वेश्चन नंबर वन लिखा है, find the transpose of each of the following matrices. तो क्या आप transpose नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, यू आर वेरी इंटेलिजेंट। कैसे? अरे भाई इसका transpose कर दो, ये कॉलम में लिखा है इसको रो में लिख दो, इसका transpose कर दो, इसका transpose कर दो। ये मैंने सिखा रखा है that you can do. Question करते हैं जिसमें बच्चों को डिफिकल्टी आती है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्या है, दोनों को प्लस करना है पहले, फिर transpose करना है, लेफ्ट साइड आ जाएगी, अलग अलग transpose करके प्लस करना है, बस ये दोनों बराबर आ जाएंगे, ऐसा माइनस में भी है, ठीक है। ये प्लस माइनस के क्वेश्चन है, ये आप सेल्फ स्टडी में निकालो इनको, ये भी वैसा ही है। हाँ, इसमें हो सकता है बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है, है बहुत ईजी है बट कई बार कंफ्यूजन आ जाती है कि सर हमें फाइंड करना है ए प्लस टू बी का होल transpose, लेकिन सर ए तो गिवन ही नहीं है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, आपको ए transpose तो गिवन है ना, minus two three one two, तो आप क्या करें, ए transpose का वापस transpose कर दें, यानी minus two three one two, ठीक है, यानी इस matrix का आपने transpose कर दिया। तो अभी अभी मैंने आपको बताया किसी matrix का दो बार transpose करेंगे तो वो क्या होगा सर, वो तो ए ही होगा। तो माइनस टू थ्री और वन टू, तो ए को बना लिया, ठीक है, ए खुद तैयार की हमने transpose की प्रॉपर्टी से। अब जो आपको फाइंड करना है वो ए प्लस टू बी है और उसका transpose है, तो पहले आप ए प्लस टू बी को फाइंड कर लो। सर ए आपने निकाल के दिया minus two one three two, sir two time sir B हमें गिवन है minus one zero one two, करो उसको सिंप्लीफाई, माइनस टू, पहले आप इसका टू मल्टीप्लाई कर दे अंदर, minus two zero it is two four, करो simplify, A plus two B कितना आएगा sir, minus two minus two sir minus four one sir one three sir two five sir two और फोर सर सिक्स आ गया। अब इसका transpose पूछ रहा है, अरे भाई कर दो इसका transpose, interchanging of rows and column, minus four one यहाँ आएगा, फाइव सिक्स आ जाएगा, दैट्स ऑल। आते समझ बेटा, काफ़ी सिंपल है, कंफ्यूज करता है इस ए transpose की वजह से कि सर ए तो दिख नहीं रहा, बस ऐसे फाइंड कर लेना, ठीक है, इजी क्वेश्चन है इसमें। अब ये क्वेश्चन है multiplication का है, ठीक है, ये मैं करके दे दूंगा। जब मैंने multiplication सिखाई थी तब भी मैंने इस टाइप के क्वेश्चन आपको करवाया था, लेकिन यहाँ transpose भी है तो इसको हम करेंगे। देखो फर्स्ट पार्ट को उठाते हैं। अब फर्स्ट पार्ट में ए matrix आपकी कॉलम matrix है और बी matrix आपकी रो matrix है, ठीक है, और हमें फाइंड करना है ए बी का whole transpose equal to B transpose and A transpose. ये transpose की प्रॉपर्टी है, ये मैंने आपको transpose की जब डेफिनेशन बताई थी उसमें मैंने आपको ये सिखा रखा है, इसको रिवर्सल लॉ बोलते हैं। तो बस इसको आपने वेरीफाई करना है इस एग्जाम्पल की हेल्प से। तो सबसे पहले आप क्या करें, लेफ्ट साइड को कैलकुलेट करने के लिए पहले ए बी फाइंड करें। सर ए कितना है, वन माइनस फोर थ्री, सर बी कितना है, माइनस वन टू वन। तो you can multiply row with column, row with column, row with column. Multiplication में अभी आप एक्सपर्ट हो चुके हैं। देखें रो विद कॉलम, अब देखो मल्टीप्लाई कर रहे हो, multiplication पॉसिबल है या नहीं ये भी देखा करो, और जो न्यू मैट्रिक्स आनी उसका order क्या है, मैं वापस आपको रिवाइज करवा देता हूँ। देखो ए मैट्रिक्स का order कितना है सर, इसमें थ्री रोज हैं और वन कॉलम है, यानी इसका order है थ्री बाई वन। जो बी मैट्रिक्स है इसका एक ही रो है और थ्री कॉलम्स हैं, एक ही रो है थ्री कॉलम, multiplication पॉसिबल है क्योंकि कॉलम और रोज बराबर है इनकी। और न्यू मैट्रिक्स का order कितना आएगा, थ्री बाई थ्री, यानी ये जो मैट्रिक्स मैं बना रहा हूँ ये थ्री बाई थ्री की आएगी, तो इसलिए गलत मत करना। तो row with column sir minus one, row with column sir two, row with column one, row with column four, row with column minus eight, row with column minus four, row with column minus three, row with column six, row with column three, that's all. आ गया ए बी। अब लेफ्ट साइड देखो क्या लिखा हुआ है, ए बी का होल transpose. तो ये जो आपकी लेफ्ट साइड है ये है ए बी का होल transpose. तो भाई transpose कर दो इसको, माइनस वन टू वन, जो रो है उसको कॉलम में लिखना है, four minus eight minus four, minus three six and three, that's all. तो ये आपने लेफ्ट साइड को फाइंड कर लिया ए बी का होल transpose. अब आप राइट साइड देखें क्या है, B transpose into A transpose. B transpose को पहले लिखना है, बी transpose को जो आपकी बी transpose को पहले लिखना है, ए transpose को बाद में लिखना। अब बी transpose क्या होगा सर, बी है minus one two one, row में लिखा है ना माइनस वन टू वन, ये कॉलम में हो जाएगा। अब जो कॉलम में लिखा है वो रो में हो जाएगा, ये कॉलम में लिखा है one minus four three, one minus four three, ठीक है। बी transpose पहले लिखा है, ए transpose बाद में लिखा। इसको अब मल्टीप्लाई करो, फिर से order आपका थ्री बाई थ्री का ही आएगा। बस ये देखना है कि क्या वही आता है जो left side I, minus one into one sir minus one, minus one into minus four sir four, sir it is minus three, row with column sir two, row with column sir minus eight, row with column sir six, row with column one sir row with row with column minus four, row with column is three. This is your second. अब देखो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या बराबर है, क्या बराबर है, ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose, क्या आया चेक करते हैं। Minus one four minus three, minus one four minus three, first row same है, two minus eight six, two minus eight six, ठीक, इसका है one minus four three, one minus four three, तो बिल्कुल सही है भाई। इसको रिवर्सल लॉ बोलते हैं, एज ए प्रॉपर्टी है ये transpose की, ये कभी भी कहीं पर भी आप यूज कर सकते हो। बस ध्यान रखना ए बी का जो होल transpose है, A transpose into B transpose नहीं होता, B transpose into A transpose होता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में भी पूछा जाता है। सेकंड पार्ट आप कर लेना बेटा, ठीक है। Question number five.
अच्छा क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी काफ़ी इजी है। transpose और ए को मल्टीप्लाई करना है, वो आई आएगा, कुछ matrix हमें दे रखी हैं। ट्रिग्नोमेट्री वाला पार्ट है तो एक पार्ट मैं आपको करके दिखा देता हूँ। फर्स्ट पार्ट तो A transpose into A, A transpose बोले तो जो गिवन matrix आपकी है इसका transpose लिखो, कॉस अल्फा साइन अल्फा, ठीक है, वो जो रो है उसको कॉलम में लिखना है, ठीक है, रो को कॉलम में लिखना है, transpose पहले लिखना, बस ये याद रखना। ये रो है कॉस अल्फा साइन अल्फा, इसको कॉलम में लिख लिया, फिर दूसरी रो जो है माइनस साइन अल्फा और इसको कॉलम में लिख लिया, ठीक है, transpose हो गया। अब लिखो ए matrix को, सर ए matrix हमारी है cos alpha sine alpha minus sine alpha and cos alpha. Okay dear, अब क्या करो, क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो row with column. Sir it is cos square alpha, first with first second with second plus sine square alpha, ठीक है बेटा। फिर row with column, sir cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha, फिर रो विद कॉलम नीचे आ जाओ, तो सर ये sine alpha cos alpha minus cos alpha and sine alpha, फिर row with column, sir it is sine square alpha plus cos square alpha, ठीक है बेटा। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दो, cos square alpha plus sine square alpha क्या होता है सबको पता है सर जी वन होता है, ठीक है। ये दोनों टर्म सेम है, कैंसिल हो गई सर, zero आ गया। ये दोनों टर्म सेम है सर, कैंसिल हो गया, अपोजिट साइन सर zero आ गया। Sine square alpha plus cos square alpha फिर वन बना हुआ, तो ये कौन है, आइडेंटिटी, यही तो प्रूव करना था, बहुत सिंपल है। सेकंड पार्ट प्लीज बच्चे कर लेना, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ कह रहा है show that the matrix A is symmetric. तो मैंने क्या सिखाया, किसी को भी symmetric प्रूव करना है तो उसके transpose से शुरुआत करनी, किसी को भी skew symmetric प्रूव करना है उसके transpose से शुरुआत करनी है। तो दोनों पार्ट में एक को symmetric है दूसरे को skew symmetric है, तो skew symmetric वाला पार्ट मैं आपको करके दिखाता हूँ। It is second part, question number seventh का सेकंड पार्ट। हमें matrix दे रखी है zero one minus one minus one zero one one minus one and zero. कह रहा है ये जो है skew symmetric है। वैसे तो वो दिख रही है जब आपको डेफिनेशन सिखाई थी कैसे देखना होता है, जो रो है वही कॉलम है विद अपोजिट साइन, जो रो है वही कॉलम है विद अपोजिट साइन, जो रो है वही कॉलम है विद अपोजिट साइन, ठीक है। और डायगोनल एलिमेंट सारे zero होते हैं skew सिमेट्री में है, तो ये skew symmetric है, लेकिन प्रूव करना है, प्रूव क्या करना है, अरे भाई इसका transpose करो, इसका transpose करो, करो transpose, रो को लिखो कॉलम में zero one minus one, column में आ गया, row with column, row with column, ठीक है, रो को कॉलम में लिख दिया, रो को कॉलम वन माइनस वन zero हो गया transpose. क्या ये जो matrix आई और ये जो matrix सेम है? नहीं है, अभी तक सेम नहीं है, तो क्या करें, अरे इसमें से आप माइनस लो कॉमन, ए transpose जो आपने निकाला, सभी एलिमेंट में से माइनस ले लो कॉमन, लो माइनस कॉमन, जीरो तो जीरो रहेगा, माइनस वन का वन हो जाएगा, उस वन का माइनस वन हो जाएगा, इस वन का वन हो जाएगा, जीरो का जीरो रहेगा, माइनस वन का वन हो जाएगा, माइनस वन का वन हो जाएगा, वन का माइनस वन हो जाएगा और ये जीरो। अब बताओ ये जो माइनस के बगल में मैट्रिक्स आपको दिख रही है, क्या ये ए मैट्रिक्स है, क्या ये ए मैट्रिक्स है? ध्यान से देखो, तो यहाँ पे साइन चेंज नहीं किया, यहाँ साइन चेंज हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, ओके। तो zero one minus one minus one zero one one minus one zero, बिल्कुल ये तो ए आ गई। तो इसका मतलब हो गया कि यार जो ए transpose है वो माइनस टाइम ए है, तो ये किसका डेफिनेशन है, skew symmetric का। तो this is skew symmetric matrix, बस यही प्रूव करना है, symmetric कर लेना, बहुत सिंपल है। एट्थ क्वेश्चन, ये थ्योरम वन है, ठीक है, एट्थ क्वेश्चन थ्योरम वन, उसमें एग्जाम्पल नहीं होती, इसमें एग्जाम्पल है, तो ये आराम से हो जाएगा। ए और ए transpose करके उनको प्लस कर दो, symmetric matrix आएगी, और ए और ए transpose माइनस करो, वो skew symmetric आएगी, ठीक है। That you can do, बड़ा सिंपल है। अब इसी से रिलेटेड जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो मैं आपको करवाता हूँ, वो इसमें कवर हो जाएगा। जैसे ये नाइन्थ क्वेश्चन है, इस इसमें जो पूछा हुआ ना half A plus A transpose और half A minus A transpose, ठीक है, वो आपका कवर हो जाएगा अभी, वो कवर होगा इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टेंथ में। अब देखो कैसे कवर होगा। जो आपने थ्योरम टू किया, sum of symmetric and skew symmetric, any square matrix can be express as a sum of symmetric and, वहां उसको इन जनरल किया, कोई एग्जाम्पल नहीं ली। अब यहाँ पर टेंथ क्वेश्चन में एग्जाम्पल्स हैं, तो कोई भी मैट्रिक्स उठाओ और जैसे आपने थ्योरम टू किया है बिल्कुल वैसे करना है, बस आपने उस ए मैट्रिक्स का अब ये वैल्यू ले लेना है, कोई भी एक मैट्रिक्स। तो हम इसमें let us take third part, ठीक है, थर्ड पार्ट लेते हैं, three three minus one, A matrix ले लेते हैं, थ्री थ्री, कोई भी आप अपने से कोई भी square matrix ले सकते हो, ज़रूरी नहीं यही लेनी है, कुछ भी आप ले सकते हो, ठीक है, कोई भी आप नंबर यहाँ रख लो, रियल entries लेना बस, minus four minus five and two, minus four minus five and two. अब हमें प्रूव करना है this matrix can be expressed as a sum of symmetric and skew symmetric, ये हमें प्रूव करना है। बड़े आराम से हो जाएगा प्रूव। सबसे पहला स्टेप मैंने आपको क्या बताया कि आप ए को कैसे लिख सकते हो, वो आपने समझना है। आप ए को लिख सकते हो half A plus A transpose, half A minus A transpose. ये है आपका फर्स्ट स्टेप कि ए को you can write like this, जैसे फाइव को you can write how, three plus two तो फाइव होता है, तो ए को you can write like this. अब इसमें ये जो पार्ट है पहला वाला, इसको उठाओ, सिंप्लीफाई करो, जो मैट्रिक्स आएगी वो symmetric होगी। इसको उठाओ, सिंप्लीफाई करो, जो मैट्रिक्स आएगी वो skew symmetric होगी। एग्जाम्पल आपको ये चलानी है साथ में।
ठीक है, अब देखो सबसे पहले आप फर्स्ट पार्ट को उठाएं, half A plus A transpose को। इसका कुछ नाम भी रख सकते हैं आप, पी क्यू कुछ भी रख सकते हैं, फिलहाल मैंने नहीं रखा नाम तो कोई दिक्कत नहीं। हाफ ए को लिखो three three minus one minus two minus two one minus four minus five two, ठीक है। इसके साथ लिख दो इसका transpose three three minus one minus two minus two one minus four minus five two. A और उसका ट्रांसपोज मैं प्लस कर रहा हूं, करो plus three three sir six, three three six three two sir one हो जाएगा, minus one sir minus five आएगा, माइनस टू सर वन आ जाएगा, माइनस टू सर माइनस फोर आ जाएगा, वन सर माइनस फोर आ जाएगा, minus four three sir minus one आ जाएगा, minus four one sir minus four आ जाएगा, सर टू टू फोर आ जाएगा। हाफ को अंदर इंटू कर दो, इसको क्यों बाहर रखना है, कर दो इंटू अंदर। थ्री वन बाई टू, फिर आगे माइनस फाइव बाई टू, ठीक है, फिर आगे one by two minus two, फिर माइनस टू, हाफ इंटू कर रहा हूँ अंदर, ठीक है, minus one by two minus two and two. ये जो आपने मैट्रिक्स बनाई ये सिमेट्रिक होनी चाहिए। देखने में तो आपको दिख रही है, उसका मैंने आपको ट्रिक बता रखा है, जो रो है वही कॉलम है, देखो है, जो रो है वही कॉलम है, बिल्कुल है। फाइव बाई टू, यहाँ फाइव बाई टू है, माइनस फोर, यहाँ फाइव आएगा, आई एम वेरी सॉरी, ये four and this five by two, ठीक है। जो रो है वही कॉलम है, जो रो है वही कॉलम है, यहाँ पर जो रो है वही कॉलम है, बिल्कुल जो रो है वही कॉलम है। सिमेट्रिक तो ये है, लेकिन इसको आपने एक बार ट्रांसपोज करके भी दिखाना उसको। कैसे सर, इसका ले रहा हूं मैं ट्रांसपोज, बोले तो इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले रहे हो तो वो वही तो आएगी, three one by two minus five by two, क्योंकि जो रो है वही तो कॉलम है, ट्रांसपोज करके वो वही आ जाएगी वापस, minus five by two minus five by two minus two and two, तो is equal to half A plus A transpose का, दैट्स ऑल, इसके बराबर आ गया। तो आपने प्रूफ कर दिया, आपने प्रूफ कर दिया कि half A plus A transpose is symmetric, is symmetric matrix, ये आपने प्रूव कर दिया। ओके, पहला पार्ट हो गया। अब आपका जो दूसरा पार्ट है ए माइनस ए ट्रांसपोज, इसको उठाना है, हाफ यहाँ लिखनी ए मैट्रिक्स, यहाँ लिखनी ए ट्रांसपोज मैट्रिक्स, लिखो A matrix three three minus one, three three minus one minus two minus two one and minus four minus five two, minus four minus five, यहाँ लिखो transpose three three minus one minus two minus two one minus four minus five and two, करो दोनों को माइनस जल्दी से, ये skew symmetric आनी चाहिए। थ्री में से थ्री, देखो डायगोनल एलिमेंट पहले ही जीरो आ गया, ठीक है, वो तो आना ही था। थ्री माइनस थ्री सर ये फाइव हो गया, plus two minus one plus four sir ये थ्री आ गया, minus two and minus three sir ये माइनस फाइव आ गया, डायगोनल फिर जीरो हो गया, फिर आ गया वन एंड प्लस फाइव हो जाएगा, तो ये सिक्स बन गया। फिर माइनस फोर, फिर प्लस वन, सर ये माइनस थ्री आ गया। फिर माइनस फाइव माइनस वन, सर ये माइनस सिक्स आ गया, डायगोनल फिर जीरो आ गया। हाफ को भी इंटू कर दो अंदर, हाफ को भी इंटू कर दो, zero, five by two, three by two, फिर हाफ इंटू कर रहे हैं फाइव बाई टू जीरो, फिर यहाँ पे थ्री, फिर minus three by two, minus three and zero. अब ये जो matrix है ये skew symmetric होनी चाहिए, क्या है? बिल्कुल है, वो तो देख रहे, देख रहे हैं आप। जो रो है वही कॉलम है विद अपोजिट साइन, जो रो है वही कॉलम है विद अपोजिट साइन, जो रो है वही कॉलम है with opposite sign. Skew symmetric तो है ही है, लेकिन इसको प्रूव कैसे करना है? अरे इसका transpose करो, इसी के इक्वल आएगा माइनस टाइम, तो वो आपको करके दिखाना पड़ता है। हाफ ये जो आपने लिया है इसका कर रहे हैं transpose, इसका transpose बोले तो इसका transpose हो रहा है, ठीक है। तो जैसे transpose किया zero, five by two, three by two यहाँ पर आ जाएगा, minus five by two, zero और थ्री यहाँ पर आ जाएगा, minus three by two, minus three और जीरो यहाँ पर आ जाएगा। ओके डियर, transpose कर दिया। क्या ये इसके इक्वल आ रहा है? सर नहीं आ रहा, क्या करेंगे? अरे इसमें से ले लो माइनस कॉमन, यहाँ पर ले रहा हूँ, इसमें से ले लिया मैंने माइनस कॉमन। तो जैसे ही मैंने हर एक एलिमेंट में से माइनस लिया कॉमन, यहाँ बैठेगा zero, five by two, three by two, यहाँ पे माइनस फाइव बाई टू, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे थ्री, फिर माइनस लिया common, minus three by two, sir minus three zero. अब ये जो matrix आई, ये जो matrix आई, क्या वो यही matrix है? देख लो, देख लो, वही matrix है। इसका मतलब आपने क्या कर दिया, आपने कर दिया half A minus A transpose का whole transpose is minus time half A minus A transpose. इसका मतलब जो one by two A minus A transpose है is what, is what skew symmetric matrix, that's all. तो हमने तो यही बताना था ना कि A is a sum of symmetric and skew symmetric. तो पहले पार्ट को आप क्या बता चुके हो, symmetric, और दूसरे पार्ट को आप क्या बता चुके हो, skew symmetric. बस एग्जाम्पल से आपने ये करके दिखा दिया, that's all. और एंड में आपका एक लास्ट काम आपको क्या करना है, लास्ट काम आपको क्या करना है, यहाँ करके मैं दिखाता हूँ कि ये जो half A plus A transpose आया और half A minus A transpose जो आया, यानी ये एक matrix जो आई यहाँ लिखनी है, ये जो matrix आई आपको यहाँ लिखनी है, इन दोनों मैट्रिसेस को आपको प्लस करना होगा। एंड में आपको ये दिखाना पड़ता है जब भी एग्जाम्पल आपके सामने है। दोनों को प्लस करो, प्लस करके जो matrix आएगी, प्लस करके जो matrix आएगी वो ए matrix ही होनी चाहिए, तब आपका ये कंप्लीट क्वेश्चन बनेगा। Every square matrix can be express as a sum of symmetric and skew symmetric. वैसे ये वो ए ही आता है, it is obvious, क्योंकि ये जो है इसका सम तो ए ही होता है, लेकिन जो एग्जाम्पल सेट की है उस एग्जाम्पल के हिसाब से भी आप उन दोनों मैट्रिसेस को प्लस करके दिखाएंगे, जो आपने symmetric बोली, जो आपने skew symmetric बोली, इनको प्लस करके आपको ए बना के दिखाना होता है वहां पर, ठीक है।
आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। देखिए बच्चे, इससे बाद इलेवंथ जो क्वेश्चन है और ट्वेल्थ क्वेश्चन है, ये एमसीक्यू है, आप देख सकते हैं। कह रहे हैं choose the correct answer in exercise 11 and 12। देखो इसमें क्या है, A and B are symmetric matrices of same order, then A B minus B A क्या होगा। देखो यहाँ पर ऑप्शन है skew symmetric होगा, symmetric होगा, आइडेंटिटी होगा या zero होगा। आप ऐसा करें तो zero matrix को आप कैसे चेक करोगे या आइडेंटिटी कैसे चेक करोगे, आपने इसमें कैसे शुरुआत करनी है, आप इसके transpose से शुरुआत करो तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आपने उठाना है A B minus B A, जिसको आपके चेक करना है उसको transpose उसका करो और सिंप्लीफिकेशन करने दो, जाने दो सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। A B minus B A को आपने लिया और उसके transpose से आपने उसकी शुरुआत करनी है। पहली प्रॉपर्टी अलग अलग transpose आप कर सकते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी ए बी का प्रोडक्ट है ना, ए और बी प्रोडक्ट में है, ऊपर होल transpose, तो रिवर्सल लॉ याद करो, इसको आप लिख सकते हो बी transpose ए transpose. फिर बी ए का होल transpose इसको लिख सकते हो आप A transpose B transpose. Okay, क्या A B minus B A का होल transpose अपने ही इक्वल आ रहा है? अभी नहीं आ रहा है। अब हम यहाँ पर एक चीज और अप्लाई करेंगे जो हमें गिवन है। क्या गिवन है? A and B are symmetric matrix, ये दोनों symmetric matrices है। अगर ये दोनों symmetric matrix हैं तो ए transpose ए के बराबर हुआ, बी transpose बी के बराबर हुआ, तो इसकी हम हेल्प लेते हैं। तो ए transpose की जगह आप ए लिख दो, you can write, और बी transpose की जगह बी लिख दो। तो बी transpose की जगह मैंने बी लिख दिया, ए transpose की जगह मैंने ए लिख दिया, ए transpose की जगह मैंने ए लिख दिया, बी transpose की जगह मैंने बी लिख दे दिया। अब क्या करेंगे, बराबर आ रहा है, अभी भी नहीं आ रहा ना, कुछ कैंसिल हुआ कि ये zero बन जाए, कुछ ऐसा भी नहीं हुआ। ऐसा करते हैं माइनस ले लेते हैं कॉमन। जैसे मैंने माइनस लिया कॉमन, ए बी पहले आ गया और बी ए बाद में आ गया। अब देखो A B minus B A का transpose उठाया था, वो A B minus B A ही आ रहा है माइनस टाइम, तो ये किसकी प्रॉपर्टी है? skew symmetry की। तो बताओ कौन सा आंसर हुआ? ए पार्ट। तो ये skew symmetric है। तो कहीं भी ऐसे symmetric skew symmetric कुछ गिवन है और आपको कुछ चेक करना है, उसके transpose से शुरुआत करो, चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। Next is question number 12 भी काफी सिंपल है। हमें गिवन है A plus A transpose is I, ये बहुत अच्छी बात गिवन हमें। Cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha, this is your A matrix. इसका transpose है cos alpha minus sine alpha sine alpha and cos alpha. इन दोनों का सम आई के इक्वल है। आई होता है identity matrix that you know. पहले तो आप इनको प्लस कर लो sir ji, two cos alpha minus sine alpha sine alpha cancel, zero आ जाएगा। आना ही zero था क्योंकि आइडेंटिटी के बराबर है, यहाँ zero ही बैठेगा, यहाँ भी zero बैठेगा, देख रहे हैं आ भी रहा है, और it is two time cos alpha is equal to one zero zero one, ठीक है। Equality of matrices दोनों को आप कंपेयर कर लो, zero zero तो कंपेयर करेंगे नहीं आप, two cos alpha equal to one, two cos alpha equal to one. तो जब आप two cos alpha equal to one लेंगे तो बताओ ना अल्फा कितना होगा, two cos alpha is one. What is cos alpha sir ji? One by two. तो कॉस कितने डिग्री पे वन बाई टू होता है, यानी कितने रेडियन पे वन बाई टू होता है, तो 10th Class में चले जाओ, थर्टी डिग्री पे होता है, फोर्टी फाइव पे होता है, सिक्सटी पे होता है, तो आप बता सकते हैं मेरे को सर जी सिक्सटी डिग्री पे होता है, जिसको आप पाई बाई थ्री बोलते हो। तो alpha is pi by three, that's all. अब देख लो कौन सा ऑप्शन बैठा।
B part is the right option. तो मेरे प्यारे बच्चे, ये थी आपकी एक्सरसाइज 3.3 जो हमने कंप्लीट कर दी है, ठीक है। Now the next is question number 4, जो कि एक प्रॉपर्टी है symmetric skew symmetric की। इसको ध्यान से आपको समझना है, ये इंपॉर्टेंट में आता है, कई बार चुटपुट ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं। क्वेश्चन है, कह रहा है if A and B are symmetric matrices. पहले तो समझ लो दोनों symmetric matrices है, यानी ए का transpose ए के इक्वल है, बी का transpose बी के इक्वल है। आपको ये चीज़ प्रूव करनी है कि ये skew symmetric है। बहुत ईजी है, मैंने आपको समझा रखा है कि symmetric या skew symmetric किसी को प्रूव करना है तो क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट करना है, सोल्यूशन कहाँ से स्टार्ट करना है, उसके transpose से स्टार्ट कर दो। यानी इसको आपको skew symmetric दिखाना है तो आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, we have A B minus B A का होल transpose. बस यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट कर दो, सिंप्लीफाई करना स्टार्ट कर दो, जो गिवन चीज़ है उसकी थोड़ी हेल्प ले लो, अपने आप प्रूफ बनना ही बनना है। तो मैंने लिखा A B minus B A का होल transpose. तो आप transpose की पहली प्रॉपर्टी लगा दी कि आप इन दोनों पे अलग अलग transpose कर सकते हो, पहला स्टेप। उसके बाद ए बी का होल transpose है, ए बी का होल transpose है, तो रिवर्सल लॉ मैंने आपको सिखा रखा है कि जब प्रोडक्ट में ऐसे है तो ये रिवर्स हो जाएंगी मैट्रिक्स नेक्स्ट में, तो ऐसे करेंगे वो transpose अलग अलग हो जाता है। और यहाँ पर भी सेम चीज़, ए पहले आ जाएगा, बी बाद में आ जाएगा और transpose अलग अलग हो जाएगा बाय रिवर्सल लॉ। इसके बाद थोड़ा हमारा दिमाग काम करना बंद कर जाएगा कि आगे हम क्या करें। तो उसके बाद आपने गिवन पे जाना है, ए और बी दोनों symmetric matrices है, तो यहाँ पर आप रीजन लिख सकते हैं कि ए transpose ए के इक्वल और बी transpose बी के इक्वल। बस इतना रीजन लिखना सफिशिएंट होता है, ठीक है, क्योंकि ये symmetric matrices हैं दोनों। तो अब आप क्या करेंगे, थोड़े सा रिप्लेसिंग करो, बी transpose जो है बी लिख लो और ए transpose को ए लिख लो, ए transpose को ए लिख लो, बी transpose को बी लिख लो, that you can write. अब देखें कि जहां से आपने स्टार्ट किया था वैसा ही कुछ बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन मुझे इसमें से माइनस लेना पड़ेगा कॉमन। तो मेरे पास आ गया ए बी माइनस बी। तो ये एक symmetric matrix की, skew symmetric matrix की डेफिनेशन को फॉलो कर गया। क्या किसी मैट्रिक्स का transpose हो रहा है, किसके इक्वल आ रहा है, माइनस ऑफ that. तो यही तो है skew symmetric matrix की डेफिनेशन। तो therefore you can write A B minus B A जो है is skew symmetric. बस इतना छोटा सा ही प्रूफ है ये, लेकिन इंपॉर्टेंट है करना, बड़ी बार एग्जाम में आता है ये, ठीक है। चलिए question number fourth, now the question number fifth, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, उससे ज़्यादा आसान है जो आपने अभी किया। कह रहा है कि यार ये जो बी transpose ए बी है is symmetric और skew symmetric according to A is symmetric और skew symmetric, यानी ए अगर symmetric होगा तो ये बी transpose ए बी भी symmetric होगा, अगर आप ए को skew symmetric लेते हो तो ये एक्सप्रेशन भी skew symmetric होगा। यानी इसमें दो क्वेश्चन छुपे हुए हैं। तो पहला हम ऐसा मान लेते हैं इफ ए इज symmetric, ऐसा मान लेते हैं, मतलब ये वाला केस कर रहा हूँ, इफ ए इज symmetric, तो अगर ये symmetric मैं मान रहा हूँ तो आपको पता है यार इसका transpose फिर इसके बराबर ही होगा, तो इसका हम हेल्प ले लेंगे अभी। तो नाउ अब हमें इस एक्सप्रेशन को उठाना है, क्योंकि इसको हमने symmetric या skew symmetric के लिए देखना है, तो मैंने बोला यार इसके transpose से शुरुआत करो। तीनों ये मल्टीप्लाई में है, रिवर्सल लॉ लगेगा, बी पहले आ जाएगा, फिर ए आ जाएगा, फिर बी transpose, तीनों पे अलग अलग transpose हो जाएगा। आते समझ? तीनों रिवर्स कर दिए गए। इस बी को पहले लिखा, इसका transpose, इस ए को फिर लिखा transpose, फिर इसको लिखा, फिर इसका transpose, देखो ऐसे हो गया। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें, फिर B transpose A transpose, B transpose का transpose क्या होता है सर? बी होता है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पर आपको गिवन है ए transpose ए के इक्वल है, तो यहाँ ये जो ए transpose आ रहा है इसको पहले तो ए लिखो, क्योंकि आपको इसको ना symmetric बताना है, क्योंकि आप ले रहे हो ए symmetric, तो उसने बोला जब ए symmetric होगी तो ये एक्सप्रेशन भी symmetric होता है, तो थोड़ी सी चेंजेस करके आपको इसको इसके इक्वल दिखाना होता है। तो थोड़ा सा हमने चेंज किया, यहाँ हम रीजन दे सकते हैं ए transpose ए के इक्वल है, तो क्या ये वही बन गया? अरे वही बन गया, इसका transpose इसी के इक्वल आ गया, तो देयरफॉर ये जो एक्सप्रेशन है ये क्या है? symmetric है। दैट्स ऑल। अब दूसरे केस में ले लो, when A is skew symmetric, तो आप लिख सकते हैं when A is skew symmetric, तो जब ए skew symmetric होगी उस वक्त हम ऐसा बोल सकते हैं कि ए का transpose माइनस टाइम ए, इसकी हम हेल्प ले लेंगे इसको प्रूव करने में। नाउ एक्सप्रेशन क्या थी? B transpose A B, okay, B transpose A B को पकड़ा, होल transpose से हम शुरुआत करेंगे, अलग अलग तीनों पे जब हम transpose लगाएंगे तो ये रिवर्स हो जाएगा, जैसे अभी आपने देखा। नाउ द बी transpose का transpose क्या होता है सर? ये तो बी होता है। चलिए अब यहाँ रुक जाएंगे, फिर सोचेंगे सर इसको इसके इक्वल कैसे करना है, अभी कर देंगे। ए transpose किसके इक्वल है? माइनस, तो ये जो बीच में ए transpose है इसकी जगह माइनस ए लिख दो। आपको पता है कि जो आपकी ए मैट्रिक्स है वो skew symmetric है, ये हमने पहले ऊपर लिखा हुआ है, आता है समझ। अब ये जो माइनस आप पहले लिख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, constant number you can write. अरे करते करते ये तो प्रूव ही हो गया। क्या प्रूव हो गया? बी transpose ए बी का whole transpose equal to B transpose A B but minus time. तो ये किसका डेफिनेशन है? अरे ये तो skew symmetric है, तो therefore B transpose A B is what? Skew symmetric. That's all. बहुत छोटा सा है लेकिन इंपॉर्टेंट है। ऐसा आपने 3.3 में भी क्वेश्चंस कर रखे हैं, उससे पहले जो थ्योरम्स है ना उसमें मैंने इस तरह के क्वेश्चंस आपको कराए हुए, वो भी कर लेना अच्छे से बेटे। Now the question number 6, very interesting और बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। हमें गिवन है ए मैट्रिक्स और हमें एक्स वाई जेड का वैल्यू फाइंड करना है इस कंडीशन पर कि transpose ए आई के इक्वल है प्रोडक्ट उनका। तो यहीं से शुरुआत करेंगे, A transpose into A is equal to I. तो भाई साहब ए का transpose क्या होगा? तो ये जो आपको दिख रही है मैट्रिक्स, इसका transpose यहाँ पे लिख दीजिए, 0 2 वाई जेड, ठीक। रो को कॉलम बना दिया, फिर रो को कॉलम बना दो, फिर रो को कॉलम बना दो। ये हो गया ए transpose. अब लिखो A zero two Y Z X Y minus Z X minus Y and Z, ठीक, इज इक्वल टू आई। कुछ नहीं करना भाई, दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करना है, इक्वेशंस बनेंगी क्योंकि उधर आई लिख लेंगे हम, उस मैट्रिक्स का वैल्यू इक्वेट करना है, अपने आप एक्स वाई जेड का वैल्यू आएगा। तो multiplication हम यहाँ पे पहले कर लेते हैं। Multiplication जिसकी परफेक्ट है ना, तो उसका मैट्रिक्स चैप्टर पूरा ही परफेक्ट है। तो भैया ये रो है और ये कॉलम है, तो एक एलिमेंट ये बनाएँगी। तो फर्स्ट विद फर्स्ट zero हो गया, सेकंड विद सेकंड आपको पता है एक्स स्क्वायर आएगा, थर्ड विद थर्ड फिर एक्स स्क्वायर आएगा, तो टू एक्स स्क्वायर। ऐसा आप डायरेक्ट लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। Row with column, first with first sir zero हो जाएगा, second with second sir X Y आ जाएगा, third with third sir minus X Y आ जाएगा, वो सब कट जाएगा, फिर zero. आप एक स्टेप बढ़ा सकते हैं, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आप डिटेल multiplication दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ थोड़ा। Row with column sir first with first sir zero हो गया, second with second sir minus X Z आएगा, third with third sir plus X Z आएगा, वो भी कट जाएगा, फिर यहाँ पे zero आ गया। फिर row with column again second row पे आ जाओ, टू वाई सर zero हो गया, Y X sir minus Y X, ये सब कट गया, फिर zero आ गया। फिर आ गया two Y into two Y, four Y square sir इसका आ जाएगा वाई स्क्वेयर, इसका आ जाएगा प्लस वाई स्क्वेयर, ठीक है, फोर वाई और सिक्स वाई स्क्वेयर बन रहा है, आधा समय टोटल सिक्स वाई स्क्वेयर बन रहा है, two Y two Y four Y square, Y into Y one Y square, Y into Y Y square, total six Y square हो गया। अब इस रो को लास्ट वाले से करोगे, two Y Z minus Y Z minus Y Z, minus Y Z दो हैं, वो माइनस टू वाई जेड आएँगे, एक प्लस टू वाई जेड वो कट जाएगा, zero आएगा। यानी ये क्वेश्चन ऐसा है यार, सारे एलिमेंट zero आएँगे, सिर्फ डायगोनल वाले कुछ एलिमेंट आपको दिख रहे हैं आते हुए, बाकी सब zero आएगा। तो यहाँ पर इसका भी zero, इसका इसका सब कैंसिल होके zero, इसका टू वाई जेड, इसका भी ट्वाइस हो जाएगा, कट जाएगा, फिर zero आएगा। Z into Z, Z square plus Z square, फिर Z square, three Z square आ रहा है। मैंने डायरेक्ट लिख लिया है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप multiplication डिटेल एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं, यानी एक ही स्टेप इससे पहले आपने जो लिखना है वो लिख सकते हो आप। तो नेक्स्ट राइट साइड में कौन है, identity matrix, ठीक है। तो दो मैट्रिसेस जब इक्वल होती है तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को आप इक्वेट कर सकते हो, जो कि आपको दिख रहे हैं, बाकी सब zero है, डायगोनल वाले इक्वेट करने हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि सर टू एक्स स्क्वायर किसके बराबर है, वन के बराबर बैठेगा, सर सिक्स वाई स्क्वायर भी वन के बराबर बैठेगा, और तीसरा वाला थ्री जेड स्क्वायर भी वन के बराबर बैठेगा। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर आ गया वन बाई टू और एक्स आ गया plus minus one by root two, तो ये भाई एक्स की वैल्यू आ गई। अगर वाई निकालोगे तो Y square is one by six, तो y equal to plus minus one by root six. फिर आप यहाँ से z का वैल्यू निकालेंगे तो z square is one by three, z equal to plus minus one by root three. That's all. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बट करना तो है, करना पड़ेगा।
अब देखो बेटा जो नेक्स्ट सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन है ना, ध्यान से समझो। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ और क्वेश्चन नंबर एट्थ मैं बताता हूँ, क्वेश्चन एट्थ, ठीक है। अभी हमने कौन सा किया, सिक्स्थ किया ना, तो सिक्स्थ हमने कर लिया, सेवन्थ एट्थ नाइन्थ, ये तीनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी हैं। एट्थ तो बहुत ईजी है, इस टाइप के हमने क्वेश्चन हमने पहले किए भी हुए हैं, ये आपने खुद करना है। सेवन्थ और नाइन्थ तो बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन दे रखे हैं, उसमें से मैं आपको नाइन्थ करवा रहा हूँ। तो तीनों में से सेवन्थ एट्थ आपने खुद करना है, नाइन्थ वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, ध्यान से समझें, इसमें भी कई बार कंफ्यूजन होती है। नाइन्थ क्वेश्चन में पहले तो एक कॉलम मैट्रिक्स दे रखी है, x minus y minus one, ये मल्टीप्लाई हो रही है एक और मैट्रिक्स के साथ जो थ्री बाई थ्री की है, तो one zero two zero two one two zero three, ठीक है बेटा। और ये फिर एक रो मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई में दे रखा है एक्स फोर वन, तो यहाँ पर तीन तीन मैट्रिसेस की multiplication आ गई है। तो ऐसा देख के बिल्कुल घबराना नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। फर्स्ट टू को पहले आप मल्टीप्लाई कर लो या फिर नेक्स्ट टू को मल्टीप्लाई कर लो, that is your choice, but multiplication possible होनी चाहिए। तो आप किन्हीं को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, एसोसिएटिव लॉ के अकॉर्डिंग फर्स्ट टू या नेक्स्ट टू में आप किसी को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो अगर मल्टीप्लाई हो रही है। तो यहाँ पर इट इज़ ऑब्वियस हम फर्स्ट और सेकंड को मल्टीप्लाई करते हैं, ईजी लगता है, ठीक है। तो रो विद कॉलम, सर यहाँ पर एक्स आ गया, सर यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे, चलो थोड़ा डिटेल में कर देते हैं, पंगा पड़ जाएगा नहीं तो। एक्स यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे माइनस टू, ये आ गया रो विद कॉलम, ठीक है। ये रो चल रहा है और ये तीनों कॉलम के साथ जाएगा, तो एक ही रो यहाँ पे बनने वाली है। रो विद कॉलम हो गया, फिर row with next column, sir पहला वाला जीरो हो जाएगा, दूसरा वाला सर माइनस टेन आएगा, फिर जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसको इससे किया जीरो हो गया, इसको इससे किया माइनस टेन आ गया, इसको इससे किया जीरो हो गया। फिर रो विद कॉलम, सर यहाँ पे टू एक्स आने वाला है, ओके टू एक्स आ गया, फिर यहाँ सर माइनस फाइव आएगा, ओके माइनस फाइव, फिर यहाँ पे माइनस थ्री आ जाएगा, ठीक है बेटा, आते समझ। तो फर्स्ट टू मैट्रिसेस को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, थोड़ा सिंप्लीफिकेशन कर लो, x माइनस टू पहला एलिमेंट, ये माइनस टेन, और यहाँ पर आ गया टू एक्स माइनस एट, ये रो मैट्रिक्स और नेक्स्ट वाली है कॉलम मैट्रिक्स। तो आप देखेंगे आपको सिंगल एलिमेंट यहाँ पे मिलने वाला है, रो विद कॉलम। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना, ऊपर लिख रहा हूँ, ये वाला रो इस कॉलम से मल्टीप्लाई होगा and you will get one single element, और उसको जीरो के इक्वल लेके एक्स का वैल्यू यू कैन फाइंड। तो एक्स माइनस टू जाएगा एक्स के साथ, तो आप देखेंगे यहाँ पर x square minus two x हो जाएगा। फिर ये वाला माइनस टेन जाएगा वाई के साथ, तो सर ये माइनस टेन वाई हो गया। फिर ये वाला नंबर वन से टू होगा, सर सेम ही आ जाएगा, two x minus eight and equal to zero. Simplify करो, सिंप्लीफाई करो, वाई कहाँ से आ गया ये, sorry it is four, it is four, I am very sorry, टू माइनस टेन था ना, फोर्टी आएगा यहाँ पर, सॉरी सॉरी वाई नहीं है भाई, फोर अपना ही फोर मैंने वाई पढ़ लिया, minus ten four forty, two x minus eight, ठीक है चलो करो सिंप्लीफाई, इट इज फोर्टी। एक्स स्क्वेयर तो यहाँ पर है माइनस टू एक्स, यहाँ पर है प्लस टू एक्स, अरे वाह ये तो कट गया, माइनस फोर्टी और यहाँ पर है माइनस एट, यहाँ माइनस फोर्टी एट हो गया, तो इसको आप zero के इक्वल ले सकते हो, that you can take. X square is equal to forty eight, so what is x, sir x is plus minus root forty eight. Square root आपको निकालना आता है तो कर सकते हैं, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट होता है, तो भाई सिक्सटीन जाएगा रूट के बाहर तो आएगा plus minus four root three is the answer. Easy question है, डिफिकल्ट नहीं है, बस तीन मैट्रिसेस आ गए तो देख के घबराना नहीं है, फर्स्ट टू को कर दो, फिर जो आया उसको नेक्स्ट कर दो, इक्वेशन बना के सॉल्व कर दो, very simple. Now the question number tenth, it is very important question of your this miscellaneous exercise, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, एप्लीकेशन पार्ट है एक तरह से मैट्रिक्स का ये। तो देखें क्वेश्चन क्या है, इसको ध्यान से पढ़ें। कह रहा manufacturer produces three products X Y Z which he sells in two markets. Production हो रही है किन्हीं प्रोडक्ट्स की, उसको मार्केट में सेल किया जा रहा है। Annual sales are indicated below. Market one में जो सेल हो रही है वो इस तरह से डेटा उसका दे रखा है, ten thousand, two thousand and eighteen thousand, तीनों प्रोडक्ट्स का रिस्पेक्टिवली। इसी तरह से मार्केट टू में जो सेल की जा रही है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स की six thousand, twenty thousand and eight thousand respectively, तीनों प्रोडक्ट्स की, ठीक है। हमें क्वेश्चन पूछा गया है a unit sale price of X Y Z are two point five, one point five and one, यानी जो सेल प्राइस है हर एक प्रोडक्ट का वो गिवन है, ढाई रुपये, डेढ़ रुपया और एक रुपया पर यूनिट के हिसाब से। और बी पार्ट में हमें बोला गया है unit cost of the above three commodities are two, one and fifty पैसा, यानी जो उसने कॉस्ट प्राइस उसको जो मिला वो दो रुपये, एक रुपये और पचास पैसा है। सेल वो ज़्यादा अमाउंट में कर रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब उसको प्रॉफिट तो हुई होगा। जैसे फर्स्ट प्रोडक्ट की बात करें तो दो रुपया उसको पड़ा कॉस्ट प्राइस पर यूनिट के हिसाब से, सेल कितना किया उसने पहला प्रोडक्ट, पहला प्रोडक्ट ढाई रुपये में, यानी पॉइंट फाइव एक्स्ट्रा उसको, अ, सेल कर रहा है, ठीक है। तो प्रॉफिट तो ऑफकोर्स को हुआ ही है, तो वही हमें एक तो ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है दोनों मार्केट से, टोटल रेवेन्यू के लिए भी पूछ रहा है वो कि जब वो सेल करेगा उसके पास टोटल अमाउंट कितना इकट्ठा हो जाएगा, वो सब हमें निकालना है। तो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको इसको मैट्रिक्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है और बिना मैट्रिक्स के भी इसको हम कर ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर ये, ये जो भी क्वेश्चन है ये एट्थ नाइन्थ क्लास में आपने ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे, तो हमने सिंपली इसको मैट्रिक्स फॉर्म में दिखा के multiplication करके ये बताना है कि हम वो चीज़ कैसे कर सकते हैं, बस उतनी सी बात है इसमें, ठीक है, क्योंकि बोल रहा है यार मैट्रिक्स की हेल्प से इसको आप करो।
तो जैसे ये जो डेटा दे रखा है ना प्रोडक्शन का, प्रोडक्ट्स का जो सेल दे रखा है, ये डेटा दे रखा है मार्केट वन मार्केट टू का, इसको मत छेड़ो, जैसे ये लिखा हुआ ऐसे इसको लिखे रहने दो, ये मैट्रिक्स फॉर्म में ही है। और दूसरी वाली जो मैट्रिक्स आपको बनानी है जिसमें आपको ये सेल प्राइस और कॉस्ट प्राइस की बनानी है, उसको आप एडजस्ट करो इसके साथ, इस तरह से एडजस्ट करो कि multiplication पॉसिबल होनी चाहिए। अब देखो मैं यहाँ पर आपको लिख के बता रहा हूँ। सबसे पहले तो जो ए मैट्रिक्स आपकी, जो आपकी ए मैट्रिक्स है उसको आप बोलो मार्केट वन और मार्केट टू का जो प्रोडक्शन है, जो उनकी सेल हुई है प्रोडक्ट्स की, वो लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। पहला आपके पास टेन थाउजेंड जैसा उसने दे रखा है, फिर आपके पास two thousand and then eighteen thousand, ठीक। और दूसरा वाला आपका सिक्स थाउजेंड, फिर आपका twenty thousand and then eight thousand. ये हो गया आपका मार्केट वन और ये हो गया मार्केट टू का डेटा जो उसने दे रखा है। अब आपको जो बी मैट्रिक्स लिखनी है ना, मैं ए पार्ट को पहले कर रहा हूँ, तो बी मैट्रिक्स में आपको लिखनी है सेल प्राइस वाली मैट्रिक्स बनानी है, सेल प्राइस पर यूनिट के हिसाब से। तो वहाँ उसने दे रखा था ढाई रुपये, डेढ़ रुपया और एक रुपया, ठीक है। अब उसको आपने रो में लिखना है या कॉलम में लिखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को। सबसे पहले देखो आप ए मैट्रिक्स का order क्या है। ए मैट्रिक्स का order है टू रोज थ्री कॉलम्स, यानी टू बाई थ्री। तो जो बी मैट्रिक्स आप रखोगे उसका जो भी order होगा उसकी रोज तो थ्री होनी चाहिए ना, क्योंकि multiplication भी तो पॉसिबल करवाना है। बाकी यहाँ पर कॉलम कितनी होंगी उसकी वो एक अलग बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको थ्री रोज रखनी है, वन टू थ्री। कॉलम्स कितनी रखनी है, तो कॉलम एक ही आएगी, क्योंकि सेल प्राइस पर यूनिट के हिसाब से जो दे रखा है वो तो सिंगल सिंगल आइटम का दे रखा है, तो कॉलम तो एक ही बनेगी। तो यहाँ पर भाई साहब आपका आएगा ढाई रुपये, डेढ़ रुपया और एक रुपया। आते समझ? इसको रो में नहीं लिख सकते आप। रो में लिखोगे क्या होगा, एक रो बना दोगे तीन कॉलम बना दोगे, यानी बी मैट्रिक्स का आप एक रो बना दोगे तीन कॉलम बना दोगे, तो मल्टीप्लाई कर ही नहीं पाओगे आप ए और बी को, तो टोटल जो रेवेन्यू जनरेट हुआ वो निकलेगा नहीं। तो इसलिए जो दूसरी मैट्रिक्स आपको बनानी है बड़ी सोच समझ के बनानी है, बस multiplication पॉसिबल होना चाहिए। तो भाई देखो टोटल रेवेन्यू अभी हमारे पास आ जाएगा, बस आप इनको मल्टीप्लाई कर दो, ten thousand, two thousand, eighteen thousand, six thousand, twenty thousand and eight thousand, two point five, one point five and one. Row with column, भैया ये रो इस कॉलम से मल्टीप्लाई होके मार्केट वन से कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ वो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर टेन थाउजेंड ढाई रुपये से मल्टीप्लाई होएगा जब, तो पच्चीस हज़ार रुपया बन जाएगा आपका। डेढ़ रुपया मल्टीप्लाई होगा टू थाउजेंड से, तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा थ्री थाउजेंड, एटीन थाउजेंड वन से इंटू होगा सर, ये तो एटीन थाउजेंड ही आ जाएगा। अब छः हज़ार मल्टीप्लाई होगा ढाई से, तो देखो कितना बनेगा सर, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ओके थ्री कैरी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री सर फिफ्टीन, ये फिफ्टीन थाउजेंड दे रहा है जी। ट्वेंटी थाउजेंड मल्टीप्लाई होगा डेढ़ रुपये से सर, ये फिर आपका थर्टी थाउजेंड बैठ रहा है जी, ऊपर थ्री था ये थर्टी थाउजेंड, एट थाउजेंड फिर इससे इंटू होगा एट थाउजेंड आ गया। ठीक भैया, बीच में प्लस रखना, ये ध्यान रखना। अब इन सबको प्लस कर दो, टोटल रेवेन्यू आपको मिल रहा है। इसको प्लस करोगे तो अठारह पच्चीस फोर्टी सिक्स थाउजेंड आ जाएगा। ठीक, इनको प्लस करोगे अठारह पंद्रह और आठ तेईस तीस, फिफ्टी थ्री थाउजेंड। तो this is the revenue of market one and market two. तो फर्स्ट पार्ट में उसने यही पूछा हुआ है रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ, forty six thousand and fifty three thousand, market one का फोर्टी सिक्स थाउजेंड, मार्केट टू का फिफ्टी थ्री थाउजेंड। अब नेक्स्ट पार्ट में मैट्रिक्स आपको ये रखनी है, बस बी मैट्रिक्स को आप चेंज करो, उसका नाम भी चेंज कर देते हैं, सी कॉस्ट प्राइस वाली मैट्रिक्स। तो बाकी कहानी सेम ही है, यहाँ पर टेन थाउजेंड ही रहेगा ये, फिर टू थाउजेंड। अभी कॉस्ट फाइंड कर रहे हैं, कॉस्ट है ना, जब उसने प्रोडक्ट बनाए होंगे तो उसको कितनी कॉस्ट पड़ी होगी। सेल प्राइस तो हमने उसकी हेल्प से रेवेन्यू तो निकाल लिया, अब प्रॉफिट के लिए कॉस्ट भी चाहिए। ठीक है, कॉस्ट जितनी भी है और सेल जितना भी आपने किया, सेल में से कॉस्ट को माइनस करोगे तो प्रॉफिट पता चलेगा आपको। तो यहाँ पर सी मैट्रिक्स अब आप समझ गए हैं वो क्या होगी, कॉस्ट प्राइस वाली मैट्रिक्स होगी, जो हमने एक कॉलम मैट्रिक्स बनानी होगी, और उसका है दो रुपये एक रुपये पचास पैसे, दो रुपया एक रुपया और पचास पैसे को हम ऐसे लिख लेंगे। करो मल्टीप्लाई, टेन थाउजेंड टू से इंटू होके बन गया ट्वेंटी थाउजेंड, प्लस टू थाउजेंड वन से इंटू होके सर टू थाउजेंड, एटीन थाउजेंड पॉइंट फाइव यानी हाफ से इंटू होके नाइन थाउजेंड रह जाएगा। ठीक, दूसरा सिक्स थाउजेंड जाएगा टू से ट्वेल्व थाउजेंड, प्लस ट्वेंटी थाउजेंड का सेम रहेगा ये वन के साथ, फिर एट को करेंगे फोर थाउजेंड, कर दो इनको प्लस। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस हमें मिलने वाला है टोटल बीस और नौ नाइन उनतीस और दो थर्टी वन थाउजेंड, ये आ गया जी कॉस्ट। ठीक, फर्स्ट मार्केट से, फर्स्ट मार्केट का जो कॉस्ट पड़ा था आपको ट्वेल्व और four, twelve and four sixteen thousand and twenty thousand, sixteen thousand and twenty thousand is thirty six thousand. तो दिस इज मार्केट वन का कॉस्ट एंड मार्केट टू का कॉस्ट। अब निकालो profit, profit from market one, profit of market one. अब बताओ रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ था, फोर्टी सिक्स थाउजेंड, तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड में से थर्टी वन थाउजेंड माइनस कर दो, ये आपके लिए छोड़ रहा हूँ भाई, कर लेना। प्रॉफिट of market two, 53,000 revenue generate किया, 36,000 आपने कॉस्ट पड़ा था आपको, इनको माइनस आगे दोनों मार्केट का प्रॉफिट, फिर इनको प्लस करके you can tell gross profit कि उसको दोनों मार्केट से टोटल कितना प्रॉफिट बैठ रहा है। ठीक है, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से कर लेना, इजी भी था वो, इतना टफ नहीं था। Now the question number eleventh, भाई ये क्वेश्चन भी अच्छा है, बट ये थोड़ा मैंने टेंथ में समझा भी दिया है कि एक order लेना होता है मैट्रिक्स का। पहले मैं लिख लूँ, ये बच्चे कोई एक्स मैट्रिक्स है, ये इससे मल्टीप्लाई हो रही है, ठीक है, दूसरी मैट्रिक्स के साथ जिसके साथ वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स एलिमेंट्स हैं, और यहाँ पर है minus seven minus eight minus nine, ये रिजल्टेंट मैट्रिक्स है कि इनको मल्टीप्लाई करके ये मैट्रिक्स आई। This is eleventh question, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले तो आप x को एक सिंगल वेरिएबल मत मानो कि इस x को आप अंदर मल्टीप्लाई कर दो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जी। x एक मैट्रिक्स है, तो मैट्रिक्स के अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, वो एलिमेंट्स को आपको ढूंढना है। तो आपको वो एक्स मैट्रिक्स को कैसे ढूंढना है, पहले तो ये समझो कि एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है, तो मल्टीप्लाई हो रही है तो multiplication पॉसिबल होनी चाहिए, तो इसलिए एक्स को जो आप लेट करोगे, जो, जो भी उसका order क्या होगा पहले तो वो दिमाग में आएगा। order डिपेंड करेगा इसके ऊपर और रिजल्टेंट मैट्रिक्स दे रखी है उसके ऊपर, है ना। अब देखो यहाँ पर छोटी सी कहानी, एक्स मैट्रिक्स का order मेरे को नहीं पता, मैं इसको एक्स लिख दिया। ये बगल वाली मैट्रिक्स को मैं नाम दे रहा हूँ ए, ए का तो order पता है ना सर, रो टू कॉलम थ्री, तो इट इज़ टू बाई थ्री। अब आपको पता है यार इनका multiplication करना है तो ए की जितनी रोज हैं एक्स की उतनी कॉलम्स होनी चाहिए, तो यहाँ मेरे को टू लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा अभी तक पता नहीं, लेकिन इसकी कॉलम्स मैंने कंफर्म कर ली हैं। लेकिन जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स है इस पर हम डिस्कशन काफ़ी कर चुके हैं। मानो रिजल्टेंट मैट्रिक्स मेरी बी है, तो इसका order भी दे रखा है सर टू बाई थ्री। अब रिजल्टेंट मैट्रिक्स का order क्या होता है, इस एक्स की जितनी रोज होंगी और इस ए की जितनी कॉलम्स होती हैं वो इसका order बनता है। तो थ्री तो चलो फिट बैठा हुआ है, तो यहाँ पर मुझे क्या लिखना पड़ेगा सर, यहाँ पे हमें टू लिखना पड़ेगा। समझ आता है, ये टू टू सेम होने चाहिए, किस पर्पज से, इनको मल्टीप्लाई करना है, तो इसलिए यहाँ पे टू लिखा। ये वाला x की जितनी कॉल रोज होती हैं और a की जितनी कॉलम्स होती हैं आफ्टर multiplication यही उसका order बनता है रिजल्टेंट का, जो कि टू बाई थ्री। तो इसलिए यहाँ भी मुझे टू लिखना पड़ा क्योंकि मुझे टू बाई थ्री यहाँ पे क्रिएट करना है। आधे समझ, दैट्स ऑल। तो x जो मैट्रिक्स होगी वो टू बाई टू की होगी। तो ये चीज़ आप वहाँ साइड में दिखा सकते हो एग्जाम में कि कैसे हमने ढूंढा। तो here you have to write down कि सर x हमारे पास है ए बी सी डी, ठीक है, टू बाई टू की। तो अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लें। इसके बाद बहुत ईजी है यार, ये आराम से इक्वेशंस बनेंगी और उनको आपने सॉल्व कर लेना।
Minus seven, minus eight, minus nine, two, four, six. इसके आगे मैं आपको लिए छोड़ रहा हूँ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार। चलो इक्वेशंस भी बना के दे देता हूँ मैं आपको। देखो इसको आपने मल्टीप्लाई करना है इसके साथ, क्या आएगा, A plus four B, row with column हो गया, ठीक है। ये कंपेयर किया जाएगा इस फर्स्ट एलिमेंट के साथ जो कि है माइनस सेवन, तो पहली इक्वेशन हमारी तैयार हो गई। इसी तरह से अब ये वाली रो इस कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, कर रहा हूँ multiply, two A plus five B कर दिया। अब ये रो कॉलम जब मल्टीप्लाई होगी वो माइनस एट के साथ कंपेयर करके ऐसे एक इक्वेशन बना देंगे नंबर टू। फिर ये वाली रो थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगी तो आपको क्या मिलेगा sir, three A plus six B. तो आपको कंपेयर करना है अब माइनस नाइन के साथ इसको, तो this is the third equation. ऐसे तीन इक्वेशंस और बनेंगी, ठीक है, जो सी और डी से रिलेटेड होंगी, सी और डी से रिलेटेड। ये वाला वन फोर से इंटू होगा, ऊपर मैं यहाँ बना के दे देता हूँ आपको, सी वन के साथ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ सी आ जाएगा, फिर डी फोर के साथ जाएगा, फोर डी, तो ये आप कंपेयर करेंगे फोर के साथ, दिस इज फोर्थ इक्वेशन। फिर आप इस सी डी वाले को टू फाइव से करेंगे, सॉरी आएगा टू सी फाइव डी, तो ये बन जाएगा आपका टू सी फाइव डी हो गया। कंपेयर करेंगे फोर के साथ, नंबर नहीं, पहला वाला किसके साथ कंपेयर किया, टू के साथ, इट इज़ टू ना। सेकंड वाला आपका फोर के साथ कंपेयर हो जाएगा, it is number fifth equation. फिर सी डी वाला थ्री सिक्स के साथ हो जाएगा, थ्री सिक्स प्लस सिक्स डी। मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आपको बस एक स्टेप खुद से करना है multiplication, बाकी कंपैरिजन इसके बाद ऐसे ही सिक्स इक्वेशंस बनानी है आपको। वैसे तो इसको और इसको बनाया तो ए बी तो निकल ही जाएगा, थर्ड की ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ कि ऐसे बन जाएंगी, आप कोई भी दो उठा के इनको सॉल्व कर लेना। उसके बाद सी डी वाले को इससे कर रहा हूँ, सी डी को इससे कर रहा हूँ, सी डी को लास्ट से कर रहा हूँ, थ्री सी सिक्स और इसको लास्ट नंबर जो कि zero है, ठीक है, zero नहीं सिक्स है, सॉरी, सिक्स के साथ कंपेयर कर रहा हूँ। तो इसमें भी आपको दो ही इक्वेशंस की जरूरत है, कोई भी दो ले लो, फोर्थ फिफ्थ ले लो, फिफ्थ सिक्स ले लो, फोर्थ सिक्स ले लो, उनको सॉल्व कर दो, सी और डी का वैल्यू निकालो। तो ए बी भी आ गया, सी डी भी आ जाएगा, तो वो वैल्यू आपको यहाँ डाल देनी। आई होप इन इक्वेशंस को आप सॉल्व कर सकते हो। फिर भी नहीं आता फिर को बताना भाई, फिर से करके दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं। बस कमेंट बॉक्स में आपको मैसेज करना है कि सर पूरा सॉल्व कर दो, तो पूरा कर देंगे सॉल्व। पर इतना चैप्टर करने के बाद यार ये multiplication तो आ ही जाता है सबको, सॉल्व करना भी सबको आता है आप 12th class में, है ना, इतना तो कर ही सकते हो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन सारे एमसीक्यूज हैं। थर्टीन बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, हमें ए स्क्वायर आई के इक्वल दे रखा है, ठीक है, बताओ ये कंडीशन कौन सी फॉलो हो रही है। तो भाई ए मैट्रिक्स हमें गिवन है, तो आपको उसका ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा पहले, अपने आप आ जाएगा। इसमें भी equality है जैसे अभी कर रहे थे, alpha beta it is gamma minus alpha, right, alpha beta gamma minus alpha, इसको आप आई से कंपेयर करेंगे जब आप मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो करो पहले multiply, alpha into alpha, alpha square it is alpha beta, alpha into alpha square, क्या कर रहा हूँ भाई मैं, बड़ी जल्दी जल्दी में भाग रहा हूँ मैं, जल्दी नहीं होना चाहिए। Alpha into alpha alpha square it is plus beta gamma, ठीक है, रो को कॉलम से मल्टीप्लाई कर दिया। फिर this with this sir alpha beta alpha beta minus alpha beta, ये तो कट जाएगा, कटना ही है इसमें। Gamma alpha, okay gamma alpha minus alpha gamma, sir ये भी कट गया, ये भी कटना है क्योंकि इसके साथ कंपेयर हो रहा है ना, इसमें दो एलिमेंट तो zero आने ही आने। फिर gamma beta plus alpha square, अब कर लो कंपेयर, दो जगह तो zero हो गया, alpha square plus beta gamma equal to one, एक इक्वेशन ये बन गई, दूसरी बन गई gamma beta plus alpha square is equal to one. तो ये दोनों इक्वेशन सेम ही हैं, दोनों इक्वेशन सेम ही हैं। तो अब आप देख लो कौन सा आंसर बैठेगा। इसमें इक्वल टू के उधर zero रखा हुआ तो हम भी zero कर ही लेते हैं। अल्फा स्क्वायर बीटा गामा और वन को इधर लाया, ठीक है। तो ये कौन सा पार्ट है सर, ये आ गया अल्फा स्क्वायर प्लस का, अल्फा स्क्वायर प्लस का, बीटा गामा प्लस का, वन माइनस का, वन माइनस का, वन माइनस का। सर हाँ ये सी पार्ट है, इसमें से लो ना माइनस कॉमन, तो वन हो जाएगा प्लस का, अल्फा स्क्वायर हो जाएगा माइनस का, बीटा गामा हो जाएगा माइनस का, भैया माइनस लेना पड़ेगा कॉमन। तो सी पार्ट आपका आंसर बैठ रहा है इसका, ठीक है बेटा। थर्टीन अच्छा है। Now the fourteen part, if a matrix A is both symmetric and skew symmetric then what is A. भाई बोल रहा है ए मैट्रिक्स symmetric भी है skew symmetric भी है, तो ए क्या होगी। अगर ए symmetric है तो ए ए transpose के इक्वल है, अगर ए skew symmetric है तो ए transpose माइनस ए के इक्वल है। समझ आता है? ये उसने गिवन दे रखा है कि वो मैट्रिक्स symmetric भी है और skew symmetric भी है, तो बाय डेफिनेशन मैं उसको ऐसे लिख सकता हूँ ना। अब इसमें एक दूसरे में चीज़ें रिप्लेस कर दो, transpose का वैल्यू डाल दो, जैसे ये transpose का वैल्यू, यहाँ भी transpose का, इसको कंपेयर करोगे तो आपको ए मिलेगा माइनस ए के इक्वल। इस ए को आप इधर ले आओ, ऐसे हो जाएगा, यहाँ zero हो जाएगा, sir twice of A zero आएगा, two is non zero number, तो ए इक्वल टू zero. तो यहाँ से एक तरह से आपने प्रूव भी कर दिया जो ए है वो नल मैट्रिक्स होगी, यानी ऐसी मैट्रिक्स जो symmetric भी है skew symmetric भी है वो नल मैट्रिक्स होती है। तो भाई साहब इसका आपका नल मैट्रिक्स, जिसको आप zero matrix भी बोलते हो, तो B part is the right option. आता है समझ। Now the next is question number fifteen, ये भी काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। इसमें हमें कंडीशन है कि ए स्क्वायर ए के इक्वल है, ठीक है, it is given. तो हमें जो रिजल्ट बनाना है आई प्लस ए का whole cube minus seven A, ठीक है, इसका हमें रिजल्ट बनाना है कि ये किसके इक्वल बैठेगा। तो देखें यार आई प्लस ए का होल क्यूब, इसको नॉर्मली एक आइडेंटिटी जो आपने पढ़ रखी है सेवन्थ एट्थ नाइन्थ में, ए प्लस बी का होल क्यूब वो अप्लाई कर दो। A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. ठीक है बेटा, इसको सिंप्लीफिकेशन स्टार्ट कर दो। आई का क्यूब करोगे तो भाई आई ही आएगा, ए क्यूब पता नहीं तो इसको ऐसे आप ब्रेक कर लो फिलहाल, A into A square that you can do. A का स्क्वायर आई ही होता है, आई का स्क्वायर मतलब आई ही होता है। थ्री ए का स्क्वायर यहाँ आया हुआ है, देखो इसकी हेल्प लो, ए का स्क्वायर है ए के इक्वल, तो ए स्क्वायर को पहले तो आप ए लिख लो, सब कुछ ए में जाना चाहिए। ठीक है, ए का स्क्वायर यहाँ भी आ गया, फिर इसको ए लिख लो, गिवन है ना, वो गिवन है। आई इंटू ए को अभी ए ही लिख लेना है, नेक्स्ट स्टेप में लिख लेते हैं, अभी भी लिख सकते थे आप। ए इंटू ए फिर से ए स्क्वायर आ गया, आई इंटू ए सर ए होता है, आई इंटू ए सर ए होता है, सेवन ए। सिंप्लीफाई करते जाओ, ए स्क्वायर फिर आ गया ए स्क्वायर, तो इसको ए लिख दो, मतलब ए स्क्वायर कहीं रहने नहीं देना, सब जगह आपको ए में कन्वर्ट करना है। तो अब देखें तीन और तीन छः और एक ये सात हो गया, तो ये सेवन आई पूरा कट गया, तो किसके बराबर बैठा आई, तो जो एक्सप्रेशन है वो आई के इक्वल है और हमारा सी पार्ट आंसर। तो ये थी बच्चे आपकी मिसलेनियस एक्सरसाइज, राइट। अब आपका काम है यार 15 के 15 क्वेश्चंस अपनी नोटबुक पे फेयर कर लेना। फिर भी कोई क्वेश्चन में दिक्कत आता है मैसेज करो, सॉल्व करके मैं आपको दिखा दूंगा, आते समझ। तो नेक्स्ट बच्चे हम chapter number fourth that is determinant वो स्टार्ट करेंगे और काफ़ी स्पीड में हम उसको कंप्लीट करेंगे। थैंक यू बच्चे, God bless you, take care.